तेजी में क्या होगा कि हो सकता है तुम्हारे से चीजें अगर तुमने पढ़ा हुआ है तब तो ठीक है, जब नहीं पढ़ा है तो आराम आराम से देखोगे तो काफी कुछ हेल्पफुल होने वाला ही है, ठीक है। कॉस वाला हो गया और कॉट वाला और सीकेंट वाला, ये सब भाई भाई थोड़े दिख रहे होंगे, थोड़े थोड़े से भाई भाई, सारे तो भाई नहीं है, थोड़ा बहुत अंतर है, ज्यादा अंतर नहीं है। वो माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में अगर डालेगा तो निकल जाएगा, नाइनटी से ऊपर जहां मारा धक्का मार के फेंक देगा, देखा अलग नहीं आ जाएगा। अब ये जो कन्वर्जन और सिंप्लीफाइड वाला फॉर्म पढ़ते हैं ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे उतना इंपॉर्टेंट तुम्हें नहीं दिख रहा होगा, जब हम डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन करेंगे उन प्रॉब्लम से बहुत ज्यादा हेल्पफुल हो जाता है। तो सिर्फ और सिर्फ देखो फॉर्मूले का ही सारा कुछ कमाल है। यहाँ पे फॉर्मूला आता है तो ठीक है, नहीं आता तो अपन फंसने की कगार में जाएंगे। Hello everyone, how are you all. तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं वन शॉट किसका, inverse Trigonometric Function का, Lakshya JEE YT channel के लिए रहेगा, ठीक है। तो ये काफी तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है ये, और इस लेक्चर्स में तुम्हारा देखोगे कि जेई के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो सारे कवर हो जाएंगे मैक्सिमम, प्लस जितनी भी थ्योरेटिकल पार्ट है वो तुम्हारा कवर हो जाएगा। तो काफी कुछ हेल्पफुल होने वाला है खास करके जेई के लिए एज वेल एज बोर्ड्स के लिए, है ना। तो इस लेक्चर को तुम क्या करना, एंड तक आराम से देखना, धीरे धीरे करके देखना। तेजी में क्या होगा कि हो सकता है तुम्हारे से चीजें अगर तुमने पढ़ा हुआ है तब तो ठीक है, जब नहीं पढ़ा है तो आराम आराम से देखोगे तो काफी कुछ हेल्पफुल होने वाला ही है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं धमाकेदार। अब क्या क्या पढ़ेंगे इसमें, क्या क्या चीजें कवर होंगी इस पूरे लेक्चर्स में, वो सारे बताने वाले हैं। तो बिफोर स्टार्टिंग, मैं लकी जेठानी और मैं आईआईटी मुंबई से पास आउट हूँ। स्टार्ट करते हैं धमाकेदार, क्या क्या अपन करने वाले हैं। तो हमारा जो रहेगा इसमें क्या क्या गोल रहेंगे, क्या क्या टारगेट होगा इस हमारे पूरे इस वीडियो में। सबसे पहली चीज अपन कवर करेंगे ग्राफ्स, कि आईटीएफ के ग्राफ्स कैसे होते हैं। जैसे साइन inverse एक्स का ग्राफ कैसे होता है, कॉस inverse एक्स का ग्राफ कैसे होता है, टैन inverse टेन एक्स के ग्राफ कैसे होते हैं, ये सारे टाइप्स के जो ग्राफ्स होते हैं वो कवर कर होंगे। दूसरा आता है प्रॉपर्टीज। प्रॉपर्टीज मतलब sine inverse x plus cos inverse x क्या आता है, साइन inverse और माइनस एक्स क्या आता है, कॉस inverse और माइनस एक्स क्या आता है। डिफरेंट टाइप का कन्वर्जन वगैरह भी देखेंगे, तो कन्वर्जन भी देखेंगे और Simplified Form में कैसे कन्वर्ट करते हैं। जैसे लिखा हुआ है tan inverse के अंदर under root of one plus x square minus one by x लिखा हुआ है, तो इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करो। तो ncert में भी ये पार्ट गिवन है, एज वेल एज तुम्हें differentiation as well as integration से भी बहुत काम आता है ये Simplified Form ये। तो चौथा चीज अपन देखेंगे Summation Of Series. इससे तुम देखोगे लेटेस्ट में बहुत सारे प्रीवियस ईयर question निकल के आ रहे हैं। ये जो पार्ट है ना, ये जो लास्ट में तुम्हें दिख रहा है समेशन ऑफ द सीरीज, ये सबसे इंपॉर्टेंट वाला पार्ट है, स्टार बना के बिल्कुल ये, क्योंकि आजकल जो ट्रेंडिंग में चल रहा है वो Summation Of Series चल रहा है। उसके बाद हम लोग कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी डिस्कस कर रहे होंगे, वैसे साथ ही साथ पैरेलली भी अपन डिस्कशन कर जाएंगे, एज वेल एज तुम्हें होमवर्क भी देते जाएंगे ताकि तुम्हें सेम टाइप का प्रॉब्लम जो है घर पे भी तुम अपने सॉल्व कर पाओ। और मेक श्योर जो भी तुम बुक को फॉलो कर रहे हो या मॉड्यूल जो भी फॉलो कर रहे हो, ncert को धमाकेदार बढ़िया से प्रैक्टिस किए। स्टार्ट करते हैं बेसिक से, बिल्कुल धमाकेदार, let's start. तो सबसे पहले अपन देखेंगे कि आईटीएफ क्या होता है, थोड़ा Basic Introduction तुम्हें बता देते हैं।
आईटीएफ में पहले अपन को पता होना चाहिए inverse. हम inverse उसी functions का निकाल सकते हैं जो बाइजेक्टिव होगा। तो पहली चीज हमने तुम्हें बताई आईटीएफ में क्या कवर होगा, जो भी फंक्शन बाइजेक्टिव फंक्शन होते हैं, बाइजेक्टिव, तो बाइजेक्टिव फंक्शन का ही हम लोग आईटीएफ निकाल सकते हैं ना, inverse निकाल सकते हैं, inverse. और नाम से क्लियर है आईटीएफ, inverse trigonometric function, मतलब हम लोग ट्रिग्नोमेट्री वाले इसमें पढ़ने वाले हैं। तो बाइजेक्टिव functions का ही हम लोग inverse निकाल सकते हैं। बाइजेक्टिव, बाइजेक्टिव फंक्शन कौन से होते हैं? वो फंक्शन जो कि वन वन भी हो और ऑन टू भी हो। तो वन, वन वन और ऑन टू का होना मस्ट है। अगर मान लेते हैं वन वन ऑन टू नहीं होगा तो हम बाइजेक्टिव नहीं होगा तो फिर हम लोग उसका inverse नहीं निकाल सकते हैं, है ना। तो हम लोग जो पढ़ेंगे यहाँ पे किसका पढ़ेंगे, inverse trigonometric function ITF, है ना। तो क्या क्या पढ़ेंगे अपन, छह टाइप के trigonometric फंक्शन आएंगे। साइन inverse एक्स आएगा, फिर आएगा कॉस inverse एक्स आएगा, उसके बाद आएगा टैन inverse एक्स आएगा, टैन inverse एक्स, उसके बाद आएगा कॉट inverse एक्स आएगा, उसके बाद सीकेंट inverse एक्स आएगा एंड कॉसेक inverse एक्स आएगा। तो हमारे पास छह टाइप के क्या आएंगे, trigonometric फंक्शन आएंगे आईटीएफ वाले, छह, सिक्स टाइप्स ऑफ आईटीएफ आने वाले हैं, सिक्स टाइप में छह टाइप के अपने पास ये आईटीएफ आने वाले हैं, ठीक है। अब तुम बोलोगे कि सर ये फंक्शन साइन एक्स तो जो है अपने पास वन वन और ऑन टू होता ही नहीं है, मतलब वो सब तो होते ही नहीं है, तो फिर कैसे बाइजेक्टिव? इसलिए ना इसकी Domain वगैरह कुछ कंस्ट्रेंट हो जाती है, उस Domain में अपन जो है इसको inverse निकाल सकते हैं, है ना। पूरे पार्ट में नहीं निकाल सकते इसको, जो है इस फंक्शन को तोड़ करके ब्रेक करके हम लोग उतने ही पार्ट में इसको जो है inverse निकाल सकते हैं, ठीक है। तो पहली चीज ये रहेगी कि जैसे मान लेते हैं ये तो तुम्हें बता दिए कि छह टाइप के इसमें inverse trigonometric फंक्शन पढ़ेंगे, बाइजेक्टिव फंक्शन का ही हम लोग inverse निकाल सकते हैं, वरना inverse नहीं निकाल सकते हैं। दूसरी चीज बताई कि जैसे मान लेते हैं y is equal to जैसे लिखा होता है साइन थीटा, है ना, तो यहाँ पे तुम क्या करते हो, एंगल डालते हो, डालते हो ना, यहाँ पे एंगल डाला जाता है, यहाँ पे हमेशा एंगल पुट करते हैं। यहाँ पे क्या होगा, हमेशा क्या होगा, वैल्यू पुट करोगे, वैल्यू यहाँ पे ना वैल्यू पुट करोगे, वैल्यू यहाँ पे सभी में क्या होगा, वैल्यू पुट होगी, वैल्यू वैल्यू, इस वैल्यू के अकॉर्डिंग क्या आएगा, एंगल निकल के आएगा। जैसे साइन inverse वन तुम डाल सकते हो, साइन inverse टू तो आएगा ही नहीं अपने पास, है ना, तो यहाँ पे तुम वैल्यू डाल सकते हो माइनस वन से लेके वन तक ही, है ना। अब ये सारे हर टाइप के ग्राफ को अपन देखते हैं कैसे ग्राफ दिखता है। जितने भी inverse के ग्राफ होते हैं वो सारे के सारे जो होते हैं y इक्वल टू एक्स के अबाउट सिमेट्री होती है। मतलब अगर तुम्हें साइन एक्स का ग्राफ पता है और तुम्हें साइन inverse एक्स का ग्राफ बनाना है, तो ये जितने भी ग्राफ होते हैं inverse के, तो inverse वाले जितने भी ग्राफ होते हैं जो भी बाइजेक्टिव होता है, तो वो सिमेट्री होती है उस ग्राफ की, जो सिमेट्री होती है उस ग्राफ की y is equal to x के अबाउट। मैंने बताई थी किसके किसके अबाउट सिमेट्री होती है। जैसे मान लेते हैं अपन ऑड फंक्शन है तो उसकी सिमेट्री कहां पे आती है, इवन फंक्शन है तो किसके अबाउट सिमेट्री आती है। तो पुराने लेक्चर में ना functions में मैंने ये सब पार्ट बताया हुआ है, वन वन फंक्शन किसे कहते हैं, ऑन टू फंक्शन किसे कहते हैं, ये सारी चीजें एक बार ना प्रॉपर पहले पढ़ लिए, उसके बाद मजे का बात है, क्योंकि थोड़ा सा रिलेटेड होगा, इसलिए मैं पहले ये रिकमेंड करूंगा पहली वाली वीडियो देख लो, उसमें तुम्हें वन वन और ऑन टू सब कुछ तुम्हें मिल जाएगा।
Let's start with the part. अब हम देखते हैं ग्राफ्स, सारे टाइप के ग्राफ्स कैसे दिखते हैं, sine inverse x, cos inverse x, tan inverse x, cot inverse x, secant inverse x and cosec inverse x. तो सबसे पहला जो ग्राफ आएगा अपने पास साइन inverse एक्स का ग्राफ आएगा, इसका साइन inverse ऑफ एक्स। तो हम लोग सबसे पहले जो ग्राफ पढ़ेंगे वो साइन inverse एक्स का ग्राफ पढ़ेंगे। अब साइन inverse एक्स के केस में होगा क्या ना, हम लोग पूरे ग्राफ में तो वन वन और ऑन टू नहीं आएगा, पूरा ग्राफ तो वन वन ऑन टू नहीं आएगा ना, क्योंकि जो y is equal to sine x का ग्राफ आता है वो कुछ इस प्रकार में आता है, ऐसे आता है ना y is equal to sine x का ग्राफ। तो ये वन वन ऑन टू पूरे में तो नहीं आएगा, वन वन ऑन टू है ना, ऑन टू जो चलो फिर भी आ जाएगा क्योंकि minus one two one cover कर जाएगा, बट वन वन तो नहीं आएगा। वन वन के लिए क्योंकि हम लाइन खींचेंगे तो ये कई पॉइंट पे कट करेगा, यहाँ पे भी यहाँ पे भी, तो ये बहुत सारे पॉइंट्स पे कट करेगा अगर हम parallel to x axis draw करेंगे तो बहुत सारे में आ जाएगा। इसलिए अगर हमने वन वन बनाना है तो Domain में अपन को रेस्ट्रिक्शन डालना पड़ेगा। इसलिए तुम देखो यहाँ पे ना Domain में रेस्ट्रिक्शन डालेगी, ये देखो Domain में, तो Domain जो आएगी इस केस में माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू, ये इसकी प्रिंसिपल Domain है। अब तुम चाहते हो कि जैसे मान लो inverse तो सर मैं पाई बाई टू से लेके अगर थ्री पाई बाई टू लेता हूं तभी तो हो जाएगा ना, मतलब मैं जैसे ये पार्ट हो गया, मैं अगर ये वाला पार्ट ले लेता हूं, ये वाला पार्ट, तो इससे भी तो मेरा वन वन और ऑन टू हो जाएगा, तब भी तो inverse एग्जिस्ट कर जाएगा बिल्कुल। तो हम कुछ प्रिंसिपल वैल्यूज है जिसके अकॉर्डिंग हमें फॉलोअप में लेना है, बाकी जो जनता लेती है बिल्कुल वैसे ही फॉलो करना है, तो इसलिए अपन माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू लेंगे, पाई बाई टू से लेके थ्री पाई बाई टू भी लेते हो बिल्कुल सही है, है ना। तो प्रिंसिपल वैल्यू में अपनी होती है जो ये होती है माइनस पाई बाई टू, इसीलिए हम लोग ये फॉलो करेंगे। और जो रेंज आएगी वो क्या आएगी, माइनस वन टू वन, मतलब सारी वैल्यूज अपनी कवर कर जाएंगी। मतलब इतने इतना ग्राफ में इतने ही ग्राफ का अपन क्या करेंगे, बस inverse एग्जिस्ट कराएंगे। पूरे ग्राफ को बनाने की जरूरत नहीं है, पूरा जो इतना बना हुआ है, क्योंकि पूरे में तो ये वन वन नहीं है, क्योंकि मैनी वन फंक्शन है ये, है ना, क्योंकि मैंने मैनी वन फंक्शन की डेफिनेशन बताई थी, तो पूरे में तो ये मैनी वन है। तो वन वन बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें सिर्फ माइनस पाई बाई टू से लेकर पाई बाई टू उठाना होगा। अब y is equal to sine x का अपन को ग्राफ दिख रहा है, जो भी ग्राफ होगा y is equal to x के अबाउट सिमेट्री होगी। देखो ये y is equal to x के अबाउट तुम्हें सिमेट्री दिख रही होगी, ये y is equal to x का ग्राफ है। अब ये किसका ग्राफ है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है y is equal to sine x का ग्राफ, ये y is equal to sine x है, ये भी y is equal to sine x है। तो क्या करोगे, इसके अबाउट इसकी सिमेट्री आ जाएगी। ये देखो ये बना है तो ये बन जाएगा। अब सर ये आर्क साइन एक्स क्या है, बहुत खतरनाक चीज है। जो आर्क साइन एक्स होता है वो साइन inverse एक्स ही होता है। अगर कहीं पे जैसे लिखा हुआ है arc cos x, arc cos x, तो इसको वो कॉस inverse एक्स कहते हैं। आर्क टेन एक्स लिखा हुआ है तो टेन inverse कहते हैं। आर्क अगर लिखा है आगे तो वो inverse की कैटेगरी में चल जाता है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, आर साइन एक्स यहाँ पे आ जाएगा। कैसे, ये साइन एक्स था तो इसका इमेज ले लो, इसके अबाउट इसकी इमेज ले लो और इसके अबाउट इसकी इमेज ले लो, एक बेहतरीन सा ग्राफ आ गया। तो तुम देखो ये साइन inverse एक्स का तुम्हें एक ग्राफ दिख रहा होगा, ये देखो साइन inverse एक्स का ग्राफ मतलब आर साइन एक्स का ग्राफ एक इंक्रीजिंग टाइप का तुम्हें ग्राफ मिल रहा होगा, ठीक है। तो ये बना सकते हो, माइनस वन टू वन तुम्हें स्लाइड से मिल जाएगी। देखो ये इंक्रीजिंग टाइप का ग्राफ है। तो साइन inverse एक्स जो आता है ग्राफ, साइन inverse एक्स एक मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग फंक्शन है, तो ये एक मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग मतलब ये हमेशा इंक्रीज करता है ग्राफ। देखो दूसरा चीज एक बाउंडेड फंक्शन है, बाउंडेड मतलब इसकी वैल्यूज जो है वो माइनस वन टू वन के रेंज में है, तो बाउंड हो गया ना, जिसकी वैल्यूज y की value minus a to b अगर बाउंड हो जाए तो y की वैल्यू अगर फिक्स्ड है a से लेके b तक, मतलब बाउंड मतलब बाउंड्री जिसमें लग गई, तो बाउंड्री लग गई तो बाउंड हो गया, तो ये बाउंडेड फंक्शन भी है। क्या ये ऑड फंक्शन है? हाँ ये ऑड फंक्शन भी है, है ना। क्या ये पीरियोडिक फंक्शन है? साइन inverse एक्स हमारे पास कोई भी पीरियोडिसिटी नहीं है, तो ये ए पीरियोडिक फंक्शन होता है, ए पीरियोडिक, तो ये ए पीरियोडिक फंक्शन आता है। हाँ ये कंटिन्यूअस होता है, प्रॉपर देखो ग्राफ में कहीं भी कोई ब्रेक नहीं आ रहा, प्रॉपर गाड़ी चल रही है, प्रॉपर गाड़ी चल रही तो उसे हम कहते हैं कंटिन्यूअस फंक्शन, है ना। ये एक ऑड फंक्शन आता है क्योंकि जो साइन inverse और माइनस एक्स आता है यहाँ पे, साइन inverse और माइनस एक्स वो आता है माइनस साइन inverse एक्स के बराबर आता है, है ना। तो अगर मैंने बताया था कि अगर इन ऑड फंक्शन किसे कहते हैं, तो जो ऑड फंक्शन की कैटेगरी आती है उस फंक्शन की आती है जिसमें कि एफ ऑफ माइनस एक्स की वैल्यू जो आनी चाहिए वो माइनस ऑफ एफ एक्स के बराबर आना चाहिए। जब भी f of minus x minus f x के बराबर आएगा तो उसे अपन कहते हैं ऑड फंक्शन, करेक्ट। तो ये मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग फंक्शन भी है, बाउंडेड भी है, ऑड फंक्शन भी है, ए पीरियोडिक है, ए पीरियोडिक ना, पीरियोडिक नहीं है, क्योंकि पीरियोडिक की डेफिनेशन होती है f x is equal to f x plus t के बराबर, उसे अपन कहते हैं पीरियोडिक फंक्शन, बट ये नहीं है अभी फिलहाल में। के लिए जैसे साइन एक्स है पीरियोडिक फंक्शन, कॉस एक्स है पीरियोडिक फंक्शन, बट अपना साइन inverse एक्स हो गया, जितने भी आईटीएफ वाले आएंगे वो कोई भी पीरियोडिक नहीं आएगा, क्योंकि पीरियोडिक आ रहा है मतलब वो फिर से सेम ग्राफ रिपीट कर रहा है, तो वो मैनी वन की कैटेगरीज में चले जाएगा, है ना। इसलिए अपना वो पीरियोडिक हो ही नहीं सकते inverse वाले ग्राफ। अब आता है कॉस एक्स, है ना। हर एक का पहले ग्राफ देख लेते हैं, सबकी प्रिंसिपल वैल्यू देख लेते हैं। हर एक की तुम देखो यहाँ पे प्रिंसिपल वैल्यू लिखी होगी, देखो यहाँ पे जो प्रिंसिपल वैल्यू चलती है इसकी कॉस एक्स की वो जीरो से लेके पाई तक चलती है। साइन inverse के केस में minus pi pi by two से लेके पाई बाई टू, इसके केस में चलती है जीरो से लेके पाई। अब जो भी inverse फंक्शन होते हैं ना उसकी Domain और रेंज पलट जाती है। तो यहाँ पे तुम देखो इसकी ना Domain और रेंज उसमें भी पलट गई थी, यहाँ पे भी देखो पलटते हुए दिखेगी। मतलब अगर Domain क्या आएगी इसमें minus one to one, range क्या आएगी जीरो से लेके पाई तक आएगी। मतलब कॉस inverse के अंदर कुछ भी डालोगे यहाँ पे माइनस वन टू वन जो भी वैल्यू पुट करोगे, यहाँ पे जो भी वैल्यू पुट करोगे तो हमेशा जो answer निकल के आएगा वो जीरो से लेके पाई के बीच में ही निकल के आएगा। मतलब ऐसा कभी answer नहीं होगा कि टू पाई भी आ रहा है या थ्री पाई बाई टू आ रहा है, मतलब गड़बड़ है। हमारा जो भी answer आएगा हमेशा क्या आएगा वो जीरो और पाई के बीच में आएगा हमेशा, तो जीरो और पाई के बीच में आना चाहिए। तो पहले अपन को बनाना पड़ेगा y is equal to cos x का ग्राफ, उसके बाद तुम्हें बस क्या लेना होगा, सिमेट्री लेनी होगी। मतलब y is equal to cos x का तुम्हें यहाँ पे ग्राफ दिख रहा है, y is equal to cos x का ग्राफ, ये इसके अबाउट सिमेट्री है, मतलब y इक्वल टू एक्स के अबाउट यहाँ पे सिमेट्री दी है। ये r cos x का तुम्हें ग्राफ दिख रहा होगा, और ये प्रॉपर अगर तुम देखोगे ये डिक्रीजिंग टाइप का फंक्शन है, जैसे वो इंक्रीजिंग टाइप का था, यहाँ पे तुम्हें डिक्रीजिंग टाइप की वैल्यू दिखेगी। जैसे माइनस वन पे देखो पाई आ रहा है और वाई वन पे देख रहे तो जीरो आ रहा है, देखो डिक्रीज टाइप का ग्राफ जा रहा है। क्या हमें ये ग्राफ ध्यान रखने चाहिए, थोड़ा इंपॉर्टेंट है।
थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, अगर याद रहेगा तो काफी अच्छा रहेगा अपने लिए, है ना। तो sine inverse x, sine x का तुम ग्राफ ये ध्यान रखते हो या कॉस एक्स का ध्यान रखते हो, या तो ग्राफ बनाओ उसके बाद y इक्वल टू एक्स के अबाउट उसकी सिमेट्री ले लिए, है ना। अदरवाइज ध्यान रखने में सही रहेगा, नहीं तो बार बार वो टाइम टेकिंग हो जाएगा। तो साइन inverse एक्स का ग्राफ हमेशा इंक्रीजिंग, कॉस inverse एक्स का ग्राफ हमेशा जो है decreasing in their in their domain, है ना। तो ये भी एक पीरियोडिक फंक्शन होगा, ए पीरियोडिक। ये नाइदर इवन नाइदर ऑड की कैटेगरी में आता है, ये कंटिन्यूअस फंक्शन होता है, उसके बाद ये बाउंडेड फंक्शन होता है और मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग फंक्शन होता है। ये मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग फंक्शन, इसमें क्या होता है, क्योंकि ये जो होता है कॉस inverse और माइनस एक्स जो आता है, आगे अपन देखेंगे प्रॉपर्टीज में, तो जो कॉस inverse और माइनस एक्स जो आता है वो pi minus cos inverse x आता है। तो ये जो वैल्यू आती है ये pi minus cos inverse x आती है। तो देखो यहाँ पे ना कॉस inverse और माइनस एक्स जो है, एफ ऑफ माइनस एक्स जो है वो एफ ऑफ एक्स के बराबर भी नहीं है, ना ही एफ ऑफ माइनस एक्स जो है वो एफ माइनस और एफ ऑफ माइनस एक्स के बराबर है। जो इवन और ऑड किसको कहते हैं, तो ऑड फंक्शन उसको कहते हैं, ऑड फंक्शन उसको कहते हैं जब एफ ऑफ माइनस एक्स की वैल्यू माइनस एफ एक्स के बराबर आनी चाहिए, या फिर इवन फंक्शन किसे कहते हैं, इवन फंक्शन, इवन फंक्शन उसे कहते हैं जब एफ ऑफ माइनस एक्स की वैल्यू एफ एक्स के बराबर आएगा, करेक्ट। ये सब ग्राफ्स तुम्हें पता होना चाहिए, ऑड फंक्शन ये सब पिछले क्लास में मैंने सब बता दिया ढंग से, तो ढंग से पहले देख लो। ऑड, इवन, पीरियोडिक, कंटिन्यूअस तो हम लोग कंटिन्यूटी, लिमिट, डिफरेंशिएबिलिटी में पढ़ेंगे। अभी कंटिन्यूअस में कैसे करना है, बस ग्राफ बिल्कुल सीधे सीधे चल रहा है, कहीं टर्न नहीं आ रहा, कुछ भी नहीं हो रहा, सीधे सीधे ना ब्रेक हो रहा है, तो उसका अपन कंटिन्यूअस कहते हैं। उसकी एक डेफिनेशन आएगी प्रॉपर, अपन देखेंगे, लिमिट से निकल के आएगी अपने पास। तो कॉस inverse एक्स हमने बताया इंटायर Domain में डिक्रीज करेगा। फिर आता है आर टेन एक्स का ग्राफ आता है, मतलब वो tan inverse एक्स का ग्राफ आ गया। tan inverse एक्स का भी ग्राफ तुम्हें एक इंक्रीजिंग इन Domain दिख रहा होगा, देखो ये इंक्रीजिंग टाइप का ग्राफ है, तो इसका ऐसे करके ग्राफ आ रहा होगा आर टेन एक्स का। टेन एक्स का हमें ग्राफ पता है, तो बस हमें क्या करनी होगी, सिमेट्री लेनी होगी। टेन एक्स का हमें ग्राफ पता है, जैसे यहाँ पे देखो टेन एक्स का हमें ग्राफ पता है, ये टेन एक्स का ग्राफ है, इसके अबाउट इसकी सिमेट्री लेंगे तो ये ग्राफ आ जाएगा। फिर यहाँ पे देखो ये टेन एक्स का हमें ग्राफ पता है, तो यहाँ पे आ जाएगा आर टेन एक्स आ जाएगा। यहाँ पे भी हमें ना Domain में कंस्ट्रेंट लेना पड़ेगा, तो इसमें जो Domain उठाते हैं वो उठाते हैं माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू तक, तो ये माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू तक आता है। यहाँ पे वैल्यू जो आती है रेंज में माइनस इन्फिनिटी से लेके इन्फिनिटी तक। अब क्या होगा, जब तुम tan inverse एक्स निकालोगे तो रेंज और कोडोमेन पलट जाती है। बस अगर inverse एग्जिस्ट कर रहा है तो रेंज और कोडोमेन चेंज हो जाता है। वाई के एक्स के अबाउट सिमेट्री है, जो चीज एक्स होगी वो वाई बन जाएगी, तो यहाँ पे रिवर्स हो जाएगा। तो अगर हम tan inverse एक्स की बात करें तो कितना आ जाएगा, माइनस इन्फिनिटी से लेके इन्फिनिटी, और जो answer आएगा वो कितना आएगा, मतलब वैल्यू वाई की हमेशा कितनी आएगी, हमेशा जो आएगा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। यहां पे हमेशा ध्यान रखना एंगल डालते हैं, यहाँ पे क्या डालते हैं, वैल्यू डालते हैं, है ना। tan inverse में वैल्यू डालोगे और जितनी वैल्यू है माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी, इसका मतलब हो गया रियल नंबर अपन डालेंगे, है ना। ये हो गया आर टेन एस का, आर टेन एस मतलब tan inverse एक्स का ही ग्राफ है ये। अब देख लेते हैं इसमें मोनोटोनिक इंक्रीजिंग फंक्शन है, यस मोनोटोनिक इंक्रीजिंग फंक्शन है, ऑड फंक्शन है, हाँ भाई ऑड फंक्शन है। कैसे ऑड फंक्शन, अभी हम आगे देखेंगे प्रॉपर्टी धमाकेदार, लिखते जाना है इसको, Tan inverse of minus x जो आएगा वो आएगा माइनस साइन के साथ tan inverse x के बराबर। क्या ये कंटिन्यूअस फंक्शन है? यस। क्या ये पीरियोडिक फंक्शन है? ए पीरियोडिक फंक्शन है। क्या ये बाउंडेड फंक्शन है? यस, ये बाउंडेड फंक्शन है। फिक्स है, वाई की वैल्यूज फिक्स आ रही है अपने पास, जहां पे फिक्स आती है वहां पे वो बाउंड हो जाता है। ये बाउंडेड देखो माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू के बीच में बाउंडेड है मेरे भाई, है ना। तो ये एक बाउंडेड फंक्शन भी आता है tan inverse x ही है। अब आता है कॉट एक्स। तो कॉट एक्स के केस में अपन जो वैल्यू उठाते हैं, जैसे देखो ध्यान कैसे करोगे, साइन का भाई है टेन और कॉट का भाई है कॉस, क्योंकि उसी टाइप का तुम्हें दिखेगा, बस यहाँ पे ओपन इंटरवल का कमाल चलता है। तो ये जीरो से लेके पाई तक तुम्हें उठाना है और यहाँ पे आ जाएगा माइनस इंफिनिटी से लेके इंफिनिटी तक। यहाँ पे क्या हो जाएगा, बस वो रिवर्स हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक डिक्रीजिंग टाइप का तुम्हें ग्राफ दिख रहा होगा। तो कॉट inverse एक्स का कहें या आर कॉट एक्स का कहें तो एक डिक्रीजिंग टाइप का, जैसे कॉस एक्स का डिक्रीजिंग टाइप का आता है वैसे ही तुम्हारा देखोगे कि यहाँ पे भी एक डिक्रीजिंग टाइप का ग्राफ आ रहा है। तो अगर इसको चेंज करते हैं Domain और रेंज को, क्या आ जाएगा, माइनस इंफिनिटी से लेके इंफिनिटी तक। यहाँ पे कितना आ जाएगा, माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू। हो गया ना धमाकेदार काम, है ना। तो ये सॉरी जीरो से लेके पाई तक यहाँ पे, क्योंकि वहां पे भी जीरो से लेके पाई लिखा है तो भाई यहाँ पे भी तो जीरो से पाई आएगा ना, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, जीरो से लेके पाई तक। इसका लास्ट में एक फोटो दिखा देंगे Domain और रेंज की, एक बढ़िया सी नहीं होती टेबल टाइप की बेहतरीन लेवल की, तो वो टेबल को अपन को ध्यान रखना पड़ेगा। अभी मैं एक एक करके तुम्हें सब ग्राफ दिखा दे रहा हूँ। साइन एक्स का ग्राफ कैसे दिखेगा, कॉस inverse एक्स का ग्राफ कैसे दिखेगा, tan inverse एक्स का कैसे दिखेगा, कॉट inverse एक्स का कैसे दिखेगा, सीकेंट inverse एक्स का कैसे दिखेगा। अब कॉट inverse एक्स एक मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग फंक्शन होता है, मोनोटोनिकली। tan inverse x जो आता रहा वो इंक्रीजिंग फंक्शन आता रहा, साइन inverse एक्स आता रहा इंक्रीजिंग फंक्शन आता रहा, cos inverse x decreasing function आता रहा, नाइदर इवन नाइदर कॉट की कैटेगरी में, क्योंकि क्योंकि कॉट inverse माइनस एक्स जो आता है, ये सब बताते जा रहे हैं, वैसे बाद में बताएंगे, ये आता है pi minus cot inverse x, है ना। तो ये आता है pi minus cot inverse x आता है जब हम कॉट inverse और माइनस एक्स अपन को निकालना है तो। ये भी एक प्रॉपरली तुम देखोगे एक कंटिन्यूअस फंक्शन आता है। दूसरा ये भी ए पीरियोडिक, जितने भी inverse टाइप के मिलेंगे ना ये ए पीरियोडिक आ जाएंगे inverse, तो ये inverse टाइप के अपने आ जाएंगे a periodic, sine inverse x, cos inverse x, ये छह के छह तुम्हारे क्या आ जाएंगे, बाउंडेड फंक्शन भी आता है। तो ये भी एक बाउंडेड है, बाउंडेड मतलब एक पूरा फिक्स एक बार है, अगर पूरा माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी आएगा फिर बाउंड नहीं हो पाएगा। यहाँ पे फिक्स्ड है वैल्यूज, तो वहां पे ए से लेके बी तक अगर फिक्स्ड है तो उसे अपन कहते हैं बाउंडेड फंक्शन, ठीक है। तो sine inverse x increasing function, entire मतलब एंटायर Domain में नहीं, जितनी Domain अपन को गिवन है, जितने भी अपन ने ग्राफ को बनाया अपन ने उसके Principal Value में, उसमें जो है increasing function, cos inverse x decreasing function, ऐसे करके जा रहा था ग्राफ। ग्राफ को ध्यान रखो, देखो एक ऐसे करके जा रहा था sine inverse x, cos inverse x इस तरीके से जा रहा, फिर एक दूसरा tan inverse एक्स इस तरीके से गया, कॉट inverse एक्स इस तरीके से गया। ये चार भी ध्यान रखोगे तो अपना काम हो जाएगा, है ना। आगे भी क्योंकि यूज होगा इसलिए मैं कहूंगा कि अगर ध्यान रखेंगे तो अच्छी बात रहेगी अपने पास। अब एफ inverse एक्स का डायरेक्टली मैंने डायरेक्टली देखो यहाँ पे जो है Domain और रेंज यहाँ पे लिखा हुआ है, तो Domain यहाँ पे आ जाती है इसकी माइनस इंफिनिटी से माइनस वन, यूनियन वन से इंफिनिटी, क्योंकि जो कॉस एक्स आता है वो माइनस वन टू वन आता है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, उल्टा चलेगा इसका, मतलब उल्टा लटका दो तो माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन यूनियन जो आ गया अपना वन से इन्फिनिटी, और जीरो से लेके पाई तक आता है, बस यहाँ पे पाई बाई टू अनडिफाइंड जाएगा, तो पाई बाई टू पे वैल्यू यहाँ पे अनडिफाइंड होगी। जो ग्राफ तुम्हें दिख रहा है सेक एक्स का ग्राफ बनाओगे, उसके y equal to x के अबाउट सिमेट्री बनाओगे तो ये तुम्हें ग्राफ आएगा। एक तरफ यहाँ पे ग्राफ आएगा, एक तरफ यहाँ पे ग्राफ आएगा, मतलब इधर पे कोई भी तुम्हें ग्राफ नहीं ऑब्जर्व होगा, तो यहाँ पे कोई भी अपने को ग्राफ नहीं मिलेगा, करेक्ट। तो ये हो गया सेक inverse एक्स का ग्राफ आ गया। दूसरा आता है सेक inverse एक्स क्या है, ये इंक्रीजिंग है, मतलब जहां पे डिफाइंड है वहां पे इंक्रीजिंग है, जहां पे डिफाइंड है। तो यहां पे देखो एक इंक्रीजिंग टाइप का आ रहा है, यहां पे भी देखो इंक्रीजिंग टाइप का जा रहा है, देखो ये वैल्यू इंक्रीज कर रही है, यहां पे भी इंक्रीज कर रही है। तो जितना गिवन है उसमें तो अपन कहेंगे हाँ ये ये पीरियोडिक होता है, हाँ ये बाउंडेड है, यस हाँ बाउंडेड वाला पार्ट भी है, नाइदर इवन नाइदर ऑड है, यस, तो नाइदर इवन नाइदर ऑड की कैटेगरी में जाएगा। क्यों? क्योंकि sec inverse of minus x जो आता है, sec inverse of minus x, sec inverse of minus x जो आता है वो आता है pi minus sec inverse x, है ना। तो ये जो है ना कॉस वाला हो गया और कॉट वाला और सीकेंट वाला, ये सब भाई भाई थोड़े दिख रहे होंगे, थोड़े थोड़े से भाई भाई, सारे तो भाई नहीं है, थोड़ा बहुत अंतर है, ज्यादा अंतर नहीं है। और जो साइन हो गया और जो टेन हो गया और जो कॉसेक हो गया, ये तीनों भाई भाई आ जाते हैं। अभी देखेंगे Domain रेंज अपन देखेंगे स्लाइड में तो तुम्हें बेहतरीन लेवल में क्लियर हो जाएगा। ये आ गया cosec inverse x, cosec inverse x, तो कॉसेक inverse केस के यहाँ पे क्या आ जाएगा, मतलब यहाँ पे ना एफ inverse एक्स ये आना चाहिए, ये यहाँ पे लिखना चाहिए माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन, यूनियन आ जाएगा वन से लेके इन्फिनिटी तक। इस साइड में क्या आ जाएगा माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू, बस यहाँ पे जीरो नहीं आएगा क्योंकि जीरो पे डिफाइन नहीं होगा ना, है ना। तो ये तुम्हें एक डिक्रीजिंग फंक्शन आ जाता है। तो यहाँ पे देखो एक डिक्रीज हो रहा है, यहाँ पे भी डिक्रीज हो रहा है, यहाँ पे भी डिक्रीज हो रहा है, बाउंडेड है, इसी बीच में ग्राफ आ रहा है। तो हमारे पास क्या आएगा, एक बाउंडेड भी आएगा ये, तो ये बाउंडेड फंक्शन भी आएगा, ये एक ऑड फंक्शन भी आएगा। जैसे साइन inverse एक्स एक ऑड फंक्शन आता है, टेन inverse एक्स एक ऑड फंक्शन आता है, साइन टेन भाई भाई और कॉसेक ये तीनों भाई भाई, और बाकी वो दोनों तीनों तीनों नाइदर इवन नाइदर ऑड की कैटेगरी में जाते हैं, ठीक है। ये मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग फंक्शन आता है और उसके बाद आ गया ये पीरियोडिक फंक्शन में चले जाता है, करेक्ट। तो ये पीरियोडिक फंक्शन में आ जाता है। Cosec inverse of minus x जो आ जाता है, cosec inverse of minus x, तो cosec inverse of minus x जो आ जाता है वो आ जाता है माइनस साइन के साथ, माइनस साइन के साथ कॉसेक inverse एक्स के बराबर। ये हम प्रॉपर्टीज में भी अभी बताएंगे, पहले ही बता दे रहे हैं ताकि तुम अपन पढ़ेंगे ही वैसे भी, है ना। तो अभी तक जो मैंने बताया वो मैं तुम्हें बता देता हूँ एक छोटे से रिकैप के साथ, अभी तक जो बताया हमने, है ना। तो एक चीज तो हमें ये पता चल गई कि जितने भी trigonometric फंक्शन है उसमें एंगल बताएगा, साइन inverse एक्स हो गया, कॉस inverse एक्स हो गया, हम वैल्यू डालेंगे हमारे पास एक एंगल निकल के आएगा जबरदस्त वाला। दूसरा, हमारे पास जो भी डिफाइंड होंगे वो हम पॉजिटिव के लिए बताए थे, x greater than zero, sine inverse x हो गया, कॉस inverse एक्स हो गया, है ना। तो इसमें एक एक्यूट एंगल टाइप का आएगा। दूसरा, अगर x लेस देन जीरो आ जाएगा, अगर x greater than zero है तब तो एक्यूट एंगल आएगा, सब में पॉजिटिव पॉजिटिव ग्राफ आ जाएगा।
अगर x लेस देन जीरो है तो sine inverse, tan inverse, cosec inverse, इनके ग्राफ जो आ रहे थे वो एक थर्ड, मतलब अपने पास किस क्वाड्रेंट में जा रहे थे, फोर्थ क्वाड्रेंट में आ जाएगा। माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू तक वैल्यू आएगी। इसकी वैल्यू क्या आएगी, इसकी भी ऐसी थी, माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू ओपन वाला, यहाँ पे क्लोज वाला, यहाँ पे ओपन वाला। इसमें क्या आ रहा था, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, बस यहाँ पे जीरो चले जा रहा था, जीरो, यहाँ पे जीरो चले जा रहा था, तो ये फोर्थ क्वाड्रेंट में आएगा। अब इसके केस में अगर कॉसेक, देखो तीनों भाई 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 भाई, तो ये सारे भाई भाई हैं, तो अगर भाई भाई हैं तो ये ऑब्ट्यूस एंगल आएगा तो सेकंड क्वाड्रेंट में आएगा। यहाँ पे एक चीज ध्यान देने वाली बात है, आईटीएफ में थर्ड क्वाड्रेंट में ग्राफ नहीं आएगा, तो थर्ड क्वाड्रेंट में अपने पास कोई भी वैल्यू नहीं आएगी अपने पास, क्योंकि देखो इसका जो आंसर आ रहा है वो जीरो से लेके पाई तक में आ रहा है, इनके जो आंसर आ रहा है वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू आ रहा है। अब एक लिस्ट दिखा देते हैं कि क्या क्या रहेगा sine inverse x, cos inverse x, tan inverse x, ताकि तुम्हें एक बेहतरीन लेवल में क्लियर हो जाए, जो कि इसकी Domain और जो कि इसकी रेंज। अब तुम्हें थोड़ा सा अंदाजा होगा कि सब ये भाई भाई टाइप के नेचर में लेंगे, ये तीनों भाई भाई, कौन भाई, ये ये चीज ध्यान रखनी है। देखो साइन inverse हो गया, टैन inverse हो गया और कॉसेक inverse एक्स हो गया, ये तीनों अपने में भाई भाई हैं। भाई भाई की कैटेगरी में क्यों है, क्योंकि देखो इसकी रेंज जो आ रही है पीवीआर, पीवीआर मतलब मूवी वाला पीवीआर नहीं, Principal Value Range की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो y की वैल्यू तुम्हें दिख रही है वो माइनस पाई बाई टू से pi by two close interval में मेरे भाई, है ना। दूसरा tan inverse x में क्या आ रहा है, देखो यहाँ पे ओपन इंटरवल में देख मेरे भाई, यहाँ पे देख माइनस पाई बाई टू से pi by two open interval में, यहाँ पे देख क्लोज इंटरवल में, इसमें देख कॉसेक inverse में, कॉसेक inverse में देख जीरो नहीं आ रहा, सेम दिख रहा है थोड़ा सा, बस यहाँ पे जीरो नहीं आ रहा तो माइनस पाई बाई टू से pi by two minus zero, मतलब जो भी आंसर आएगा वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा और फोर्थ क्वाड्रेंट में आएगा, है ना। सेकंड और थर्ड में तो सिलसिला इसका नहीं चलेगा, जो दूसरे तीन लिखे हैं उनका सेकंड और थर्ड में सिलसिला चलेगा। अब बाकी जो तीन लिखे हैं तीनों अपने में सेपरेट भाई भाई, तो ये सेपरेट भाई भाई, कॉस inverse एक्स भाई, कॉट inverse एक्स भाई, सेक inverse एक्स भाई। तो इसमें देख रेंज देख, इसकी वैल्यू देख क्या क्या निकल रही है, जीरो से लेके पाई तक, इसमें ओपन इंटरवल जीरो से लेके पाई तक, इसमें जीरो से लेके पाई, बस पाई बाई टू यहां पे एक्सक्लूड हो जाएगा। बाकी domain sine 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 theta की Domain होती है ना minus one to one, same यहाँ पे माइनस वन टू वन, यहाँ पे ऑल रियल नंबर आती है रियल नंबर क्योंकि पलटना है। बाकी माइनस इंफिनिटी से माइनस वन यूनियन वन से इंफिनिटी, माइनस इंफिनिटी से माइनस वन यूनियन वन से इंफिनिटी। छह चीजें बताएं, छह के छह चीजें ध्यान होनी चाहिए। ये जो दिख रही है ना फोटो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी से मैक्सिमम तुम्हें ग्राफ बनेंगे, मतलब क्वेश्चंस बनेंगे, है ना। ग्राफ्स मान लो ध्यान नहीं भी है बट ये ध्यान है, सारा मामला है ना, तो सारा मामला फिट हो जाएगा। बस ये ध्यान रखना है, तीन भाई तीन भाई, थोड़ा सा बस अंतर है, एक में क्लोज जा रहा है, एक में ओपन जा रहा है, एक में पाई बाई टू हटाना है और एक में या तो जीरो हटाना है, बस बस, है ना, इस तरीके से। बाकी साइन inverse एक्स और कॉस inverse एक्स के domain minus one to one, tan inverse और कॉट inverse एक्स के Domain रियल नंबर, दूसरे की माइनस इंफिनिटी से माइनस वन यूनियन वन से इंफिनिटी, उन दोनों केस में तो इनको हमें ध्यान रखना पड़ेगा। अब आते बहुत बेसिक सवाल, बहुत ही यूनिक सा, बहुत सस्ता सवाल, पूरा ncert भी हिला दिया अपन ने। देखो साइन inverse के अंदर आ गया रूट थ्री बाई टू आ गया, आ गया ना साइन inverse और रूट थ्री बाई टू। कहां पे आता है साइन inverse, कौन से एंगल पे रूट थ्री बाई टू आता है, साइन थीटा की वैल्यू रूट थ्री बाई टू आती है। कौन से एंगल पे साइन inverse एक्स की वैल्यू वन अपॉन रूट टू आती है, ये सोचना है। कौन सी वैल्यू पे, इसका मतलब क्या है, कौन सी वैल्यू पे, मतलब साइन थीटा की वैल्यू कहां पे रूट थ्री बाई टू आती है, ये हमें सोचना है, ये हमें सोचना है बस। तो कहां पे आता है मेरे भाई, देखिए आती है पाई बाई थ्री पे आती है। ये वैल्यू कहां पे आती है भाई, भाई इतना तो सोचना पड़ेगा ना। तो साइन थीटा की वैल्यू कहां पे आती है, वन अपॉन रूट टू पे आती है। कहां पे आती है, पाई बाई फोर पे आती है, 45 डिग्री पे। तो पाई बाई फोर यहां पे रख दे और धक्के मार के आंसर निकाल, बस हो गया, सेवन पाई बाई ट्वेल्व आ जाएगा। ऐसे टाइप के ncert में सवाल मिलेंगे, फटाफट निपटा देना। jee में नहीं मिलेगा बट ऐसा ncert मिलेगा, इसलिए हमने तुम्हें बता दिया कैसे निकालोगे, बेसिक भी अपना हो जाए। अब आती है इसकी Domain कैसे निकालेंगे। हर टाइप का सवाल देख रहे होंगे, वो वाली वैल्यू वाले सवाल तो तुम कर लोगे, बहुत आसान होता है। अब देखो इसमें ना Domain बतानी है, जब भी तेरे को Domain निकालनी तेरे को बताया गया, ऊपर की Domain निकाल, नीचे की Domain निकाल और इंटरसेक्शन ले, और नीचे वाला part should not be equal to zero, है ना। तो कॉस inverse एक्स के Domain, कॉस inverse एक्स के Domain, धक्के मार के बता, कॉस inverse एक्स के Domain क्या आती है, कॉस inverse एक्स, एक्स की वैल्यू क्या उठाएगा, माइनस वन टू वन, ये वैल्यू उठाएगा एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू यहाँ पे जीरो नहीं आ सकता, बाकी सब उठा सकता है। तो इसका मतलब क्या आ गया, माइनस वन टू वन आएगा और जीरो बस नहीं आएगा। सबसे सस्ता ये ले आंसर आ गया, है ना। तो ये अपना आंसर आ गया जबरदस्त वाला, जबरदस्त वाला। तो third number will be the final answer, है ना। माइनस वन टू वन उठाएगा, sine inverse x cos inverse x minus one to one, tan inverse x cot inverse x एक रियल नंबर आता है, है ना। एक सवाल तुम भी कर लेना, थोड़ा सा अच्छा लगेगा, होमवर्क टाइप का ही, होमवर्क टाइप का अच्छा लगेगा। ये होमवर्क नंबर वन कमेंट करके बताना मेरे भाई, है ना, कि भाई ये आंसर आ रहा था, है ना, और समझ में आ रहा है तो भाई सीके स्टार एक बार लगा देना। सीके मतलब होता है चमक रहा है, चमक रहा है मेरे भाई, चमक रहा है, बिल्कुल सब चीजें बिल्कुल क्लियर चल रही है। जितना मामला अपन ने पढ़ा है, कोई भी मामला उठा लो फट से चमका देंगे अपन। कैसे करोगे, minus one to one equate करना और लीनियर अंडर रूट वाली स्क्वायर रूट वाली इनइक्वलिटी लगाना। हिंट दे दिया अपन ने, हिंट दे दिया है मेरे भाई, देख ले, ये हिंट दे दिया, इसको सॉल्व करना होगा माइनस वन टू वन बस। तो एक साइड से तो हमेशा ही ट्रू है, बस इसको सॉल्व करना होगा और गेट दी आंसर, बस इसको सॉल्व करना है। नहीं आता करना, नहीं आएगा कोई दिक्कत नहीं, बताएंगे अपन। और दूसरा आएगा ये देख, Domain निकालनी है रेंज की, हर टाइप का अपन सवाल करेंगे। इसको क्या करेंगे, माइनस वन टू वन equate करेंगे, माइनस वन टू वन, तो इसको minus one to one equate कर ले, माइनस वन से लेके आ गया mod of x minus one से लेके आ गया वन तक ये, है ना। अब इसमें क्या करो, टू टू जोड़ दे, टू टू जोड़ दे, दोनों में टू टू, तो दोनों में टू टू जोड़ोगे तो कितना आएगा, यहाँ पे वन आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा एक्स माइनस वन आ गया, यहाँ पे कितना आ गया थ्री आ गया, ठीक है। इसका डायरेक्ट आंसर लिखने आना चाहिए। मॉड की इनइक्वलिटी दिखी खास करके इस पैटर्न का, तो इसमें क्या होता है ना कि ध्यान रहेगा तो बहुत जल्दी हो जाता है। जैसे इस टाइप का पैटर्न दिखा तुरंत इसका आंसर, वरना देखो सॉल्व भी कर सकते हैं बट इससे थोड़ा जल्दी आ जाएगा। माइनस थ्री से माइनस वन यूनियन वन से लेके थ्री तक, बट हमें तो वाई चाहिए नहीं, हमें तो एक्स चाहिए ना, वन वन जोड़ना सब में, एक्स माइनस वन है ना वहां पे, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन वन जोड़ दे, तो माइनस टू से लेके जीरो तक, यूनियन यूनियन टू से लेके वन वन जोड़ रहे हैं भाई, है ना। वन वन क्यों जोड़ रहे हैं, क्योंकि एक्स माइनस वन है ना, तो वन वहां कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा ना, है ना। ये एक तरीका हुआ, कितना आसान। अगर ये हमें पता है तो ऐसे टाइप का यूनिट है तभी अपन लगा सकते हैं। बाकी इसको सॉल्व कर लियो, ये तुम्हारा होमवर्क है। ये सिर्फ minus one two one equate करना है, गेट द आंसर, है ना। कुछ डिफरेंट टाइप का सवाल होगा तो मैं बताऊंगा, कोई नया टाइप का अपन को सवाल मिले सर तब अपन करें, मजा है, भौकाल मचा रहे हैं। Sine inverse x plus tan inverse x plus sec inverse x, इसकी हमें क्या बतानी है, रेंज बतानी है मेरे भाई, रेंज बतानी है, Domain नहीं, रेंज बतानी है, रेंज। देख पहले तो अपन को Domain निकालना पड़ेगा, तो Domain में क्या होगा, तीन फंक्शन है, तो पहले Domain में क्या करना पड़ेगा, उसका इंटरसेक्शन निकालना होगा। साइन inverse एक्स की Domain तेरे को पता है, बता, साइन inverse एक्स की Domain पता है? हाँ सर पता है, माइनस वन टू वन आती है, पता है कि नहीं? टेन inverse एक्स की तेरे को Domain पता है? हाँ सर पता है, रियल नंबर आती है। इसकी Domain क्या आती है, माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन, यूनियन वन से इन्फिनिटी। क्या मैं इसकी अब मैं इंटरसेक्शन निकाल सकता हूं, बता, क्या मैं इसका इंटरसेक्शन निकाल सकता हूं? इंटरसेक्शन बता, इन तीनों में इंटरसेक्शन निकाल सकते हैं। एक बंदा बोल रहा है माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन है, बोल रहा है, देख देख देख, ये बोल रहा है सेक inverse एक्स वाला, ये बोल रहा है ये है। एक बंदा बोल रहा है कॉस inverse एक्स वाला, जो साइन inverse एक्स वाला लिखा हुआ है, ये बोल रहा है मैं इतना ही आता हूं, बस ये इतना। तो जो इंटरसेक्शन आएगा बस वो इतने ही पार्ट में आएगा ना, मतलब सिर्फ दो वैल्यू पे आएगा इंटरसेक्शन, ओनली टू वैल्यूज पे, डिस्क्रीट टाइप का सेट है। तो एक्स की दो ही वैल्यू पॉसिबल है, एक है माइनस वन और एक वन, बस। अब यहाँ पे एक बार माइनस वन पुट कर दे, एक बार वन पुट दे कर दे और गेट दी आंसर, मतलब यहाँ पे सीधे सीधे तेरे पास आंसर आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पे माइनस वन यहाँ पे पुट कर दे, तो पहले माइनस वन पुट कर दे तो कितना आ जाएगा, sine inverse minus one plus यहाँ से आ जाएगा tan inverse of minus one, उसके बाद sec inverse of minus one, खत्म, है ना। उसके बाद दूसरे में वन डाल, यहाँ पे वन डालेगा तो साइन inverse ऑफ वन आ गया, फिर उसके बाद टेन inverse ऑफ वन आ गया, उसके बाद सेक inverse ऑफ वन आ गया, आ गया, देख देख आ गया, है ना। तो साइन inverse ऑफ वन कितना आएगा, पाई बाई टू, भाई 90 डिग्री भी आता है, ये 45 पे आता है, तो ये पाई बाई टू आ गया, ये पाई बाई फोर आ गया। जीरो कब बनता है, मतलब वन कब बनता है, जीरो डिग्री पे, तो एक वैल्यू आएगी three pi by four, pi by two plus pi by four plus zero, three pi by four. Sine inverse of minus one कितना आता है, माइनस पाई बाई टू, ये कितना आएगा, माइनस पाई बाई फोर, ये कितना आएगा, पाई के बराबर। तो ये कितना आ गया, पाई माइनस कितना आ गया, थ्री पाई बाई फोर, मिला जुला के कितना आएगा, पाई बाई फोर। दो वैल्यूज आएंगी, दो वैल्यूज, देखो इसलिए लिखा हुआ है यहाँ पे डिस्क्रीट टाइप का करली ब्रैकेट लिखा है, तो वो डिस्क्रीट सेट के आते हैं, मतलब हमारे पास वैल्यूज है, ये तो इंटरवल से, ये भी इंटरवल है, क्लोज इंटरवल है, ओपन इंटरवल है, वहीं बच्चा फंस जाता है, अरे बाप रे, है ना, तो उसको अंतर ही नहीं पता तो वो फंस जाता है वहां पे, समझ रहे हो। तो इस तरीके से तुम्हें बनाना है। जब भी तुम्हें साइन inverse एक्स आए, कॉस inverse एक्स आए, टेन inverse एक्स आए, कॉस inverse एक्स आए, सबसे पहला काम क्या होगा, तुम्हें इंटरसेक्शन निकालना। इंटरसेक्शन के बाद खट से ए भाई निकालते हैं, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है मामला, ठीक है। अब ये सवाल बनाइए, देख cos inverse alpha is equal to zero और इसकी वैल्यू हमें बतानी थी। सबसे पहला काम क्या होगा, सबसे पहला काम, सबसे पहले लिख लो cos inverse alpha one, cos inverse alpha two, cos inverse alpha three, जितनी भी वैल्यूज है उसको जीरो से इक्वेट कर, इक्वेट कर, इक्वेट कर, है ना, सभी को इक्वेट कर। यहाँ पे कॉस inverse अल्फा वन, फिर आएगा कॉस inverse अल्फा टू, जितनी भी वैल्यूज लिखी है। उसके बाद next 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 cos alpha alpha one is equal to zero. अगर ये जीरो है तो कॉस inverse अल्फा क्या आएगा, जीरो। क्यों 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 क्यों? क्योंकि कॉस inverse एक्स के बारे में मेरे को पता है, क्या पता है कि जो कॉस inverse एक्स की वैल्यू आती है वो सिर्फ और सिर्फ वैल्यू आती है जीरो से पाई के बीच में आती है और कोई वैल्यू नहीं आती है। तो मिनिमम वैल्यू कितनी आएगी मेरे भाई? मिनिमम वैल्यू जीरो, यहां पे जीरो लिखा है। तो सभी को एक ही तरीका है सॉल्व करने का कि इसको जीरो जीरो ही बनना पड़ेगा। पता क्यों? क्योंकि अगर तुमने एक को पाई बाई टू रखा तो दूसरे को माइनस पाई बाई टू बनेगा, उसकी औकात नहीं है बनने की। क्यों? क्योंकि जीरो से पाई तक जा सकता है। तो इसलिए सबको क्या बनना पड़ेगा, जीरो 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 जीरो, और कोई तरीका नहीं है सॉल्व करने का इसका। हमेशा ध्यान रखना, ऐसे टाइप के अगर question आते हैं तो हाईएस्ट वाला उठाएगा या तो लोएस्ट वाला उठाएगा, है ना, हाईएस्ट वाला उठाएगा या तो लोएस्ट वाला उठाएगा, तभी जाके सॉल्व होगा। जैसे इस केस में अपन ने लोएस्ट वाली वैल्यू उठाई जीरो जीरो जीरो। ऐसा कभी सवाल आ सकता है जिसमें कि पाई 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 उठाना पड़े। जैसे अभी तेरे को होमवर्क दूंगा तू वो सॉल्व करेगा, है ना, सॉल्व कर इसको, देख देख देख, cos inverse alpha one zero कब आएगा, वन आएगा, ये भी वन आ जाएगा, ये भी वन आ जाएगा, ये भी वन आ जाएगा, तो सब वन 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 आ गए। इनको सबको ऐड करना है, alpha one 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 को एन टाइम्स ऐड करेगा तो कितना आ जाएगा, एन के बराबर। ले आंसर ले, आंसर ले, खत्म करिए, है ना, हो गया ना। तो ऐसे टाइप के भी सवाल आने चाहिए। एक तो वही वाले टाइप के हो गए Domain रेंज वाले इसमें सवाल, sine inverse x cos inverse x, एक तेरे इस टाइप के सवाल हो गए, है ना। तो ये जब करेंगे तो बहुत बेहतरीन, देखो देखने में बहुत ही शातिर लग रहा है, सबसे इजी सवाल है ये। तेरे को बता देता हूँ कैसे करना होगा, उसके बाद तू ऑप्शन तू मैच करेगा, ठीक है। देख क्या लिखा है यहाँ पे, sine inverse x plus sine inverse y plus sine inverse z is equal to three pi by two. औकात कितनी है साइन inverse एक्स की? साइन inverse एक्स की वैल्यू कहां से कहां तक आती है? साइन inverse एक्स की वैल्यू कहां से कहां तक आती है? कहां से कहां तक आती है? इसकी वैल्यू आती है माइनस नाइनटी से लेके माइनस प्लस नाइनटी तक, है ना। तो साइन inverse एक्स की मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ सकती है? नाइनटी। इसकी वैल्यू कितनी आ सकती है? नाइनटी। इसकी वैल्यू कितनी आ सकती है? नाइनटी। टू सेवेंटी हो गया। उस साइड में क्या लिखा है? Two seventy. अगर एक को भी कम किया तो दूसरा बेचारा नहीं कर पाएगा कुछ, क्योंकि अगर तुमने इसको बोला कि पैंतालीस बन जा, दूसरे वाला बोलेगा माफ करिए क्योंकि हम तो माइनस नाइनटी से नाइनटी आते हैं। तो मैंने कहा ना, या तो पूरा मैक्सिमम उठाएगा या तो पूरा लो उठाएगा, बस। जैसे पिछला वाला केस देखा, लो वाला, ये मैक्सिमम वाला, ताकि दोनों टाइप के अपन को सवाल हो जाए। बस हो गया आंसर। देख सब तो बता दिया। आप देख साइन inverse एक्स की वैल्यू कितनी आएगी? पाई बाई टू। क्या आएगा? एक्स मतलब sine theta sine ninety degree कहां पे आता है? वन। सेम वाई वाला क्या आएगा? साइन inverse वाई जो आ जाएगा पाई बाई टू आ गया, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई? वाई की वैल्यू वन। साइन inverse जेड कितना आ गया? पाई बाई टू आ गया, तो जेड की वैल्यू कितनी आ गई? वन। तो एक्स वाई जेड अगर वन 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 आ गया, देख चेक कर, पहला ऑप्शन चेक कर, दूसरा ऑप्शन चेक कर, तीसरा ऑप्शन चेक कर, चौथा ऑप्शन चेक कर, जो भी मैच कर गया मैच कर गया, देख चेक कर, one plus one plus one minus nine divided by three, three minus three zero हो गया, ले हो गया। दूसरा यहाँ पे देखिए भी चेक हो रहा, one plus one plus one minus one minus one zero हो गया। उसके बाद नेक्स्ट ये नहीं आएगा क्योंकि थ्री आ जाएगा, ये नहीं आएगा। दूसरा ये चेक कर, थ्री बाई वन आ गया, नहीं होगा।
खत्म, रॉन्ग। तो ए और बी इसका आंसर है, है ना। बस वो वैल्यू उठा के रख देनी थी। ये, ये 2022 डराने के लिए लिखे, लोग बेचारे डर जाएं, 220 222, अरे बाप रे, है ना। और वैसे साइन inverse देख के वैसे ही डर जाएगा, बट देखो कितना सस्ता सवाल था ये, है ना। तो कभी कभी ऐसे लगते हैं कि बहुत ही डेंजरस है, बट चीजें मामला जो होता है बहुत ही ईजियर होता है। तो अगर इसमें से जो ग्राफ से क्वेश्चंस बन रहे होंगे, खास करके साइन inverse एक्स के हो गए, कॉस inverse एक्स के हो गए, टैन inverse एक्स के हो गए, वैल्यू निकलवाएगा या फिर तुम्हें वो Domain रेंज के सवाल देगा। इसके अलावा इसमें कोई बात नहीं बनती है, इसके अलावा इसमें कोई बात नहीं बनती। जैसे तुम्हें बताइए ये, ये लोएस्ट वाले या तो हाईएस्ट वाले या तो फिर वो Domain रेंज वाले सवाल जो बताया तेरे को, है ना। तो साइन inverse एक्स के देख Domain रेंज, ये सबके तुम्हें ध्यान रखने पड़ेंगे। एक बार चार्ट में बनाओगे, एक बार बनाओगे, दो तीन बार ना दिमाग में बैठ जाएगा। एक बार में नहीं बैठेगा, दूसरी बार में बना ग्राफ बना, जब तक तेरे को ध्यान नहीं हो जाए। लिख टेबल में एक जगह लिख, कॉपी ले और लिख साइन inverse एक्स की Domain रेंज लिख, कॉस inverse एक्स की Domain रेंज लिख। साइन inverse एक्स और कॉस inverse एक्स की Domain सेम आती है, टैन inverse और कॉट एक्स के Domain सेम आती है, सेकंड inverse कॉस inverse की Domain सेम आती है, बस रेंज में बदलाव आता है। तीनों भाई याद कर, तीनों भाई अगर सेम आते हैं वो वाले तीनों भाई, बस थोड़ा सा देख, एक में क्लोज है एक में ओपन है, बस इतना ध्यान रखना ही है, है ना। एक में जीरो एक्सक्लूड होगा, एक में पाई बाई टू हट जाएगा, बस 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 मामला फिट है, है ना। तो ये चीज अगर क्लियर है तो डेफिनेटली काफी कुछ मामला फिट है। तो sine inverse x, cos inverse x, tan inverse x, cot inverse x, ये सारी चीजें हो चुकी हैं। अब इसमें ना बारह टाइप के ग्राफ आते हैं, बारह टाइप के, बारह टाइप के ग्राफ। अरे हाँ, एक टाइप का ग्राफ आएगा अपना sine of sine inverse x वाला। देखिए इसमें ना अपन जो है चार, इसमें जो है अपन बारह टाइप के ग्राफ देखेंगे। तो बारह टाइप के ग्राफ कौन से होंगे? एक आएगा T of T inverse x वाला, इस टाइप का ग्राफ आएगा, T of T inverse x वाला आएगा। T of T inverse x मतलब trigonometric वाले, है ना, T inverse T x type का ग्राफ आएगा, मतलब साइन inverse साइन एक्स आ गया, कॉस inverse कॉस एक्स आ गया, टैन inverse टैन एक्स आ गया, इस टाइप के, है ना। तो इसमें ना बारह टाइप के ग्राफ आएंगे, छह यहां पे आएंगे, छह यहां पे आएंगे, छह यहां पे आएंगे, छह यहां पे आएंगे। इसमें से एक में हमेशा एक्स आएगा, एक में हमेशा एक्स आएगा, एक में, इसमें या तो इसमें। कैसे चेक होगा? जैसे मान लेते हैं sine of sine inverse x है, है ना, इसमें एक में एक्स आने वाला है, एक में एक्स हमेशा एक्स आएगा, और इसमें हमेशा एक्स आएगा, उसमें हमेशा तो नहीं, कुछ वैल्यूज पे ही एक्स आएगा। देख sine of sine inverse x हमेशा एक्स आने वाला है, हमेशा एक्स, है ना। ये हमेशा एक्स नहीं आएगा, पूरे में नहीं आएगा, कुछ वैल्यूज पे जरूर आएगा, है ना। जैसे sine of sine inverse x check करना है कि एक्स हमेशा क्यों आता है। जैसे एक्स की वैल्यू, जैसे यहाँ पे तुम यहाँ पे वैल्यू डाल के देख, कोई भी वैल्यू डाल दी है, one upon root root two डाल दिए, अगर वन अपॉन रूट टू डाल दिए तो कितना आ जाएगा, साइन ऑफ साइन inverse के अंदर वन अपॉन रूट टू, तो साइन ऑफ कितना आ गया, पाई बाई फोर आ गया, और sine of pi by four कितना आता है, वन अपॉन रूट टू हो गया ना। तो ये प्रूफ हो गया, देख ले। बट इसमें नहीं आएगा, अभी इसमें कैसे नहीं आएगा, देख देख क्यों नहीं आएगा, देख क्यों फंस जाता है यहाँ पे मामला। यहाँ पे देख क्या लिखा हुआ है, साइन inverse के अंदर साइन ऑफ एक्स लिखा हुआ है, तो एक्स में कुछ एंगल डालते हैं, यहाँ पे एंगल डालते हैं ना, यहाँ पे एंगल डालते हैं, एंगल डालते हैं, एंगल डालते हैं। अब एंगल तो कुछ भी डाल सकते हैं, एंगल तो कुछ भी डाल सकते हैं ना, एंगल डालते हैं यहाँ पे, तुम्हारा कितना हो गया, यहाँ पे कितना डाल दें अपन, 135 डाल देते हैं, 135 डिग्री डाल देते हैं, 135 डिग्री। जब तो 135 डालेगा तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, साइन ऑफ 135, 135 मतलब कितना निकल के आएगा, साइन inverse रूट टू आ गया, बट वन अपॉन रूट टू की वैल्यू तो 45 ही निकल के आएगी ना भाई, 135 तो ही निकल के आएगी, वो तो 45 ही निकल के आएगी ना। हाँ, माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में डालेगा तो वही निकल के आ जाएगा। जैसे माइनस नाइनटी और नाइनटी इसकी जो Domain होती है साइन inverse वाली जो वैल्यूज अपन डाल सकते हैं, वो माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में अगर डालेगा तो निकल जाएगा। नाइनटी से ऊपर जहां मारा धक्का मार के फेंक देगा, देगा अलग नहीं आ जाएगा। 135 डाल रहे हैं तो 45 आ रहा है। नाइनटी से अगर अलग वैल्यू डाली, क्योंकि उसकी वैल्यू तो वो वही उठा पाएगा ना, वो माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में ही आता है, सीधा नहीं आ सकता है, इसलिए यहाँ पे गड़बड़ हो जाता है, यहाँ पे नहीं होता है। तो इसके जो ग्राफ आएंगे वो y is equal to x के ग्राफ आएंगे, किसके, t of t inverse x के। तो इसलिए हम लोग एक एक करके अब ग्राफ देखते जा रहे हैं। तो जो पहला ग्राफ दिख रहा है तेरे को sine of sine inverse x, पहले अपन वो वाले ग्राफ देखेंगे जिसमें हमेशा x निकलता है, हमेशा, मतलब t of t inverse x जो आता है वो हमेशा x आना चाहिए, हमेशा x आएगा, प्रोवाइडेड उसकी Domain में तो देखनी पड़ेगी ना, हमेशा नहीं, क्योंकि x की वैल्यू भी तो है ना भाई, यहाँ पे हमेशा थोड़ी नहीं, कुछ भी थोड़ी रख सकते हैं, बस यहाँ पे वैल्यू कितनी रख सकते हैं, माइनस वन टू वन। भाई साइन inverse टू थोड़ी नहीं आएगा, साइन inverse थ्री थोड़ी नहीं आएगा, मजाक हो रहा है। तो साइन ऑफ साइन inverse के अंदर सिर्फ वैल्यू से रख सकते हैं माइनस वन टू वन, मतलब माइनस वन और वन के बीच में जो वैल्यू आएगा, जो ग्राफ आएगा वो किसका आएगा, y is equal to x का ग्राफ आएगा। देख ले यहाँ पे, तो ये y is equal to x का ग्राफ आएगा, किस कब, जब ये sine of sine inverse x का ग्राफ आएगा। अब सोच cos of cos inverse x का ग्राफ कैसे आएगा, वो भी x ही निकलेगा, x की वैल्यू कहां से कहां तक, माइनस वन टू वन, मतलब sine of sine inverse x और cos of cos inverse x का जो ग्राफ आता है वो सेम आता है। देख सेम लिखा हुआ है यहाँ पे, क्योंकि x की वैल्यू यहाँ पे भी माइनस वन टू वन आएगी और जो y की वैल्यू बाहर निकल के आएगी वो भी माइनस वन टू वन, क्योंकि y is equal to x का ग्राफ है। पूरा मत बनाना, सिर्फ और सिर्फ माइनस वन और वन के बीच में बनाना। तो ये माइनस वन और वन के बीच में ग्राफ बनाना, पूरा मत बनाना, गड़बड़ा जाएगा। क्यों, समझ रहा है ना, कॉस inverse टू डालेंगे तो धक्के मार के बाहर निकाल देगा, नमस्ते कर देगा, कॉस inverse बोलेगा अरे भाई ऐसा ना हो पाएगा, है ना, तो कॉस inverse एक्स वहां पे धक्के मार देगा। बाकी साइन inverse एक्स में भी सेम धक्का मारेगा। Tan of tan inverse x तो सर ऐसा लग रहा है कि क्योंकि एक्स में तो मैं वहां पे माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी डाल सकता हूं, मतलब पूरा ग्राफ बन रहा होगा क्या, पूरा रियल नंबर बन रहा होगा क्या? बिल्कुल सही सोच रहा है तू, बिल्कुल सही सोच रहा है, हमेशा रियल नंबर आएगा। चलिए कुछ तो धमाकेदार काम किया। देखिए यहाँ पे same real number, sir cot inverse cot x में भी तो सेम आएगा ना फिर। हाँ भाई बिल्कुल सही सोच रहा है, बिल्कुल सही सोच रहा है, क्योंकि यहाँ पे वैल्यू सर ये पूरा रियल नंबर उठाता है और यहाँ पे भी हमेशा रियल नंबर उठाता है, तो इसका ग्राफ पूरा लाइन ऐसे चलेगी, इसकी इसी लाइन वहां पे बंद हो जाती थी माइनस वन टू वन, यहाँ पे भी y is equal to x जाएगा पूरा माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी। देख यहाँ पे ये माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी, ये भी माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी।
यहीं पे प्रेजेंट रहना, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी, ये भी आएगा माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी, क्लियर। अब मेरे को sec of sec inverse x का पता है कि वो x निकलेगा, cosec of cosec inverse x भी x आएगा, बस वहां पे वैल्यू उठा पाएगा वो Domain वाली, माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन यूनियन वन से इन्फिनिटी, बस ग्राफ तो y is equal to x ही आएगा, बट पूरा ग्राफ नहीं आएगा, इतना ग्राफ आएगा। देखिए यहाँ पे है ना, ये लिखा हुआ है cos of cos inverse x का ग्राफ, ये लिखा हुआ है sec of sec inverse x का ग्राफ। तो ये वैल्यू क्या उठाएगा, वो आएगा माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन यूनियन वन से इन्फिनिटी, ये भी वही लिखा वही है, मतलब मॉड एक्स ग्रेटर देन वन का मतलब यही होता है। एक्स की वैल्यू क्या आती है माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन, ये आएगा माइनस इन्फिनिटी से लेके minus one union union one से लेके इन्फिनिटी तक, माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन यूनियन वन से इन्फिनिटी। देख देख ये देख यहाँ पे माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन, माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन यूनियन वन से इन्फिनिटी, देख यहाँ पे भी देख माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन यूनियन वन से इन्फिनिटी, देख है ना सेम, देख माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन यूनियन वन से इन्फिनिटी। यहाँ पे ग्राफ क्यों नहीं आया, क्योंकि होती नहीं है वैल्यू, एक्स की वैल्यू ही नहीं होती तो कहाँ से लाएं, है ना, अपने जेब से तो नहीं लाएंगे, जो हो के अपने पास वही होगा। तो sine inverse sine of sine inverse x का ग्राफ, जितने ग्राफ बनाना ना घर पे चार बार बनाएगा तब जाके दिमाग बैठेगा, तो चार बार बनाना है, पांच बार बनाना है, सभी लोगों को जो देख रहे हैं सभी लोगों को। Sine of sine inverse x का ग्राफ हो गया, cos of cos inverse x का ग्राफ हो गया, tan of tan inverse x का ग्राफ हो गया, cot of cot inverse x का ग्राफ हो गया, secant of secant inverse x का ग्राफ हो गया, cosec of cosec inverse x का ग्राफ हो गया, इन सभी ग्राफ को, है ना, ये पता है कि हमेशा ये एक्स निकलेगा, बस ये कंडीशन है इसमें। Sine inverse sine of sine inverse x में एक्स कब निकलेगा, जब एक्स की value minus one to one होगी। Cos of cos inverse x में एक्स कब निकलेगा, जब एक्स की value minus one to one होगी। और दूसरा क्या बोला, जो tan of tan inverse x है वो भी एक्स निकलेगा प्रोवाइडेड एक्स बिलोंग्स टू क्या आना चाहिए, रियल नंबर आना चाहिए। Cot of cot inverse x भी same x belongs to real number आना चाहिए। Sec of sec inverse x minus infinity से लेके माइनस वन यूनियन वन से infinity, again cosec of cosec inverse x is minus infinity से लेके माइनस वन यूनियन वन से इन्फिनिटी। तो Domain और रेंज सभी की सेम सेम आ रही होगी, वैल्यूज बिल्कुल सेम आ रही है y is equal to x के ग्राफ के अबाउट। बाकी sine inverse x, cos inverse x, tan inverse x, cot inverse x, ये सभी के तो तुम्हें ग्राफ बता दिए। साइन inverse एक्स को मैंने एक बार बता दिया था कि आर साइन एक्स भी बोलते हैं और कॉस inverse एक्स लिखा है तो उसको आर कॉस एक्स भी कहा जाता है, तो ये भी चीजें ध्यान रखनी है, जो जो चीजें बता रहे हैं उनको बिल्कुल ध्यान रखना है, है ना। अब इसी में फिर ग्राफ आ जाते हैं साइन inverse साइन एक्स के, मतलब ये वाले तो छह टाइप के ग्राफ बता दिए, आसान थे है ना, ये तो बहुत आसान लगा हुआ। अब इसी में फिर हमारे पास छह टाइप के ग्राफ आ जाते हैं और साइन inverse साइन एक्स का graph, cos inverse cos x का graph, tan inverse tan x का graph, cot inverse cot x का graph, secant inverse secant x का graph, cosec inverse cosec x का ग्राफ, छह टाइप के और ग्राफ मिलेंगे, छह टाइप के। तो छह टाइप के अपने पास और ग्राफ आ रहे होंगे। सबसे पहली बात आ जाती है, सबसे पहली बात, ये वैल्यू हमेशा x कब निकलेगी, कब निकलेगी, कब निकलेगी, जब ये माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होगा, है ना, और किसी में नहीं निकलेगा। तुम्हें एक एग्जांपल भी बताए थे, 135 डाले तो 45 निकलेगा, 45 डालेगा 45 आएगा, साठ डिग्री डालेगा साठ डिग्री आएगा, साठ डिग्री, यहाँ पे साठ डिग्री पुट कर, साठ डिग्री, साठ डिग्री, देख ले देख ले यहाँ पे साठ डिग्री, तो ये साइन inverse साइन एक्स है, है ना सर, ये साइन inverse साइन एक्स है ना, हाँ भाई, तो एक्स की वैल्यू देख साठ डिग्री डाल के देख ले, साठ डिग्री, साठ डिग्री में कितना आएगा, sine inverse root three two by two आ जाएगा, तो sine inverse root three by two कितना आएगा, साठ डिग्री, तो ये भी तो साठ डिग्री निकल गया ना, सेम आया ना। तो सिर्फ y is equal to x line कब आएगी, ये कब आएगी, कब आएगी, जब ये, जब ये, जब माइनस नाइनटी नाइनटी होगा। तो माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में ग्राफ देखिए ये कैसे बना ग्राफ, इसके बारे में बता रहा हूं, है ना। तो पहले माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में तो ये सीधे सीधे ग्राफ जाएगा, सीधे सीधे, तो माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में सीधे सीधे ग्राफ आने वाला है, सीधे सीधे भाई, देखते जा देखते जा ना, तो यहाँ पे सीधे सीधे ग्राफ दिख रहा होगा, ये माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में। इसके आगे आगे सर ये सब ग्राफ कैसे बन गए, अब ये जो फंक्शन हो जाता है ये एक पीरियोडिक फंक्शन हो जाता है। ओ साइन inverse वाले भी पीरियोडिक हो जाते हैं क्या, साइन inverse एक्स वगैरह नहीं होंगे, साइन inverse साइन एक्स हो जा रहा है, कंपोजिट फंक्शन है, कंपोजिट फंक्शन है। तो एफ ऑफ जी एक्स में अगर जी एक्स पीरियोडिक है तो g final f of g x periodic आ जाता है, साइन एक्स पीरियोडिक है ना, इसीलिए रख के देख ले, चेक करना चेक कर ले, sine inverse of sine two pi plus x निकाल देख, साइन inverse के अंदर sine of two pi plus theta निकाल के देख, तो sine two pi plus theta कितना आएगा, साइन थीटा आएगा कि नहीं, sine two pi plus theta कितना आता है, साइन थ्री सिक्सटी थीटा, देख सेम आ गया ना। तो ये पीरियोडिक फंक्शन होता है क्योंकि इसकी पीरियोडिसिटी कितनी होती है, टू पाई। कोई पूछे sine inverse sine x periodic होता है, हाँ भाई होता है, है ना, वो नहीं होता sine of sine inverse x वाला जो बताया था वो नहीं होगा, sine inverse sine x periodic होगा। अगर ये पीरियोडिक होगा मतलब सेम सेम लाइन आएगी, टू पाई के बाद सेम आएगा, तो इतना ग्राफ बन गया तो यहाँ पे भी ग्राफ बना दे, देख सेम सेम ग्राफ बना, बिल्कुल सेम, जहां जहां टू पाई दिख रहा है वहां वहां पे सेम आएगा, जैसे जो जीरो पे जो आ रहा है वो टू पाई पे आएगा, और जो यहाँ पे आएगा वो सेम आएगा, माइनस टू पाई पे भी सेम आ रहा होगा, तो यहाँ पे भी सेम जा रहा होगा। अच्छा चलिए येलो येलो लाइन तो अपन ने बना ली। अब ये कैसे बना ली है, ये जो ग्राफ होता है ये कंटिन्यूअस ग्राफ होता है, साइन inverse साइन एक्स हो गया, कॉस inverse कॉस एक्स हो गया, साइन एक्स जो होता है ये कंटिन्यूअस फंक्शन होता है, तो अगर कंटिन्यूअस है तो प्रॉपर ग्राफ में ब्रेक नहीं आना चाहिए, तो इसलिए बस ज्वाइन करा दिया गया। ये जो ज्वाइनिंग हो रही है ना किस लिए हो रही है, because of continuous, तो ये कंटिन्यूअस की वजह से यहाँ पे ज्वाइन करा दिया गया। देख ले यहाँ पे देख, यहाँ पे देख, ध्यान यहाँ पे देखना, ये भी देख ग्राफ बना लिया, तो ये सारे वी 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 शेप के बनते हैं, वी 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 वी, पहाड़ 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 पहाड़, तो ये पहाड़ पहाड़ ग्राफ निकलते हैं। मतलब माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में पहले ग्राफ बनाएगा, उसके बाद टू पाई के बाद ग्राफ बनाएगा, ज्वाइन करते जा, क्योंकि कंटिन्यूअस फंक्शन है, डिसकंटिन्यूअस नहीं है। साइन inverse साइन एक्स हो गया, कॉस inverse कॉस एक्स हो गया, कंपोजिट कंटिन्यूअस है। बाकी आगे देखेंगे, पहले दो एक तो समझ लें, तो ये वाला ग्राफ आएगा, पहले माइनस नाइनटी नाइनटी के बीच में एक्स, उसके बाद सेम यहाँ पे रिपीट, यहाँ पे रिपीट, ग्रीन ग्रीन लाइन से ज्वाइन कराते जा, पहाड़ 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 आएगा। आगे अपन देखेंगे डिफरेंशिएबिलिटी वगैरह, है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा ये नॉन डिफरेंशिएबल हो जाएंगे, जहां जहां वी वी बनते जा रहा है ना, V V V V V V, वहां वहां पे इसकी नॉन डिफरेंशिएबिलिटी आ जाती है। आगे देखेंगे फंक्शन कंटिन्यूअस है बट ये नॉन डिफरेंशिएबल होता है। क्या होता है सर डिफरेंशिएबिलिटी नॉन डिफरेंशिएबिलिटी, तब अपन एलसीडी पढ़ेंगे, लिमिट कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी, तो वहां पे बता दिया जाएगा, ठीक है। अब आता है कॉस inverse कॉस एक्स का ग्राफ।
ये हो गया साइन inverse साइन एक्स का ग्राफ, ये आ जाता है कॉस inverse कॉस एक्स का ग्राफ। अब कॉस inverse कॉस एक्स में क्या होगा ना, ये वैल्यू जीरो से लेके पाई तक अब सेम निकलेगा, जीरो से लेके पाई तक। तो जीरो से लेके पाई तक निकालोगे तो एक्स आ जाएगा, है ना, क्योंकि इसकी Principal Value इसलिए एक्स निकलेगा। तो और ये फंक्शन जो आता है ये पीरियोडिक फंक्शन आता है, जैसे साइन inverse साइन एक्स भी पीरियोडिक फंक्शन आता है, वैसे ये भी एक पीरियोडिक फंक्शन होता है। तो ये भी एक हमारे लिए क्या हो जाता है, एक पीरियोडिक सब फंक्शन होता है, पीरियोडिक फंक्शन। तो ये भी एक पीरियोडिक फंक्शन है with a period of two pi, तो ये पीरियोडिक फंक्शन है, कंटिन्यूअस तो है ही। तो ये फंक्शन भी अपना एक कंटिन्यूअस फंक्शन हो जाता है। तो क्या करेगा, पहले ज्वाइन कराएगा, पहले क्या करेंगे, जीरो से लेके पाई तक का ग्राफ बनाएंगे, तो जीरो से लेके पाई तक, तो जो ग्राफ जीरो से लेके पाई तक का बन गया सेम फिर टू पाई के बाद भी रिपीट करेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, पूरा टू पाई के बाद भी ऐसे चलते जाएगा। और जो ग्राफ तेरा यहाँ पे आ रहा है तो वो माइनस टू पाई पे भी आएगा। तो ये सारे सारे जो पिंक पिंक लाइन दिख रही है, ये सारे ग्राफ क्यों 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 है, क्योंकि ये पीरियोडिक फंक्शन है। तो एक बन गया जीरो से लेके पाई तक, तो टू पाई से थ्री पाई पे सेम आएगा, माइनस टू पाई से सेम आएगा, ऐसे पूरा ग्राफ चलता है, पीरियोडिक है ना, तो पूरा ग्राफ चलते रहेगा। अब इसके बाद ज्वाइन क्यों किया गया, ज्वाइन क्यों करा गया, अब देखो समझदारी वाला काम है। ज्वाइन इसलिए किया गया क्योंकि ये मतलब कंटिन्यूअस फंक्शन है, तो ये कंटिन्यूअस की वजह से यहाँ पे इसको ज्वाइन कराया गया है, है ना। और इसमें वी वी शेप बन रहे हैं, तो ये तो चलो नॉन डिफरेंशिएबल functions तो है ही अपने पास, है ना। दूसरा चीज ये कि ऊपर ऊपर इसके पहाड़ आते हैं, जीरो के ऊपर वाले, उसमें निगेटिव भी जाता है, इसमें ना सिर्फ ऊपर ऊपर वैल्यू आती है, जीरो और पाई के बीच में आती है इसके ग्राफ। इसका जो आता है जीरो और पाई के बीच में, नीचे ग्राफ नहीं आता है, तो नीचे ग्राफ नहीं आएगा। तो ये कॉस inverse कॉस एक्स का है। तो कॉस inverse कॉस एक्स में तो ये एक्स निकल जाएगा, है ना। तो कॉस inverse कॉस एक्स में देखो यहाँ पे एक्स लिखा हुआ है, जीरो से लेके पाई के बीच में जाओगे तो ये एक्स निकल जाएगा। बट सर ये माइनस पाई और जीरो के बीच में क्या निकलेगा, माइनस पाई मतलब अगर कोई वैल्यू माइनस नाइनटी और जीरो के बीच में डालेंगे तो क्या आंसर आएगा, फिर ये वाला आएगा, ये समझ रहे हो, ये चीज आ जाएगी। मतलब इसकी लाइन की इक्वेशन क्या आ जाएगी, y is equal to minus x. अगर इसकी लाइन स्लोप वन है तो इसकी स्लोप माइनस वन आ जाएगी बस, तो इसकी क्या आ जाएगा, माइनस एक्स आ जाएगा। ये सर पाई से लेके टू पाई जो लिखा है यहाँ पे टू पाई माइनस एक्स, ये कैसे आया पाई से लेके टू पाई तक? तो देखिए एक बार ध्यान से देख, इसकी इक्वेशन लिखनी है, इसकी इक्वेशन लिखनी है, इस लाइन की मेरे को इक्वेशन लिखनी है, ध्यान से देख, इस लाइन की मेरे को इक्वेशन लिखनी है, इस लाइन की। तो क्या चाहिए होगा, कभी भी लाइन की इक्वेशन निकली है तो स्लोप चाहिए और पॉइंट मिल जाएगा तो मजेदार काम हो जाएगा। तो पॉइंट क्या आएगा, देख ध्यान से देख, पॉइंट क्या है यहाँ पे टू पाई कॉमा जीरो, ये देखिए ये पॉइंट है, ये पॉइंट है। स्लोप क्या है, निगेटिव, स्लोप क्या है, माइनस वन। इक्वेशन आनी चाहिए लिखने, y minus y one m times of x minus x one, खत्म कर दिया, खत्म कर दिया। तो y minus zero is equal to आ जाएगा माइनस वन के साथ into x minus two pi, तो y की वैल्यू आ जाएगी टू पाई माइनस एक्स, ले आंसर। तो y की वैल्यू आ जाएगी two pi minus x. Clarity आसान है, टू पाई माइनस एक्स लिखा हुआ है। ये सर टू पाई से लेके थ्री पाई तक ये कैसे आया, टू पाई से लेके थ्री पाई तक, तो इसकी इक्वेशन लिखनी है मेरे भाई, देख इसकी इक्वेशन लिखनी है, इसकी इक्वेशन पॉइंट है, स्लोप है वन, इस बार स्लोप है वन बस, तो y minus zero is equal to आ जाएगा स्लोप में x minus two पाई, तो यहाँ पे आ जाएगा y is equal to x minus two pi. क्योंकि जो मेरा आंसर निकलना चाहिए कॉस inverse कॉस एक्स का, वो जीरो और पाई के बीच में आना चाहिए, इसीलिए ये सब एडजस्ट किए गए, इसीलिए अपन कर्व को बना रहे हैं, है ना। तो ये वी वी टाइप के तुम्हारे शेप आ रहे हैं। अब जो है इसमें जैसे मान लो कभी कभी पूछता है साइन inverse साइन थ्री क्या होगा, कॉस inverse कॉस थ्री क्या होगा, थ्री रेडियन वाला थ्री, है ना। और उसके बाद कभी कभी पूछेगा साइन inverse साइन टेन कैसे आएगा, वो सारी चीजें देखेंगे, है ना। पहले अपन पूरे पहले ग्राफ्स देख लेते हैं tan inverse tan x, उसके बाद तुम्हें बताएंगे साइन inverse साइन थ्री कोई पूछ लिया, साइन inverse और जो हो गया तुम्हारा कॉस inverse कॉस फाइव कैसे निकालेंगे, cos inverse cos of 270 degree आ गया तो उसको कैसे निकालेंगे, वो सब सही जाएंगे अपन। पहले अपन सारे ग्राफ देख लेते हैं सारे टाइप के। तो tan inverse tan x भी एक पीरियोडिक फंक्शन होता है, तो ये भी हमारे पास एक पीरियोडिक फंक्शन होता है। पीरियड क्या होता है इसका, इसका पाई हो जाता है, पाई। जो फंक्शन इसका पीरियड है वही वाला पीरियड चलेगा। ये वैल्यू कहां से कहां तक एक्स निकालेगा, माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में जो वैल्यू निकाल के आता है ये एक्स निकाल के आता है। कंटिन्यूअस नहीं है, ये डिसकंटिन्यूअस फंक्शन होता है, है ना। तो ये डिसकंटिन्यूटी कहां कहां पे आती है इसकी, इसकी डिसकंटिन्यूटी जो आती है वो जितने भी two n plus one pi by two वाले हैं उन सब पे डिसकंटिन्यूटी आती है, मतलब नाइनटी नाइनटी पे जाके ये डिसकंटिन्यूअस हो जाता है। तो देख y is equal to x का ग्राफ आएगा जब ये माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में आएगा। यहाँ पे गोला भर देना क्योंकि माइनस नाइनटी और नाइनटी पे वैल्यू नहीं आएगी। फंक्शन पीरियोडिक है, ज्वाइन कराते जा। देख इसमें जरूरत भी नहीं है ज्वाइन कराने की, वो मतलब सीधे वो ग्राफ बन के ही आ जा रहा है। जैसे वहां पे तो ज्वाइन कराना था ना येलो कलर का, यहाँ पे ज्वाइन ही नहीं करना आना पड़ रहा है, सेम सेम टाइप का निकल के आ रहा है। देखिए स्काई ब्लू, स्काई ब्लू देख सभी में, सभी में स्काई ब्लू बनते जाएगा, तो स्काई ब्लू ब्लू बनते जाएगा मस्त। देख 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 यहाँ पे देख, है ना, पूरा ऐसे line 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 line. Equation लिखने आनी चाहिए मेरे भाई। अगर पूछा 90 से लेके three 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 seventy two seventy तक इक्वेशन सर कैसे लिखना है इक्वेशन मेरे भाई। देख यहाँ पे स्लोप निकल, स्लोप है वन, पॉइंट चाहिए, पॉइंट ये है, ये पॉइंट, अरे यही वाला पॉइंट उठाना, एक्स वाला, या ऊपर वाला मत उठा लेना, ऊपर वाला मत उठाना, नीचे वाला उठाना, नहीं तो फिर यहाँ पे तकलीफ वाला विषय है। यहाँ पे तो पॉइंट ही नहीं है ना, यहाँ पे पॉइंट पॉइंट निकाल, पॉइंट क्या है पाई कॉमा जीरो, इक्वेशन लिखने आती है, हाँ लिखने आती है, y minus y one m times x minus x one, खत्म कर दिया देख, तो y is equal to x minus pi लिखा है ना। यहाँ पे इक्वेशन लिखनी है, x प्लस पाई कैसे आ गया, इसकी इक्वेशन लिखनी है। स्लोप क्या है वन, पॉइंट क्या है minus pi comma zero, equation लिखने आती है, लिखने आती है, y माइनस वाई वन और वन टाइम्स में आ गया x प्लस पाई के बराबर, ले आ गया y is equal to x plus pi. तो किसी की भी तुम स्लोप यहाँ पे निकाल सकते हो, है ना, जो भी अपने को स्लोप चाहिए अपन उस तरीके से निकाल सकते हैं। तो साइन inverse साइन एक्स के ग्राफ बना के चेक करना, बहुत बार बनाना, पचास बार बनाना, जब तक बैठे नहीं। कॉस inverse कॉस एक्स का भी graph, tan inverse tan x, क्योंकि इसी में बच्चे मेन फंस जाते हैं। और आराम आराम से वीडियो देखोगे तो डेफिनेटली चीजें क्लियर होंगी, कोई बड़ा काम नहीं है, कोई मतलब ऐसे कोई साइंटिस्ट वाला काम नहीं, बहुत ईजी काम है ये, करेक्ट। तो tan inverse tan x के केस में क्या होगा ना कि जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है y is equal to x का ग्राफ आएगा जब ये माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होगा। अगर पाई बाई टू से लेके थ्री पाई बाई टू तक होगा तब इसके इक्वेशन क्या आ जाएगी, y is equal to x minus pi. अगर पाई बाई टू से लेके थ्री पाई बाई टू तक होगा तब इक्वेशन क्या आएगी, y is equal to x plus y. Slope पे डिपेंड करेगा और मेरा जो कोऑर्डिनेट है उस पर, क्योंकि बस हमें इक्वेशन लिखनी होगी y minus y one m times of x minus x one के बराबर। तो यहां से इक्वेशन देख सकते हो, ये मैंने पॉइंट बताया था पाई कॉमा जीरो इसको सेटिस्फाई करेगा, है ना। तो फाइनली क्योंकि आंसर आना चाहिए हमेशा tan inverse tan x का, वो माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू के बीच में, इसलिए वो इक्वेशंस वगैरह आ रही हैं। हम लोग इसके क्वेश्चंस भी देखेंगे आगे चल के। अब देखते हैं कॉट inverse कॉट एक्स के केस में। कॉट inverse कॉट एक्स में क्या हो जाएगा ना, जीरो से लेके पाई तक के बीच में ये हमेशा एक्स निकलेगा। तो कॉट inverse कॉट एक्स के केस में क्या होगा, जब भी जीरो से लेके पाई के बीच में तब ये एक्स निकलेगा। ये भी हमारा एक पीरियोडिक फंक्शन होता है, तो कॉट inverse कॉट एक्स भी एक पीरियोडिक फंक्शन होता है। अगर कोई पूछे इसका पीरियड क्या है तो पीरियड क्या आ जाएगा, पाई के बराबर। तो पीरियोडिक फंक्शन है विद अ पीरियड पाई। अगर कोई पूछे इसमें डिसकंटिन्यूटी है, हाँ इसकी डिसकंटिन्यूटी है कहां कहां पे, एन पाई इंटरवल्स के बाद। तो ये हमारे पास क्या हो जाता है, एक डिसकंटिन्यूअस फंक्शन हो जाता है। कहां कहां पे डिसकंटिन्यूटी होगी, जहां जहां पे एन पाई इंटरवल्स आ रहे होंगे। इसका मतलब जीरो हो गया, पाई हो गया, टू पाई हो गया, थ्री पाई हो गया, फोर पाई हो गया, फाइव पाई हो गया, माइनस पाई हो गया, माइनस टू पाई हो गया, जितने भी हो गए पाई वाले इंटरवल, हर एक में डिसकंटिन्यूटी आएगी। और ये नाइदर इवन नाइदर ऑड की कैटेगरी में आता है, ये तो ऑलरेडी हमने बताया हुआ है नाइदर इवन नाइदर ऑड में ये। अब आते हैं, जैसे मान लो कि कैसे जो है कर्व बनेगा। सबसे पहले तो y is equal to x का ग्राफ बनेगा जब ये जीरो से पाई होगा, तो जीरो से लेके पाई तक में देखो ये जीरो सेम बना हुआ है ग्राफ। फिर ये पीरियोडिक है तो पाई पाई इंटरवल्स में रिपीट होगा, तो पाई पाई इंटरवल्स में, तो यहाँ पे पाई पाई इंटरवल्स में रिपीट हो गया, ये देखो पाई पाई इंटरवल्स में यहाँ पे रिपीट हो गया, ये पाई पाई इंटरवल्स में। अब अगर इसकी इक्वेशन लिखनी है, इस लाइन की हमें इक्वेशन लिखनी है, स्लोप है मेरे पास वन, पॉइंट क्या है पाई कॉमा जीरो, इक्वेशन लिख सकते हैं y minus y one m times of x minus pi के बराबर, तो इक्वेशन आ जाएगी x minus pi. Same यहाँ पे इक्वेशन लिखनी है तो माइनस पाई कॉमा जीरो आ जाएगा, स्लोप क्या आ जाएगी वन, तो x प्लस पाई के बराबर, यहाँ पे आ जाएगा x प्लस टू पाई, इधर आ जाएगा x minus two pi, x minus three pi, x minus four pi, है ना। तो वो क्वाड्रेंट क्वाड्रेंट पे आएगा जीरो से पाई तक। अब इसका ग्राफ देखो ऊपर ऊपर आ रहा है, यही अगर मैं माइनस उसका tan tan inverse tan x का ग्राफ बताऊं तो ऊपर और नीचे दोनों में ग्राफ आ रहा है, है ना, यहां से ग्राफ आ रहा है क्योंकि इसकी जो वैल्यू आएगी वो माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू तक लाई करेगा। उस केस में क्या होगा, वो जीरो से लेके पाई तक लाई करेगा, तो दोनों पे डिपेंड करेगा, ठीक है। अब आता है सेक inverse सेक एक्स, इसके पहले question देख लेते, पहले अपन देख लेते प्रॉपर्टीज। तो अभी तक मैंने तुम्हें जो ग्राफ्स बताया, साइन inverse साइन एक्स का ग्राफ बताया, पहले अपन को क्या करना है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू डाल देना है, फिर टू पाई टू पाई के बाद रिपीट होगा तो खींच देना है, और कंटिन्यूअस है तो ज्वाइन करा देते थे। कॉस inverse कॉस एक्स के केस में क्या था, ऊपर ऊपर इसके ग्राफ आते थे, जो पहाड़ आएंगे वो ऊपर ऊपर की तरफ आएंगे, डिसकंटिन्यूटी इस पे नहीं आती है, इस पे नॉन डिफरेंशिएबिलिटी आती है। टैन inverse टैन एक्स के केस में और कॉट inverse कॉट एक्स के केस में डिसकंटिन्यूटी आती है, बट तब भी अपन को ज्वाइन तो वैसे भी नहीं कराना पड़ रहा है, बस सीधे सीधे लाइनें बनते जा रही है, मतलब माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, फिर पाई बाई टू से लेके थ्री पाई बाई टू, उसके बाद थ्री पाई बाई टू से फाइव पाई बाई टू, फिर अगेन इधर भी, है ना। कॉट inverse कॉट एक्स के केस में भी सेम डिसकंटिन्यूटी तो है, बट हमें ज्वाइन वैसे भी नहीं कराना पड़ रहा है। जीरो से पाई हो गया, फिर उसके बाद पाई से टू पाई हो गया, उसके बाद टू पाई से थ्री पाई हो गया, थ्री पाई से फोर पाई हो गया, फोर पाई से फाइव पाई हो गया, सो ऑन चलते जाएगा इसमें ये। अब इसमें क्या होगा, sec inverse sec x, sec inverse sec x भी एक होता है पीरियोडिक फंक्शन होता है, तो हमारे पास क्या हो जाता है, ये भी एक पीरियोडिक फंक्शन होता है। अब इसका पीरियड क्या आ जाएगा, जो साइन जो जो कॉस वाला आता है वही वाला पीरियड चलेगा, सेम ये जो साइन कॉस और सीकेंट और जो हो गया कॉसेक, इनके जो पीरियड आते हैं टू पाई के बराबर। टेन और कॉट के केस में बस वो पाई आ जाता है, है ना। अब ये जो इसकी वैल्यू जो आएगी, जैसे x कब निकलेगा, सिर्फ पाई बाई टू पे नहीं निकलेगा, बाकी सब वैल्यूज पे आएगा। मतलब सिर्फ, मतलब जैसे मान लो किसमें एक्स निकलेगा, जीरो से लेके पाई, बस इसको माइनस पाई बाई टू कर दिए तो इस पे जो है वैल्यू क्या निकलेगी, एक्स निकलेगी, है ना। तो ये हमारे पास क्या था, इसका Principal Value थे, तो Principal Value में तो एक्स निकलेगा, बाकी में पीरियोडिक है तो तुम बाकी मतलब इसको क्या अलग अलग ज्वाइन कर लेंगे। देखो जीरो से लेके पाई तक में ये लिखा हुआ है। अब यहाँ पे हॉलो बताया, हॉलो इसलिए क्योंकि पाई बाई टू पे वैल्यू नहीं आएगी, तो इसलिए हॉलो है, वहां पे कुछ वैल्यू नहीं है। तो y is equal to x का ग्राफ तो आएगा ही, है ना। कॉस inverse कॉस एक्स की तरह ही ग्राफ आता है, देखो कॉस inverse कॉस एक्स की तरह, बस यहाँ पे हॉलो हॉलो बन जाएंगे। अब क्या है ना कि ये कंटिन्यूअस तो नहीं है, ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है। ये कहाँ कहाँ पे इसकी डिसकंटिन्यूअस है, जहां जहां पे ये पाई बाई टू आएगा। तो सेक एक्स की बात करें, सेक inverse सेक एक्स की, तो कहाँ कहाँ पे इसकी डिसकंटिन्यूटी है। तो अगर मैं डिसकंटिन्यूटी की बात करूं, कहाँ कहाँ पे इसकी डिसकंटिन्यूटी है, x is equal to two n plus one pi by two, है ना, where n belongs to a Z है, pi by two, three pi by two, five pi by two, seven pi by two, minus pi by two, minus three by two, ये सारे चीजें हैं, है ना। अब ये pi by two, pi by two मिल गया, बाकी सब पे तो कंटिन्यूअस होगा ना, सिर्फ उसी उसी पॉइंट पे नहीं होगा। तो हम क्या ज्वाइन तो कराएंगे, बस बाकी जगह क्या करेंगे, हॉलो बनाते जाएंगे। जैसे यहाँ पे देखो पाई बाई टू पे हॉलो बनाए, थ्री पाई बाई टू पे हॉलो बनाए, फिर यहाँ पे हॉलो बनाए, फिर इधर पे हॉलो बनाए, ऐसे सारे पॉइंट्स पे तुम देखो हॉलो बनते जाएगा। ज्वाइन तो कराएंगे, देखो बाकी पॉइंट पे तो कंटिन्यूअस है ना, बस यहाँ यहाँ पे इसकी डिसकंटिन्यूटी आएगी, तो उस पर क्या करेंगे अपन, सीधे सीधे क्या करेंगे, हॉलो बनाते जाएंगे। तो ये हॉलो हॉलो वैसे टाइप के शेप बनते जाएंगे, करेक्ट। तो यहाँ पे एक बार बना सकते हो ये, ये सारे ग्राफ देखो, इसका जो है सिमिलर पैटर्न मिलेगा कॉस inverse कॉस एक्स का, बस वहां पे हॉलो नहीं दिखेंगे, है ना, सेम ग्राफ था। अब अगर cosec cosec inverse cos x का भी ग्राफ देखोगे बिल्कुल सेम दिखेगा, जैसे साइन inverse साइन एक्स का ग्राफ आता है ना, बिल्कुल सेम, बस वहां पे जीरो जीरो पे हॉलो आ जाएगा, सेम ग्राफ दिखेगा, पीरियोडिक वैसे ही, है ना। वो फंक्शन कंटिन्यूअस था, ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस हो जाता है, अदरवाइज बिल्कुल तुम्हें सेम मिलेगा, बिल्कुल कॉपी और पेस्ट ये, है ना। कॉसेक inverse कॉस एक्स का भी तुम देख सकते हो, तो ये कहां कहां पे हॉलो बनेगा, जीरो जीरो पे, जीरो पे, एन पाई पे, n pi n pi n pi, वहां वहां पे ये, क्योंकि माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू तक में पूरा कंप्लीट ये पैकेज एक्स आएगा, क्योंकि देखो ये माइनस पाई बाई टू से लेके जीरो यूनियन जीरो से लेके पाई बाई टू में ये हमेशा एक्स निकलेगा, हमेशा एक्स। जीरो यहाँ पे नहीं ले सकते क्योंकि कॉस जीरो अनडिफाइंड टाइप का हो जाएगा ना, तो इसलिए हम नहीं ले सकते। ये भी फंक्शन जो है पीरियोडिक फंक्शन है, तो अगर इसका कोई पूछे पीरियड क्या है तो टू पाई के बराबर, एक अपना ऑड फंक्शन हो जाएगा, जैसे साइन inverse साइन एक्स भी एक ऑड फंक्शन हो जाता है, टैन inverse टैन एक्स भी एक ऑड फंक्शन हो जाता है, बाकी वाले तो अपने पास ऑड इवन कुछ भी नहीं आ पाते, है ना। तो साइन inverse जो है एक्स, एक्स वाला केस में बताया था, बिल्कुल वैसे ही वाले पैटर्न में। तो देखो यहाँ पे जीरो हो गया, पाई हो गया, टू पाई हो गया, थ्री पाई हो गया, बाकी में तो कंटिन्यूअस है ना, तो इसलिए अपन ने क्या किया, रैंडमली इसको ज्वाइन करा दिया। ग्राफ देख रहे हो कि बिल्कुल सिमिलर दिख रहा होगा साइन inverse साइन एक्स की तरह, बस यहाँ पे बीच में क्या हॉलो हॉलो आ रहा है, अदरवाइज पूरा सिमिलर है, है ना। तो साइन inverse साइन एक्स का भी मैंने ग्राफ बता दिया, कॉस inverse कॉस एक्स का बता दिया, टैन inverse टैन एक्स का। अब इसके कैसे क्वेश्चंस बताएंगे उस टाइप में अपन आ रहे होंगे। तो सबसे पहले थोड़ा सा इजियर लेवल का सवाल कर लेते हैं, थोड़ा सा फील हो जाए कि यार चीजें कर लेंगे अपन से, थोड़ा सा आसान पड़ेगा, है ना। जैसे कि ये वैल्यू दी हुई है, है ना।
क्या है अपना समझ लिया हम लोग बारह टाइप के ग्राफ समझ चुके हैं। साइन inverse साइन एक्स का ग्राफ कैसे होता है या tan inverse साइन एक्स का कैसे ग्राफ आता है, कॉस inverse कॉस एक्स का ग्राफ कैसे आएगा। देखो दस बारह बार तो तुम्हें घर पे प्रैक्टिस करनी पड़ेगी तभी जाके दिमाग में बैठेगा, वरना वो नहीं बैठेगा। जैसे जैसे मैंने बताया था फंक्शन की कंटिन्यूटी चेक करनी है, पीरियोडिसिटी चेक करनी है, बस। जैसे T of T inverse x वाले ग्राफ थे, sine of sine inverse x, वो तो सारे एक्स निकलेंगे, छह टाइप के तो एक्स ही निकलेंगे। T of T inverse x वाले, टी inverse टी एक्स वाले थोड़े से वो खतरनाक हो जाते हैं। खतरनाक कुछ भी नहीं है, देखो देखो है तो आसान। अगर मैं बात करूं साइन inverse साइन एक्स हो गया या tan inverse tan x हो गया या या लास्ट में जो cosec inverse cos x, sine inverse sine x और कॉसेक inverse कॉस एक्स तो सेम ही है, बस वहां पे होलो होलो बनाने जीरो में। और कॉस inverse कॉस एक्स जो हो गया और तुम्हारा इधर पे जो है सेक inverse सेक एक्स, वो तो बिल्कुल सेम ही है, उसमें pi by two pi by two पे होलो बनाना है, ऊपर ऊपर पे पहाड़ आते हैं, ऊपर ऊपर पे। साइन inverse साइन एक्स में नीचे भी पहाड़ है ऊपर भी पहाड़ है, तो ऊपर नीचे दोनों में माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू के बीच में पहाड़ है। बाकी tan inverse साइन एक्स एक पीरियोडिक फंक्शन होता है, तो माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू, बस लाइन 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 ऐसे खींचते जाने हैं, इसमें भी जीरो से लेके पाई तक में। तो कॉट inverse कॉट एक्स में ऊपर पे बाहर आते हैं, इसमें माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू के बीच में आते हैं। बाकी देखेंगे सवाल कैसे आएगा। सबसे पहला सवाल दिख रहा है, थोड़ा मैंने आसान सवाल लगाया ताकि चीजें बन जाए। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है सेक स्क्वायर थीटा, इस टाइप का लिखा है, देखो sec square theta plus cosec square theta. तो क्या करेंगे, देखो sec of tan inverse two तो मेरे को नहीं पता है, नहीं पता ना, तो हम क्या करेंगे इसको टेन में बनाएंगे। तो सेक स्क्वायर थीटा जो होता है वो टेन में भी बन जाता है। कैसे बनता है, सेक स्क्वायर थीटा को टेन में बनाएंगे तो क्या आ जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा क्या आएगा, one plus tan square theta, है ना, ऐसे लिख सकते हैं ना, one plus tan inverse of two का स्क्वायर हो गया, क्योंकि टेन स्क्वायर थीटा को अपन होल स्क्वायर भी लिख सकते हैं। कई लोग सोच रहे हैं कैसे लिख लिए, देखिए टेन स्क्वायर थीटा को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, टेन थीटा का होल स्क्वायर, तो I think इसमें कोई फर्क नहीं आना चाहिए। फिर दूसरा आता है नेक्स्ट, नेक्स्ट अपना ये वाला पार्ट आ जाता है, इसको अगर सॉल्व करेंगे तो कॉसेक स्क्वायर थीटा जो आता है, कॉसेक स्क्वायर थीटा वो आता है one plus cot square theta, तो ये आ जाएगा one plus cot square theta, यहाँ पे आ जाएगा one plus cot inverse of three का होल का स्क्वायर, तो one plus cot of cot inverse three का स्क्वायर, है ना। यहाँ पे आ गया one plus tan square theta, और यहाँ पे आ गया one plus cot square theta. अब आता है tan of tan inverse x, ये लिखा हुआ है tan of tan inverse x, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है cot of cot inverse x, तो tan of tan inverse x जो आता है वो एक्स के बराबर आता है, और cot of cot inverse x तो वो तो हमेशा ही एक्स आएगा ना, तो वो तो उसमें हमेशा ही रियल नंबर में आएगा, तो बस इसको निकाल के रख देना था और गेट the answer. तो वन प्लस टू स्क्वायर और वन प्लस थ्री स्क्वायर को ऐड करना था, फोर प्लस नाइन होता है थर्टीन, थर्टीन प्लस टू आता है पंद्रह के बराबर, और एक जबरदस्त वाला आंसर, है ना। ये थोड़ा सा आसान था क्योंकि पहला मैंने सवाल आसान लगाया ताकि तुम्हें समझ में आ जाए क्या करना है। तो sine of sine inverse x आ गया, cos of cos inverse x आ गया, उसमें तो एक्स आएगा, बस डिपेंड करता है उसकी Domain वाले पार्ट में। तो जैसे उसमें माइनस वन टू वन था, बाकी में फिर रियल नंबर था, फिर माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन, यूनियन वन से इन्फिनिटी वाला केस था, करेक्ट। अब आते हैं कि जैसे मान लो थोड़ा डिफरेंट आ गया, साइन inverse साइन एक्स वाले केस आ गए, ये वाले टाइप के पैटर्न आ गए। तो मैं बता रहा था, तो ये question तो तुम बना लोगे, देखो जेईई मेंस में 2019 में लिखा हुआ था, अभी तुम्हें बताते हैं कैसे इस टाइप के क्वेश्चंस को अटेंड करेंगे। जैसे मान लेते हैं सर अपन को निकालना था साइन inverse साइन टू निकालना था, पहले अपन इसको समझने से पहले अपन एक चीज समझ लेते हैं। जैसे मान लेते हैं हमें निकालना sir sine inverse sine two निकालना है, साइन inverse में साइन टू, साइन टू निकालना है, है ना। थ्री फाइव पहले निकाल लेते हैं, छोटे वाले निकाल लेते हैं, तब थोड़ा सा ईजी पड़ेगा अपन। तो सबसे पहले क्या करेंगे, जब भी ऐसे टाइप के सवाल आएंगे तो पहले अपन को क्या करना पड़ेगा, एक बढ़िया सा ग्राफ बनाना पड़ेगा इसका। नॉर्मल जल्दी जल्दी बनाने की कोशिश करेंगे ग्राफ को, ऐसा ना हो कि बिल्कुल अपन शेडिंग वेडिंग कर रहे हैं बैठ के, वो सब काम नहीं। यहाँ पे लिखेंगे जीरो, इसको ज्वाइन कराएंगे, देखो माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू, फिर इसका ग्राफ देखो, ये ऐसे तस्वीर बन जाती है, ये तस्वीर बन जानी चाहिए दिमाग में, ये तस्वीर पूरी रेडी हो जानी चाहिए, तस्वीर पूरी रेडी हो गई। अब इसके बाद देखना है टू कहां पे आएगा, टू, क्योंकि देखो ये वैल्यू आती है पाई बाई टू आती है, है ना, ये वैल्यू आती है पाई आती है, ये वैल्यू क्या आती है जीरो आती है, है ना। अब हमें देखना है टू कहां पे आता है, रेडियन में, रेडियन में। तो अगर पाई की वैल्यू देखोगे तो कितनी आती है, थ्री पॉइंट वन फोर आती है, पाई बाई टू कितना आता है, वन पॉइंट फाइव सेवन आता है। तो टू कहां पे आएगा, टू, ये टू रेडियन में होता है, ये डिग्री में नहीं है, टू is in radian, ये रेडियन में, डिग्री में नहीं है। डिग्री मतलब पाई बाई थ्री वगैरह होते हैं ना, तब वहां पे डिग्री कहते हैं। तो इसको क्या होगा, या तो तुम रेडियन में बनाओ ही नहीं, और इसको कन्वर्ट मत करना, रेडियन में रहने देना, हम रेडियन में आंसर निकाल देंगे। तो ये जो वैल्यू आ रही है तुम देखो ये किस पे लाई कर रहा है, पहले अपन को देखना होगा कहां लाई कर रहा है, किस जगह पे ये टू आएगा। तो टू यहां पे कहीं पे आएगा, यहां पे कहीं आएगा ना, वन पॉइंट फाइव सेवन और थ्री पॉइंट वन फोर के बीच में आएगा, मतलब हमारा इस लाइन पे लाई कर रहा है। देखो ये लाइन पे, ये लाइन में देखो, इस वाली लाइन पे लाई कर रहा है, वो लाइन देखनी पड़ेगी किस पे लाई कर रहा है। अगर इनके बीच में होता, जैसे मान लो माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में होता, जैसे अभी मान लो पूछा होता sine inverse of sine one पूछा होता, वन वन, तो sine inverse of sine one पूछता तब तो फिर यहीं पे लाई करता, इसी में, इसी लाइन पे लाई करता, तो इसी लाइन पे लाई करता तो ये एक्स ही आ जाता, क्योंकि ये तो y is equal to x की लाइन है ना, तो सीधे आंसर बोलते वन आ जाता। बट इसमें तुम वन नहीं बोल पाओगे, है ना। इसमें क्यों वन नहीं वन बोल पाओगे, क्योंकि ये इधर चलेगा ना, ये y is equal to x वाली लाइन में नहीं है, वो इस वाली लाइन में, इस वाली लाइन में, समझ रहे हो मेरी बात को, इस वाली लाइन में। इसकी इक्वेशन लिखनी है तो कैसे निकालोगे, पॉइंट चाहिए, स्लोप चाहिए, इधर चल रही है तो स्लोप इधर क्या आती है, निगेटिव आती है, तो भाई साहब की स्लोप है माइनस वन, पॉइंट चाहिए मेरे को, पॉइंट पॉइंट, तो मेरे को चाहिए पॉइंट, तो ये पॉइंट चाहिए पॉइंट, तो पॉइंट क्या है यहाँ पे, पाई कॉमा जीरो है। इक्वेशन लिखना है जबरदस्त वाली, इक्वेशन लिखेंगे y minus y one m times of x minus x one, खत्म, बहुत बढ़िया। Y minus y one m times of x minus x one, तो y is equal to यहां पे आ जाएगा पाई माइनस एक्स आ जाएगा। तो मतलब जो अगर कोई पूछे इसका आंसर क्या आने वाला है, इसका आंसर, तो तुम बोलोगे पाई माइनस टू आ जाएगा। क्या हर बार हमें सर ऐसे ही करना पड़ेगा? हाँ, इसका यही मेथड है, हमेशा ग्राफ बनाना है खट से। अब देख दो और करवाते देखो, जैसे मान लो पूछा साइन inverse ऑफ, तुम सोचना इसके बारे में, sine inverse of sine of four, four पूछा तो सबसे पहले देखना पड़ेगा फोर कहां पे आएगा, फोर, तो फोर देखो, फोर थ्री पॉइंट वन फोर है।
यहाँ पे देखो 3.14 के यहीं पे 4 पे आएगा, क्योंकि यहाँ पे तो 3 पाई बाई टू होगा। 3 पाई बाई टू कितना आएगा, 3 into three point one four by two, मतलब ये साढ़े चार करीब आएगा। तो 3.14 मतलब इसी लाइन में आ रहा है जो हमने निकाल के रखी है ना इक्वेशन, ये वाली y is equal to pi minus x वाली, उसी में आ जाएगा आंसर। मतलब इसका मतलब आ जाएगा पाई माइनस फोर। देखो पाई माइनस फोर की वैल्यू निकालोगे ना तो ये हमेशा माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में ही आएगा, क्योंकि जो फाइनल आंसर आना चाहिए वो हमेशा माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में, ये भी फाइनल आंसर जो आना चाहिए माइनस नाइनटी और नाइनटी में। समझ गए मेरी चीज को? तो अगर cos inverse of cos x पूछता है, cos inverse of cos two पूछता है, cos inverse of cos five पूछता है, cos inverse of cos six पूछता है, तो वो भी एक बार तुम्हें बता देते हैं फिर, क्योंकि तुम ये वाली प्रॉब्लम बनाने वाले हो, जो पीवाईक्यू है वो तुम अपने एंड से बनाओगे टेन वाला। तो जैसे मान लेते हैं cos inverse of cos three पूछा, ये सब मैं निकाल के दिखा रहा हूँ। देखो cos inverse of cos three पूछा तो क्या आएगा? अगर मान लो पूछता है कि cos inverse of cos of five बता दीजिए क्या आएगा, या फिर हमसे पूछता है कि cos inverse of cos of six क्या आएगा। ये तीनों चीजें मैं बना के दिखा रहा हूं ताकि तुम जो क्वेश्चंस बनाओ, जेई वाली जो प्रॉब्लम थी वो तुम अपने एंड से बनाओगे। तो cos inverse of cos three क्या आएगा? सबसे पहले काम क्या करोगे, इसका ग्राफ बनाओगे। हमेशा ध्यान रखना इसका ऊपर में ही ग्राफ आता है। कैसे ऊपर में? ऊपर में ऐसे वी वी टाइप का बनते जाता है, बस ये ग्राफ है, उसमें ऊपर नीचे बनता है, इसमें ऊपर नीचे हर जगह बनता है, मतलब ऊपर ऊपर बनेगा, बस ऐसे ऐसे करके इसके ग्राफ बनते जाएंगे। ठीक है, अब ये तुम्हें पता होगा कि यहाँ पे जीरो आता है, यहाँ पे पाई आता है, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे टू पाई आता है, यहाँ पे तुम्हारा थ्री पाई हो गया, यहाँ पे तुम्हारा फोर पाई हो गया। बस बहुत है, इतने में हमारा काम हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, हम लोग वैल्यू निकालेंगे कौन सी थ्री लिखा है, थ्री कहाँ पे आएगी, पाई से कम होती है तो यहाँ पे कहीं थ्री आएगा, यहाँ पे कम आएगा तो इसी इस लाइन की इक्वेशन लिखनी है, इसकी तो y is equal to x वाली लाइन है, तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। अब हमें फाइव निकालना है, फाइव तो फाइव हमें देखना होगा, तो फाइव मतलब कितना आ जाएगा, जैसे पाई की वैल्यू यहाँ पे तुम्हें दिख रही होगी थ्री पॉइंट वन फोर है, ये वैल्यू कितनी है सिक्स पॉइंट टू एट है, तो यहाँ पे कहीं पे फाइव आएगा, आएगा ना, यहाँ पे कहीं पे फाइव आएगा। तो मेरे को ना इस लाइन की इक्वेशन लिखनी होगी, किस लाइन की, इस लाइन की इक्वेशन, इस लाइन की इक्वेशन, इस लाइन की इक्वेशन। तो इस लाइन की इक्वेशन लिखनी है तो स्लोप क्या है, माइनस वन, इधर जाएगी तो स्लोप माइनस वन, इधर जाएगी तो स्लोप वन है, तो यहाँ पे स्लोप कितनी आएगी, माइनस वन आएगी, आएगी स्लोप, तो स्लोप आएगी माइनस वन। और मेरे को पॉइंट चाहिए तो पॉइंट तो यही वाला है, पॉइंट क्या आ जाएगा, टू पाई कॉमा जीरो आ जाएगा। तो ये two pi comma zero equation लिख लेते हैं जबरदस्त तरीके से, तो y minus y one is equal to आ जाएगा minus one times of x minus two pi आ गया। इसका मतलब कितना आ गया, टू पाई माइनस एक्स आ गया, तो क्या आ जाएगा, टू पाई माइनस एक्स मतलब कितना आ जाएगा, टू पाई माइनस फाइव आ जाएगा। तो अगर इसके कोई पूछे क्या आंसर आ रहा है तो ये टू पाई माइनस एक्स है। अगर मेरे से कोई पूछता है cos inverse of cos of six बता दीजिए, तो सिक्स भी इसी में लाइन पे अलाई करेगा, इसी लाइन पे आ रहा ना, इसी लाइन पे आ रहा है। अगर सेवन पूछेगा तब उस लाइन में चले जाएगा, सिक्स पूछ रहे तो इसी लाइन में आएगा, तो आंसर कितना आ जाएगा, टू पाई माइनस सिक्स आ जाएगा, सेम बिल्कुल। बस तुम्हें क्या करना है, ग्राफ बनाना है, स्लोप की इक्वेशन लिखनी है, देख लेना है कहाँ पे रेडियन लाई कर रहा है। तो इस वाले question को सेम जो है इसी टाइप का प्रॉब्लम है, ये तुम्हें होमवर्क में डाल देना। देखो इसमें निकालना था y माइनस एक्स निकालना था, sine inverse of sine tan है, cos inverse of cos tan है, बनाना तो ये होगा। देखो अब मैंने पैटर्न बताया, देखिए अब लिखा है, ये थोड़ा आसान है, देखिए cos inverse of cos of seven pi by six, है ना। तो सेवन पाई बाई सिक्स तो पहले ये पता है जीरो से लेके पाई तक होता है और पाई निकल जाता, सिर्फ जीरो से लेके पाई तक है ग्राफ का, जैसे जीरो से लेके पाई तक, तो इसके ऊपर में ग्राफ आता है, ऐसे करके ग्राफ आता है, है ना। तो ये सेवन पाई बाई सिक्स जो लिखा हुआ है, सेवन पाई बाई सिक्स, तो वो पाई से बड़ा है, पाई से बड़ा है मतलब यहाँ पे टू पाई होता है, यहाँ पे पाई होता है, तो ये सेवन पाई बाई सिक्स यहाँ पे कहीं पे लाई करेगा, इसमें कहीं पे आएगा। हमें इसकी इक्वेशन लिखनी होगी, इसकी इक्वेशन क्या आएगी, स्लोप है माइनस वन, ये देखो स्लोप है इसकी माइनस वन, तो इसकी स्लोप है माइनस वन। और अगर कोई पूछे पॉइंट क्या है, तो पॉइंट है टू पाई कॉमा जीरो। कैसे, ये पॉइंट है ये ग्रीन वाला, तो ये आ जाएगा two pi comma zero. Equation लिखनी होगी, कैसे इक्वेशन लिखोगे, y minus y one m times of x minus x one. इसका मतलब सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, y is equal to आ जाएगा टू पाई माइनस एक्स आ जाएगा। X कितना है तुम्हारे पास, सेवन पाई बाई सिक्स, तो आंसर कितना आ जाएगा, two pi minus seven pi by six आ जाएगा, ट्वेल्व माइनस पाई तो ये आ जाएगा फाइव पाई बाई सिक्स। ये आंसर है मेरा, ठीक है। जो भी आंसर देखो, अगर तुम्हें चेक करना है तो कॉस वाले केस में हमेशा जीरो और पाई के बीच में आंसर आना चाहिए, तो जीरो और पाई के बीच में ही आंसर आना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं आ सकता, उससे कम नहीं आ सकता, ठीक है। टेन वाला है तो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, साइन वाला है तो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, कॉट वाला है तो जीरो से लेके पाई ओपन इंटरवल में, और सेक वाले की बात करें तो जीरो से लेके पाई, सिर्फ पाई बाई टू वहां पे एक्सक्लूड होता है। कॉसेक की बात करें तो माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू, सिर्फ जीरो वहां पे एक्सक्लूड हो जाएगा, करेक्ट। तो इतना पार्ट मैंने बताया था, एक बार ग्राफिकली तुम देख लेना। अब इसमें ना फिर वही वाले पॉइंट आ जाते हैं जो ऑलरेडी मैंने तुम्हें कुछ प्रॉपर्टीज बताई थी, जैसे साइन inverse और माइनस एक्स क्या आता है, तो ये माइनस साइन inverse एक्स आता है। ये चीजें ऑलरेडी मैं बताते भी जा रहा था, क्योंकि ये ऑड फंक्शन हो जाता है हमारे लिए। क्या हो जाएगा, ये एक ऑड फंक्शन हो जाएगा, ऑड फंक्शन। और ये कब ट्रू आएगा, जब ये माइनस वन टू वन होगा, क्योंकि ये तभी ट्रू आ सकता है जब ये माइनस वन टू वन होगा। अब अगर हम बात करें कॉस inverse, ये तीनों ना सेम कैटेगरी के हैं, ये ये तीनों फर्स्ट सेकंड और थर्ड, इनको सेम कैटेगरी में डाला गया है, क्योंकि ये तीनों के तीनों जो है ये ऑड फंक्शन है, ये तीनों के तीनों। तो यहाँ पे आएंगे, ये तीनों के तीनों जो है स्टार्टिंग के जो दिख रहे हैं ऑड फंक्शन है। जो नीचे वाले हैं तीन दिख रहे हैं, ये तीनों नाइदर इवन नाइदर ऑड की कैटेगरी में है, ये तीनों। तो ये तीनों जो आएंगे ये neither even neither even nor odd वाली कैटेगरी में है, तो नाइदर इवन नॉर ऑड वाली कैटेगरी में है ये, ठीक है। जैसे f x is equal to f of minus x भी नहीं आ रहा ना f x is equal to minus f of minus x आ रहा। तो अगर मैं साइन inverse ऑफ माइनस एक्स की बात करूं तो कितना आएगा, माइनस साइन inverse एक्स आएगा। एक्स की वैल्यूज क्या आनी चाहिए, माइनस वन और वन के बीच में आनी चाहिए। एक्स की वैल्यू क्या आनी चाहिए, माइनस वन और वन, क्योंकि यही उठा पाएगा यहाँ पे वैल्यू। अगर कॉसेक inverse एक्स की बात करें तो क्या आएगा, माइनस इन्फिनिटी से लेकर माइनस वन यूनियन वन से इन्फिनिटी, इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है, दोनों सेम ही चीज है, ऐसा नहीं कि कुछ अंतर है, दोनों में सेम है ये। तो ये माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन यूनियन वन से लेके इन्फिनिटी तक। इसके बाद टैन inverse और minus x, minus tan inverse x होता है जब एक्स की वैल्यू रियल नंबर आती है।
कॉट वाले में तो तुम देख ही सकते हो, सब में देखो पाई माइनस करके लिखा है, देखो इसमें भी पाई माइनस, इसमें भी पाई माइनस, इसमें भी पाई माइनस। वैल्यूज क्या आ रही है देखो, एक्स बिलोंग्स टू आर हो गया, ये माइनस वन टू वन आएगा, ये माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन, यूनियन वन से इन्फिनिटी, है ना। तो ये सब Domain रेंज तो ऑलरेडी लिख पाई गई है, तो ये पाई माइनस में आता है, यहाँ पे माइनस वाली कैटेगरी में चले जाता है, करेक्ट। अब हमारे पास कुछ और भी प्रॉपर्टीज आती हैं, प्रॉपर्टीज अपन को देखनी है, जैसे वो वाली प्रॉपर्टी देख ली, ये वाली प्रॉपर्टी देख ली, अब इसमें और भी प्रॉपर्टी आती है, जैसे तुमने ये देखा, क्या बोलते हैं, sine inverse x plus cos inverse x, ये हमेशा पाई बाई टू आएगा, प्रोवाइडेड एक्स की वैल्यू जो है वो माइनस वन टू वन लाई करनी चाहिए। तो जो एक्स की वैल्यू जो आनी चाहिए वो माइनस वन टू वन आनी चाहिए, या फिर ऐसे भी लिख सकते हो mod x less than one, ये और ये एक ही चीज होती है, ऐसा नहीं कुछ अंतर है, सेम है। Tan inverse x plus cot inverse x pi by two आता है हमेशा अगर एक्स की वैल्यू रियल नंबर है, क्योंकि यहाँ पे तो अपन रियल नंबर डाल सकते हैं, तो यहाँ पे अपन रियल नंबर पुट कर सकते हैं। Sec inverse x plus cosec inverse x भी क्या आएगा, पाई बाई टू आएगा अगर mod x greater than equal to one है। या फिर हम x belongs to क्या कह सकते हैं कि माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन है, यूनियन वन से लेके इन्फिनिटी है, है ना। तो ये भी कह सकते हो, या तो फिर ये दोनों चीजें सेम है, ये ऐसे लिख दिए चाहे ऐसे लिख दिए, उसमें कोई अंतर नहीं होता, ठीक है, क्योंकि ये जो डिनोट करता है वो x ग्रेटर देन वन है और x less than minus one है ये, है ना। ये जो डिनोट करता है वो ये चीज डिनोट करता है, स्क्वायर करके इनइक्वलिटी भी सॉल्व कर सकते हो, क्लियर। तो I think ये वाला पार्ट था जो कि तुम्हें बता दिया, ये प्रॉपर्टी हो गई, वो वाली प्रॉपर्टी हो गई साइन inverse माइनस एक्स वाली, या कॉस inverse माइनस एक्स वाली, या टैन inverse माइनस एक्स वाली, कॉसेक inverse माइनस वाई। तो मैंने तुम्हें बता दिया कि कौन से ऑड वाले कैटेगरी में जाएगा, कौन सा नाइदर इवन नाइदर ऑड की कैटेगरी में जाने वाला है, है ना। अब इससे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स कर लेते हैं तो थोड़ा सा और बेटर वे में अपना क्लियर होगा। कुछ मेंस के भी अपन पीवाईक्यूज करेंगे। अब देखो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है two cos inverse one by five plus sine inverse of one by five. सबसे पहला काम क्या होगा, सबसे पहला काम देखिए cos inverse x plus sine inverse x देख के अंदर से फील होना चाहिए कि पाई बाई टू रखेंगे। तो यहाँ पे देखो इसको टू को अपन तोड़ सकते हैं कि नहीं, देखो देखो प्रॉब्लम को देखो कैसे कर रहे हैं अपन ये, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, देखो cos inverse one by five, एक जो है cos inverse one by five plus sine inverse one by five pi by two बन जाएगा, एक जो है एक मिला के वो, वो हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या है, cos pi by two plus theta लिखा हुआ है, देखो यहाँ पे आ चुका है cos of cos inverse one by five आ चुका है। तो ये क्या आ रहा है, कॉस के अंदर pi by two plus theta type का लिखा है, देखो ध्यान से देखो ये pi by two plus theta लिखा हुआ है, और cos pi by two plus theta कितना होता है, cos pi by two plus theta तो माइनस साइन होता है, तो यहाँ पे क्या लिखोगे, माइनस साइन के साथ यहाँ पे आ जाएगा कॉस inverse वन by five. अच्छा देखिए हमें sine of sine inverse x के बारे में पता है एक्स होता है, बट यहाँ पे तो सर कॉस लिखा है, कैसे बनाएंगे? तो हमारा पहला टारगेट होगा इसको कॉस वाली चीज को साइन में बनाना, तो वो भी मैं यहीं पे बता देता हूं। वैसे हम अभी बताएंगे कन्वर्जन में। अगर मेरे को जैसे ये कॉस वाला है इसको मेरे को अगर साइन में बनाना है, साइन में, तो क्या करोगे, पीबीएस ट्रायंगल होता है, परपेंडिकुलर बेस हाइपोटेनस वाला। ये जो चीज है ये बेस अपॉन हाइपोटेनस है, तो यहां पे रखना वन, यहां पे रखना फाइव।
है ना। ये बेस अपॉन हाइपोटेनस है क्योंकि कॉस थीटा है ना, तो बेस अपॉन हाइपोटेनस होता है। अगर ये निकालना है तो पीबीएस से क्या आ जाएगा, ये पी आ जाएगा, पी कितना आ जाएगा, टू रूट सिक्स आ जाएगा, under root twenty five minus one तो टू रूट सिक्स होता है। अब उठा के यहाँ पे पटक दो, देखो ये साइन में बन जाएगा, कोई चीज कॉस में तो साइन में बन जाएगी, साइन inverse के अंदर आ जाएगा two root six by five आ जाएगा। अब देखो ये कैंसिल हो जाएगा, sine of sine inverse x, तो ये एक्स के बराबर आता है, अभी कॉस में नहीं आता है ना। तो इस चीज को अगर लिखोगे तो कितना आ जाएगा, माइनस साइन के साथ ये वैल्यू आ जाएगी two root six by five, और फाइनली आंसर आ जाएगा बी के बराबर। देख रहे हो आसान है, देखिए पता होना चाहिए तो बहुत आसान है। प्रॉपर्टीज का गेम है, cos inverse x plus sine inverse x pi by two, और pi by two plus theta लग गया, डेफिनेटली देख रहे होगे काफी एक आसान पार्ट है, है ना। अब ये सवाल को तुम ट्राई करना, आसान है, ये इजी सवाल है ना। इजी सवाल को अपन एक होमवर्क में ले लेते हैं, काफी आसान है। देखिए यहाँ पे साइन inverse और minus root three by two है, तो इसमें माइनस को कॉमन लेना, तो साइन inverse माइनस एक्स दिख रहा है तो माइनस साइन inverse एक्स लगा सकते हैं। तो sine inverse root three by two तुम्हें पता होगा, नहीं पता तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ क्योंकि यूज होगा यहाँ पे। तो sine inverse of root three by two जो होता है वो होता है पाई बाई थ्री, इसका यूज होगा इसलिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। फिर pi by two plus pi by three बन जाएगा sine five pi by six. अब देखना फिर आंसर देखो बहुत ही आसान, ऑलरेडी मैंने वर्बली तुम्हें सॉल्व करके बता दिया। ये जेईई मेंस में 2023 में आया था, 24 जो है जनवरी में भी दिख रहा है, लेटेस्ट में दिख रहा है, इसको सॉल्व करना था। यहाँ पे वैल्यू बतानी थी, देखो लिखा था tan inverse के अंदर one plus root three upon three plus root three. देखो तो क्या करो यहाँ पे रूट थ्री को बाहर निकालो। देखो कॉमन निकालना था, कॉमन निकालने वाला सवाल था, इतना सस्ता सवाल तुम्हें कभी मिलेगा बताओ। तो यहाँ पे सिर्फ कॉमन निकालना था, तो कॉमन निकालोगे तो कितना आ जाएगा रूट थ्री, फिर यहाँ पे कितना आ जाएगा वन प्लस रूट थ्री। अब देखो यहाँ पे one plus root three, one plus root three यहाँ पे कैंसिल हो रहा है, देखो अच्छे से, तो ये one plus root three, one plus root three cancel हो गया। इसका मतलब कितना आ गया tan inverse के अंदर कितना आ गया वन अपॉन रूट थ्री आ गया। फिर इसके बाद इसको भी सॉल्व करो, तो यहाँ पे क्या होगा ना कि ए सॉरी यहाँ पे फोर यहाँ पे कॉमन आ रहा है, थ्री यहाँ से कॉमन आ रहा है, निकालो। तो अगर जब तुम निकालोगे तो सेकंड inverse के अंदर अंडर रूट ऑफ यहाँ पे आ चुका है फोर यहाँ से कॉमन, थ्री यहाँ से कॉमन, फिर ये कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे ऊपर भी बच रहा है टू प्लस रूट थ्री, नीचे भी बच रहा है टू प्लस रूट थ्री, तो सेकंड inverse के अंदर आ चुका है टू बाई रूट थ्री के बराबर, है ना। अब बस अब वैल्यूज निकालनी थी बस, तो tan inverse of one by root three कितना आ जाएगा पाई बाई सिक्स के बराबर, और ये कितना आ जाएगा सेकंड inverse के अंदर कितना आ जाएगा टू बाई रूट थ्री। अब टू बाई रूट थ्री की क्या वैल्यू आएगी, जहां पे cos inverse root three by two बन रहा होगा, तो इसका मतलब कितना आ जाएगा पाई बाई सिक्स, तो दोनों को ऐड कर देते आंसर आ जाता। तो thirty degree plus thirty degree को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा सिक्सटी डिग्री, तो answer will be a C, that is pi by three. ऐसे टाइप के भी सवाल अभी रिसेंट में क्रैक किए गए हैं, बस बेसिक आइडिया बस कॉमन निकालने वाला पार्ट था, है ना। ऐसे भी सवाल आते हैं ये, तो कुछ कुछ ऐसे देखो कितने आसान सवाल हो जाते हैं जो कि हमें छोड़ना ही नहीं चाहिए, छोड़ना ही नहीं चाहिए, कुछ छोड़ दिए तो देखो गड़बड़ हो जाएगा। देखिए सेम आया देखो सवाल, जैसे हमने तुम्हें बताया था साइन inverse साइन थीटा वाला, कॉस inverse कॉस थीटा और tan inverse tan theta. तो मैं तुम्हें करके दिखाता हूँ, ये पी वाई क्यू है, तुम अपने एंड से भी बनाते रहना। देखो जैसे ये लिखा हुआ है sine inverse of sine x, x कब होता है जब माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में होगा। ये एक्स कब होगा जब जीरो से पाई में होगा। ये कब होगा माइनस नाइनटी से नाइनटी। तो कोई भी अभी बना हुआ है नहीं, मतलब डायरेक्ट कोई बना नहीं हुआ है, तो सबको ग्राफिकली हमें देखना होगा। तो साइन inverse साइन एक्स का ग्राफ देखो, माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में ये आता है, ये ग्राफ जाता है और ये ग्राफ जाता है, बस इतने में मेरा काम हो जाएगा, ठीक है। अब क्या देखना है कि ये कहाँ पे लाई करेगा, टू पाई बाई थ्री। तो टू पाई बाई थ्री, जैसे यहाँ पे तो पाई आता है, तो टू पाई बाई थ्री यहाँ पे कहीं पे आएगा, टू पाई बाई थ्री। तो मेरे को ना इसकी इक्वेशन चाहिए होगी, स्लोप क्या है माइनस वन, तो स्लोप है माइनस वन, इक्वेशन चाहिए होगी y minus zero minus one times of x minus pi. तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाई माइनस एक्स आ जाएगा, तो pi minus two pi by three मिला के कितना आ जाएगा, पाई बाई थ्री आ जाएगा। बहुत सही, तो इसकी वैल्यू सर आ रही है पाई बाई थ्री के बराबर। और आंसर चेक करने के बाद देखो पता भी चल जाएगा सही कर रहा हूं कि गलत कर रहा हूं, क्योंकि आंसर जो आना चाहिए वो माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में आना चाहिए। इसको चेक करो, इसमें तुम्हें ऊपर ऊपर पहाड़ मिलेंगे, ऊपर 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 ऊपर, कॉस inverse कॉस एक्स के केस में ऊपर ऊपर। तो सेवन पाई बाई सिक्स किस कैटेगरी में जाएगा, इसकी कैटेगरी में आएगा। इक्वेशन लिखनी है, पॉइंट क्या है टू पाई कॉमा जीरो है, इक्वेशन लिखोगे y minus y one m times of x minus two pi. Equation लिख लिया तो टू पाई माइनस एक्स आएगा, मतलब कितना आएगा two pi minus seven pi by six, मतलब फाइनली निकल के कितना आ जाएगा फाइव पाई बाई सिक्स आ गया। तो इसकी भी वैल्यू मिल गई फाइव पाई बाई सिक्स, तो पाई बाई थ्री मिल गया, फाइव पाई बाई सिक्स मिल गया। अब tan inverse tan x का ग्राफ बनाना है, तो tan inverse tan x के केस में माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में ये ग्राफ आएगा, फिर उसके बाद नाइनटी और टू सेवेंटी में ये ग्राफ आएगा। इसकी इक्वेशन लिखनी होगी क्योंकि इसी में लाई करेगा नाइनटी और टू सेवेंटी के बीच में, नाइनटी से बड़ा है ना, थ्री पाई बाई फोर है, तो जब तुम्हें इसकी इक्वेशन निकालनी है तो स्लोप क्या है वन, तो स्लोप है वन, पॉइंट क्या है पाई कॉमा जीरो है, इक्वेशन लिखेंगे तो y minus y one m times of x minus pi, मतलब ये x minus पाई लगाना है तो आंसर आ जाएगा three pi by four minus pi, तो इसका मतलब आ जाएगा माइनस पाई बाई फोर आ जाएगा। बस अब सभी तीनों को ऐड कर लो, मतलब पाई बाई थ्री, फिर उसके बाद हो गया फाइव पाई बाई सिक्स हो गया माइनस पाई बाई फोर, तो इसको ऐड बस करना था और डेफिनेटली तुम्हारे पास आंसर आ जाता। मैं एक बार ऐड करके दिखा देता हूँ, पाई बाई थ्री प्लस यहाँ पे आ चुका है five pi by six minus आ चुका है पाई बाई फोर के बराबर। I think add कर लिए बस, अब I think अब तो आसान है, यहाँ पे सिक्स का एलसीएम में लोगे तो ये आ जाएगा सेवन पाई बाई सिक्स आ गया, माइनस ऑफ ये आ गया पाई बाई फोर आ गया, तो twenty eight minus six twenty two pi by twenty four आ चुका है, मतलब इलेवन पाई बाई ट्वेल्व आना चाहिए। बस सिंप्लीफाई करना था और गेट the answer. मतलब बहुत ही बेसिक काम था, मेनली ये वाला पार्ट था। तो ये सारा काम देखो ग्राफिकली अपन देख रहे हैं, इससे सवाल मेन डेफिनेटली ट्रैकिंग होगा। देखो 2022 में दिखा, 2023 का भी सवाल करा है, तो पीवाईक्यूज देखने से एक हमें पता चलता है यार किस तरीके से सवाल आने वाले हैं। मेनली बस तुम्हें ग्राफ्स में फोकस करना है, जितने अच्छे से ग्राफ्स में कंफर्टेबल हो जाएंगे ना तो सवालों में बहुत आसान है, आईटीए बहुत आसान है, बस हमें ग्राफ्स पता होना चाहिए। तो इसलिए मैंने हर टाइप के तुम्हें ग्राफ बता दिए कि sine of sine inverse x का ग्राफ आया, या कॉस ऑफ कॉस inverse का ग्राफ आया, या tan of tan inverse का एक्स का ग्राफ आया, या cot of cot inverse x का ग्राफ आया, या secant of secant inverse x का ग्राफ आया, या cosec of cosec inverse x का ग्राफ आया, या फिर उसके बाद जैसे मान लो साइन inverse साइन एक्स का ग्राफ आया, कॉस inverse कॉस एक्स का ग्राफ आया। जितने भी ये ग्राफ आए ये सारों में तुम्हें कंफर्टेबल होना चाहिए, है ना। अब जैसे ये वाला सवाल ये बहुत ही आसान है, अब इनको तुम ट्राई करना, देखो नहीं भी ट्राई कर पाओगे चलो मैं बता देता हूँ, नेक्स्ट वाला तुम अपने एंड से जरूर ट्राई कर लेना।
अब देखो जैसे ये लिखा हुआ है cos of tan inverse four by three, तो पहले क्या करना पड़ेगा, इसको डायरेक्ट तो निकाल नहीं पाओगे, तो पहले अपन को इसको कॉस ऑफ कॉस inverse में बनाना होगा, है ना। कैसे बनाओगे, ट्राइंगल पीबीएच, हमेशा पीबीएच को याद किए, ये फोर है, ये थ्री है, ये फाइव है, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे थ्री बाई फाइव आ जाएगा। इसको भी पीबीएच को याद किए, पीबीएच को परपेंडिकुलर बेस हाइपोटेनस को याद किए, कितना आ जाएगा साइन inverse ऑफ, यहाँ पे ट्राइंगल बनाओ, फोर है, ये थ्री है, ये फाइव है, तो कितना आ जाएगा फोर बाई फाइव आ जाएगा। अब देखो sine of sine inverse x तो एक्स पता है, सीधे अब निकाल देंगे, पहले नहीं निकाल पाते, अब निकाल लेंगे। बस देखो यहाँ पे सीधे फॉर्मूला अब लगाना तो कॉस inverse के अंदर आ जाएगा three by ten into three by five plus plus यहाँ पे कितना आ रहा है two by five into four by five, that's it. तो ये two by five into four by five आ रहा है, एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये फोर बाई फाइव है, यहाँ पे थ्री बाई टेन है, तो आई थिंक जब सॉल्व कर रहे हैं तो कितना आ रहा है, कॉस inverse के अंदर आ रहा है nine by twenty five plus eight by nine by fifty, sorry, तो नाइन बाई फिफ्टी आ रहा है, और उसके बाद एट बाई ट्वेंटी फाइव आ रहा है, तो नाइन बाई ट्वेंटी फाइव, फिर आ रहा है एट बाई ट्वेंटी फाइव आ रहा है। अब इसको जो है सॉल्व कर लिए, फिफ्टी है तो यहाँ पे जो है तुम्हारा फिफ्टी हमारा एलसीएम में चले जाएगा, तो sixteen plus nine twenty five, तो कॉस inverse के अंदर आ रहा है वन बाई टू आ रहा है। बस सॉल्व करने के बाद तुम्हारे पास वन बाई टू आ जाएगा, और वन बाई टू जो है अपना वो सॉरी पाई बाई थ्री के कैटेगरी में चले जाएगा, क्योंकि साइन inverse ऑफ जैसे वन बाई टू जो आता है वो पाई बाई सिक्स आता है, तो कॉस inverse में क्या आ जाएगा पाई बाई थ्री आ जाएगा, तो सिक्सटी डिग्री हमारा एक बेहतरीन लेवल का एक answer आ जाएगा, है ना। इस सवाल को ट्राई करना थोड़ा आसान है, ईजी है, ज्यादा नहीं, बस वैल्यूज को रखना होगा। एक चीज का यूज होगा, जैसे tan of pi by eight की वैल्यू मैं तुम्हें बता देता हूँ कि ये वैल्यू होती है क्योंकि इसकी जरूरत पड़ेगी, तो tan of pi by eight की वैल्यू जो आती है वो रूट टू माइनस वन आती है। कुछ चीजें याद रखोगे तो काफी सही रहता है, जैसे टेन पाई बाई फोर याद रखते हो, वैसे अगर तुम tan of pi by eight की वैल्यू याद रखोगे तो थोड़ा सा तुम्हारे लिए कंफर्टेबल हो सकता है। तो इस चीज का तुम्हें याद रखोगे, जैसे मैंने लिखवा दिया है। टेन ऑफ फिफ्टीन डिग्री भी याद रखो कि टेन ऑफ फिफ्टीन डिग्री क्या होता है, तो tan of fifteen degree pi by fifteen जो पाई बाई ट्वेल्व जो आ जाता है फिफ्टीन डिग्री, तो ये आ जाता है टू माइनस रूट थ्री के बराबर आ जाता है, है ना। अब इसके बाद जैसे मान लो सेवेंटी फाइव डिग्री की बात करें कि sir tan of five pi by twelve क्या आता है, तो ये बेसिक चीजें थी, एटलीस्ट तुम्हें याद रहेगा तो काफी सही रहेगा। तो ये टू प्लस रूट थ्री के बराबर आता है, या फिर इसको देखो ऐसे भी लिख सकते हो root three minus one upon root three plus one, तो कई बार ऐसे भी लिखा होता है और इसमें कई बार ऐसे लिखा होता है root three plus one upon root three minus one. इस चीज का इस्तेमाल हो रहा होगा इसलिए मैंने बता दिया, क्योंकि यहाँ पे फाइव पाई बाई ट्वेल्व वगैरह दिख रहा है, या पाई बाई एट या पाई बाई फोर या फोर पाई बाई नाइन तो ऐड करने के बाद बनता है, ठीक है। तो अगर यूज कर रहा होगा तो तुम इसको यूज जरूर कर लिए, ठीक है। तो ये तो बात हो गई कि जैसे मान लो साइन inverse साइन का ग्राफ आया, या कॉस inverse कॉस एक्स का ग्राफ आया, या tan inverse tan x का ग्राफ आया, या cosec of cosec inverse x का ग्राफ आया, या फिर कॉट ऑफ कॉट inverse का एक्स का ग्राफ आया, या secant of secant inverse x का ग्राफ आया, तो ये सारे ग्राफ्स में तुम इसी तरीके से कर रहे होगे।
तो जैसे कि मैंने तुम्हें बताया कि tan of pi by eight की वैल्यू जो हो जाती है वो रूट टू माइनस वन हो जाती है। टैन ऑफ तुम्हें बताया था कि जैसे मान लो कि पाई बाई ट्वेल्व की वैल्यू बतानी है तो फाइव पाई जो है root three minus one upon root three plus one. Tan of five pi by twelve की तुम्हें वैल्यू बताई जो कि आएगी root three plus one upon root three minus one. अब आता है इसमें कन्वर्जन और सिंप्लीफाइड वाला फॉर्म। अब ये जो कन्वर्जन और सिंप्लीफाइड वाला फॉर्म पढ़ते हैं ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे उतना इंपॉर्टेंट तुम्हें नहीं दिख रहा होगा, जब हम डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन करेंगे उन प्रॉब्लम से बहुत ज्यादा हेल्पफुल हो जाता है। ये तुम्हें ncert में भी इस टाइप पे जो है पार्ट दिया हुआ है। जैसे कि मैंने कन्वर्जन वाला पार्ट तो तुम्हें बता ही दिया, जैसे मान लो कोई साइन inverse एक्स है तो उसको कॉस inverse एक्स में कैसे बनाना है। कोई चीज जैसे मान लेते हैं साइन inverse एक्स में है तो तुम्हें इसको कॉस inverse एक्स में बनाना है, तो कैसे बनाओगे? पीबीएच ट्राइंगल के थ्रू। पीबीएच, पीबीएच मतलब परपेंडिकुलर बेस और हाइपोटेन्यूज। कैसे यहाँ पे जैसे एक्स दिख रहा है, यहाँ पे वन दिख रहा है, क्योंकि ये पी अपॉन एच है, तो बेस कितना आ जाएगा under root of one minus x का स्क्वायर। तो अगर कोई चीज साइन inverse में है तो उसको अगर कॉस inverse में बनाना है तो कितना आ जाएगा? कॉस inverse के अंदर आ जाएगा under root of one minus x का स्क्वायर। यही चीज को अगर तुम्हें बनाना है टैन inverse में, तो अगर तुम्हें टैन inverse में बनाना है तो क्या आ जाएगा? X upon under root of one minus x का स्क्वायर, खत्म, है ना। तो बस तुम्हें क्या करना है, हमेशा पीबीएस ट्राइंगल का यूज करना है। साइन inverse का कॉस inverse में बनाना है, कॉस inverse का टैन inverse में बनाना है। अब इसी में आ जाता है Simplified Form. अब Simplified Form में जो क्वेश्चंस आते हैं वो इस टाइप के नेचर के होते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है convert this in the simplest form, simplest of the simplest possible. तो ऐसे टाइप के सवालों के लिए तुम्हें मेथड क्या होगा, अगर तुम्हें कभी भी दिखता है x square plus one, x square plus one, तो यहाँ पे हमेशा क्या पुट करोगे वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे जो पुट करोगे वो मैं यहाँ पे लिख देता हूं। जैसे एक्स स्क्वायर प्लस वन दिखा तो मैं क्या पुट करने वाला हूं, तो एक्स स्क्वायर प्लस वन दिखा तो हमेशा पुट करोगे एक्स की वैल्यू टेन थीटा या तो कॉट थीटा। तो एक्स की वैल्यू दो वैल्यू पुट करोगे, या तो फिर टेन थीटा पुट करोगे या तो कॉट थीटा पुट करोगे। और अगर तुम्हें दिखता है वन माइनस एक्स का स्क्वायर, ये ध्यान रखना क्या तुम्हें पुट करना है। तो अगर वन माइनस एक्स स्क्वायर दिखा तो एक्स की वैल्यू क्या पुट करोगे, यहाँ पे साइन थीटा पुट करोगे और कॉस थीटा पुट करोगे। दो ही वैल्यू पुट करोगे, या तो साइन थीटा या तो कॉस थीटा, दोनों में से आंसर आएगा। अगर एक्स स्क्वायर प्लस वन दिखता है तो क्या पुट करोगे, एक्स टेन थीटा और कॉट थीटा। और अगर एक्स स्क्वायर माइनस वन दिखता है तो क्या पुट करोगे, एक्स की वैल्यू सेक थीटा या तो कॉसेक थीटा। तो ये डिपेंड करेगा कि सवाल किस कैटेगरी का है, है ना, हमेशा। ठीक है, तीन चीजें रहेंगी, एक्स स्क्वायर प्लस वन हो गया, या तो वन प्लस एक्स स्क्वायर हो गया, या फिर वन माइनस एक्स स्क्वायर हो गया, otherwise x square minus one वाला पार्ट हो गया। अब देखते हैं इस सवाल को कैसे करेंगे। जैसे यहाँ पे तुम्हें दिख रहा है वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो या तो टेन थीटा पुट कर लिए या तो कॉट थीटा पुट कर लिए, कोई जो तुम्हें अच्छा लगता है। तो जैसे मान लेते हैं हमने एक्स की वैल्यू टेन थीटा पुट की, तो हम कॉट थीटा भी पुट कर सकते हो, जैसे तुम्हारा मन करे पुट करते हैं। इसको simplest of simplest possible way में लेके आना है। तो जैसे अपन लिखेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, one plus tan square theta आ जाएगा, आ जाएगा ना यहाँ पे one plus tan square theta, तुम्हें पता होगा सेक स्क्वायर थीटा आता है, मतलब यहाँ पे आ जाएगा सेक थीटा माइनस वन आ जाएगा, है ना। कैसे देखो यहाँ पे टेन थीटा पुट करो तो one plus tan square theta होता है sec square theta, under root में सेक स्क्वायर थीटा तो सेक थीटा बचेगा। यहाँ पे कितना आ जाएगा, टेन थीटा आ गया। अब इसको जितना सिंप्लीफाई कर पाए, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री है, मिनिमम जितना अपन सिंप्लीफाई कर पाए, छोटा में छोटा आंसर लिखना है। अब इसको क्या करोगे, साइन कॉस में बनाओगे।
जब तुम यहाँ पे साइन कॉस में बनाओगे देखो कैसा बन जाएगा, ये tan inverse के अंदर आ जाएगा ये one minus cos theta divided by sine theta. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब इसके बाद तुम क्या करोगे, हाफ एंगल का फॉर्मूले का इस्तेमाल करोगे। हाफ एंगल कौन से, वन माइनस कॉस थीटा होता है two sine square theta by two and sine theta का फॉर्मूला होता है two sine theta by two cos theta by two. बस इस फॉर्मूले को लगाओगे तो कितना आ जाएगा, वन माइनस कॉस थीटा जो कि आ जाएगा two sine square theta by two, sine theta का फॉर्मूला जो आ जाएगा two sine theta by two cos theta by two. अब तुम्हारा कुछ कैंसिल आउट हो रहा होगा, कैंसिल आउट कर दो। जैसे यहाँ पे तुम्हें टू टू कैंसिल हो रहा है, कैंसिल कर दे। Sine theta by two sine theta by two cancel हो रहा है, कैंसिल कर दे, तो कैंसिल कर दे, कैंसिल कर दे, कितना आ गया sine theta by two by cos theta by two, तो ये कितना आ गया tan theta by two आ गया, tan inverse of tan of theta by two. तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, थीटा बाई टू आ जाएगा। बट ये ना आंसर फाइनल आंसर नहीं है, क्योंकि हमें ना आंसर जो है एक्स के फॉर्म में रखना है। तो क्या होगा, हमेशा जैसे यहाँ से तुम थीटा निकाल लेना, तो अगर tan theta, अगर एक्स की वैल्यू tan theta है तो थीटा क्या आ जाएगा, tan inverse x, बस यहाँ पे पुट कर दो। मतलब इतना सिंप्लीफाई करने के बाद इतना ईजी कर दिया इस पार्ट को अपन ने, क्या कर दिया, हाफ टाइम के अंदर tan inverse x, ये वैल्यू है। तो ये हाफ टाइम के अंदर tan inverse x तुम्हें फॉर्मूला दिख रहा है, देख सकते हो ये और ये वाला पार्ट, समझ रहे हो। तो हमारे पास तीन चीजें यहाँ पे, एक्स स्क्वायर प्लस वन है तो क्या पुट करोगे, एक्स की वैल्यू tan theta या तो cot theta, one minus x square है तो एक्स की वैल्यू साइन थीटा या तो कॉट थीटा पुट करोगे। अगर एक्स स्क्वायर माइनस वन है तो क्या पुट करोगे, या तो सेक थीटा पुट करोगे या तो कॉसेक थीटा पुट करोगे। अब तुम क्या करोगे, सबसे पहला काम करोगे, जैसे वन प्लस एक्स स्क्वायर दिख रहा है तो तुम कॉट थीटा भी पुट कर सकते हो, tan theta भी पुट कर सकते हो, दोनों से आंसर आएगा। तो जैसे tan theta put किया तो sec theta minus one upon tan theta, यहाँ पुट किया तो one minus cos theta upon क्या आ गया, साइन थीटा आ गया। उसके बाद नेक्स्ट हाफ एंगल के फॉर्मूले लगाए, देखो यहाँ पे सीधे सिंप्लीफाई हो गया, ये half times of tan inverse x आ गया। इसी टाइप के ही मेनली सवाल देखे जाते हैं। जैसे यहाँ पे तुम्हें दिख रहा है एक्स स्क्वायर माइनस वन दिख रहा है, तो क्या पुट करोगे, देख के अंदर से देखो पुट पुट करने का फील आ रहा होगा, या तो सेक थीटा पुट करें, या तो सेक थीटा पुट करें, या तो कॉसेक थीटा पुट करें, जो तुम्हें अच्छा लगता है सेक थीटा पुट कर दो। कोई भी, जैसे सेक थीटा पुट करने का मन कर रहा है सेक थीटा पुट करो, कॉसेक थीटा मन कर रहा है तो कॉसेक थीटा पुट कर लिया, रख दो। देखो तो कितना आ जाएगा, tan inverse के अंदर आ जाएगा sec square theta minus one, तो यहाँ पे tan theta ही बन जाएगा। और यहाँ पे क्या आ जाएगा फाइनली देखो, तो ये आ जाएगा tan inverse के अंदर यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी कॉट थीटा। अब तुम्हें जो है यहाँ पे तो tan inverse of tan x x होता है, तो यहाँ पे क्या आ रहा है tan inverse of cot theta आ रहा है। तो इसको अगर tan में बनाना है मेरे को, इसको अगर tan में बनाना है तो कैसे लिखें इसको, देखो इसको इस तरीके से लिख सकते हो, tan inverse के अंदर tan of pi by two minus theta. देखिए कॉट थीटा को अपन लिख सकते हैं pi by two minus theta, बस हो गया देखो आंसर। यहाँ पे आ रहा है pi by two minus theta आ रहा है, थीटा की वैल्यू क्या है सेकंड inverse एक्स, यहाँ पे रख दिया। अदरवाइज देखो अगर तुम जैसे मान लो कॉसेक रखते तो तुरंत आ जाता, यहाँ पे मेरा मैंने सेक थीटा रखा इसलिए मेरे को थोड़ा सा कलाकारी करनी पड़ रही है। यहाँ पे जैसे थीटा की वैल्यू तुम्हें दिख रही है सेकंड inverse एक्स, यहाँ पे सेकंड inverse एक्स पुट कर देना और गेट the answer. तो यहाँ पे get the answer pi by two minus sec inverse x is the final वाला आंसर। तो हमारा फाइनल वाला आंसर आ गया।
समझ रहे बात को, है ना। तो I think ये क्लियर है, तो ये हमारा आंसर आना चाहिए। इस तरीके से सिंप्लीफाइड फॉर्म वाले ncert में भी सवाल दिए हुए हैं ऐसे सिंप्लीफाइड वाले, कोशिश करें कि सारे के सारे सवाल को तुम बना लेना, जितने भी सवाल है, है ना। कुछ कुछ तो एक दो सवाल अपन करा देना, बाकी सवाल तुम्हें अपने एंड से करने होंगे। यहाँ पे तो सीधे फॉर्मूला दिख रहा होगा, देखो इसमें तो कुछ पुट भी नहीं करना, थीटा वगैरह पुट करते हैं ना, तो यहाँ पे क्या पुट करोगे, one minus cos theta upon one plus cos theta. तो ये तो I think आसान है, बस सीधे फॉर्मूला ही लगाना था। यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा two sine square x by two, फिर यहाँ पे कितना आ जाएगा two cos square x by two, one plus cos x कितना आ जाएगा two cos square x by two. काट दिए काट दिए, कितना आ गया, tan inverse के अंदर आ जाएगा tan of x by two, मतलब ये वैल्यू कितनी आ जाएगी x by two. Tan inverse of tan x क्या आता है, एक्स के बराबर आता है, बट इन्होंने ऑलरेडी जो क्वाड्रेंट दिया हुआ है एक्स की वैल्यू अगर तुम देखोगे तो ये जीरो से लेकर पाई तक दी है। यहाँ पे एक्स बाई टू था तो एक्स बाई टू कितना आ जाएगा, जीरो से लेके अगर मैं x by two pi by two देखूंगा तो जीरो से लेके पाई बाई टू में तो ये एक्स बाई टू ही निकलेगा ना, है ना, क्योंकि tan inverse of tan x अगर माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में है तो ये एक्स निकलेगा, ये चीज बताई गई है। Tan inverse of tan x, tan x ये एक्स आता है, एक्स ये कब आता है, जब एक्स की वैल्यू माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में आता है। तो जब भी एक्स बिलोंग्स टू आएगा माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में, मतलब माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू के बीच में आएगा, तब तो वैल्यू एक्स ही आएगी, तो तब भी एक्स आर आई थिंक ये आंसर तुम्हें दिख रहा हो। तो इस तरीके से तुम्हें सिंप्लीफाइड फॉर्म में जितना ईजीएस्ट फॉर्म में अपन बना पाए, जैसे यहाँ पे देखो ना ईजीएस्ट, देखो छोटा सा दिख रहा है एक्स बाई टू, ऐसे टाइप के सवाल ना मेनली इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन में बहुत काम आते हैं, ठीक है। तो I think ये सवाल जो है एक होमवर्क में रख लेते हैं। अब तुम सवाल को सॉल्व कर लेना, अब तुम समझ ही गए हो क्या करना होगा। मेनली जो है पहले ट्रिग्नोमेट्री सॉल्व करोगे, ट्रिग्नोमेट्री के बाद ही ये सब सिंप्लीफाई होंगे। जैसे यहाँ पे कॉस एक्स दिख रहा है, वन माइनस साइन एक्स दिख रहा है, तो कॉस एक्स में देखो फॉर्मूला तो है नहीं कॉस एक्स का, तो इसको साइन में बना लेना। देखिए हिंट में दे देता हूँ कैसे तुम स्टार्ट करोगे, ताकि हिंट से तुम्हें पता रहेगा क्या करना होगा। तो कॉस एक्स वाले पार्ट को तुम क्या करना है, इसको sine of pi by two minus x लिख लेना, ठीक है। और इस चीज को भी क्या करोगे यहाँ पे one minus cos of pi by two minus x लिख लेना, ठीक है, ताकि तुम यहाँ पे फॉर्मूले लगा पाओ, क्योंकि फॉर्मूले लगा नहीं पाओगे ना, कॉस थीटा का कोई फॉर्मूला तो होता नहीं है, साइन थीटा का formula, but one minus cos theta का तो फॉर्मूला होता है ना, और साइन थीटा का भी फॉर्मूला होता है, तो तब तुम यहाँ पे फॉर्मूला लगा पाओगे। कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, देखो यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, है ना, अपने से करोगे तो थोड़ा सा एक बेटर फील होगा, समझ रहे हो, थोड़ा अच्छा फील होता है यहाँ पे। तो यहाँ पे two sine theta cos theta आ गया, और one minus cos two theta होता है जो one minus cos two theta, तो ये फॉर्मुलेज मैंने लिख दिए ताकि तुम आराम से बना पाओ। तो one minus cos two theta यहाँ पे आता है टू साइन स्क्वायर थीटा, तो ये चीज तुम्हें ध्यान रखनी पड़ेगी। देखो two sine two theta is two sine theta cos theta, one minus cos two theta is two sine square theta, और one plus cos two theta अगर कहीं पे आ जाए, अगर कहीं पे आ जाए तो अपन क्या करेंगे, टू कॉस स्क्वायर थीटा अपन लिखेंगे, करेक्ट। तो ये चीजें हैं, I think एक बार देख सकते हो, one minus cos two theta, sine two theta का पार्ट है, one minus cos two theta का पार्ट है। बाकी फिर देख लेना कि रेंज में वैसे वो निकल ही जाएगा डायरेक्टली, डायरेक्टली वाला पार्ट है, है ना। अगर नहीं निकलेगा तो वो ग्राफिकली अपन को देखना पड़ेगा, ग्राफ वाले पार्ट में, है ना। कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रॉब्लम्स कर लेते हैं, जैसे मान लो sine of tan inverse x है, अगर एक्स की value minus one two one है तो क्या करोगे इस वाले पार्ट को।
साइन में बनाओगे तभी ना साइन ऑफ साइन inverse बना पाओगे। वही पीबीएस ट्राइंगल एक्टिवेट करोगे, पीबीएस ट्राइंगल, तो एक्स आ गया, वन आ गया, तो ये कितना आ जाएगा under root of one plus x का स्क्वायर। ये बेसिक सवाल है, ये देख रहे हो, sine of sine inverse x कितना आ जाएगा, साइन ऑफ साइन inverse के अंदर x upon under root of one plus x square, और सीधे तुम्हें आंसर मिल रहा होगा फोर्थ वाला, है ना। तो ये बेसिक बेसिक टाइप के तो सवाल तुम्हें बढ़िया से बनने चाहिए, है ना। कई बार इस टाइप के सवाल आते हैं, ये जैसे ये लिखा हुआ है, है ना, तो ऐसे टाइप के सवालों के लिए क्या अप्रोच होगा, देखिए हर एक सवाल के अपने को अप्रोच पता होना चाहिए। यहाँ पे लिखा हुआ है कॉस के अंदर लिखा हुआ है half times of cos inverse of eight by theta. तो ऐसे टाइप के सवालों में क्या करना, हमेशा इसको थीटा लेना है हमेशा। तो अल्टीमेटली तुम्हें निकालना क्या है, कॉस थीटा निकालना है, है ना। अल्टीमेटली निकालना क्या है मेरे को, कॉस थीटा निकालना है। मेरे को क्या करना है, हमेशा जो अंदर लिखा हुआ है कॉस के अंदर उसको थीटा ले लेना, उसके बाद ही हमेशा स्टार्ट करोगे, है ना। ऐसे नहीं पहले इसको थीटा ले लोगे उसके बाद ही हमेशा स्टार्ट करोगे। इसका मतलब हो गया जैसे इसको पहले इसको लिख लोगे, हाफ टाइम्स के अंदर cos inverse of one by eight की वैल्यू थीटा ले लोगे, उसके बाद उस टू थीटा को टू को उधर भेजोगे, भेज दो उधर, जैसे ही भेजोगे तो कितना बन गया, cos inverse of one by eight is equal to two theta के बराबर, है ना। अब इसको कॉस को उधर ले जाओ तो कितना आ गया, कॉस टू थीटा की जो वैल्यू आ चुकी है वो आ चुकी है वन बाई एट। तो ये ना कॉस टू थीटा की वैल्यू आई है, कॉस थीटा की वैल्यू नहीं आई है, कॉस टू थीटा की वैल्यू आई है। और कॉस टू थीटा से अगर तुम्हें कॉस टू मतलब कॉस स्क्वायर कॉस थीटा निकालना है तो कैसे लगेगा, फॉर्मूला लगेगा। कौन सा फॉर्मूला, ये फॉर्मूला होता है two cos square theta minus one is equal to one by eight. तो कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू जो आ जाएगी यहाँ सॉल्व करने के बाद आ जाएगा नाइन बाई सिक्सटीन के बराबर। तो अगर मेरे को कॉस थीटा की यहाँ से वैल्यू निकालनी है तो वो कितनी आ जाएगी, थ्री बाई फोर आ जाएगी, plus minus three by four आएगा, बट अपन जो है निगेटिव नहीं लेंगे क्योंकि यहाँ पे जो क्वाड्रेंट आ रहा है वो हमारा फर्स्ट वाला क्वाड्रेंट है ना, हाफ टाइम्स ऑफ ये, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो पॉजिटिव ही आंसर आएगा, ये तरीका होगा। तो अगर इस टाइप का सवाल तुम्हें मिला, कॉस के अंदर कुछ लिखा हुआ या टैन के अंदर कुछ लिखा हुआ, तो पहले अपन थीटा मान लेंगे, उससे तुम्हें ये सारे सवाल बन जाएंगे, है ना। तो ये तुम्हें एक होमवर्क दे देते हैं, कैसे तुम्हें एक बार ट्राई करना है इस वाले पार्ट को। Sine square alpha by four निकालना है। देखिए आर टाइम्स ऑफ लिखा हुआ है, आर टाइम, इसमें होमवर्क इसलिए ज्यादा दे रहे हैं ताकि तुम अच्छे से प्रैक्टिस कर पाओ। तो अल्फा की वैल्यू जो है यहाँ पे साइन inverse के अंदर है root sixty three by eight है। यहाँ पे साइन अल्फा की वैल्यू तुम्हें गिवन है, साइन अल्फा की वैल्यू तुम्हें गिवन है root sixty three by eight के बराबर। सोचना है कि साइन अल्फा बाई क्या आएगा, क्या करना, देखो कॉस अल्फा में बनाना। हिंट तुम्हें देते, देखिए हिंट दे देते ताकि तुम सवाल को बना पाओ, सारों में हिंट ताकि तुम्हें बन जाए ये सवाल ये। तो सबसे पहला काम क्या करना, हिंट में मैंने कॉस अल्फा निकालना यहाँ से। साइन अल्फा तुम्हें पता है कॉस अल्फा, कॉस अल्फा से तुम निकालोगे साइन अल्फा बाई टू, फिर साइन अल्फा बाई टू से फिर तुम निकालोगे कॉस अल्फा बाई टू, तब जाके यहाँ पे तुम साइन अल्फा बाई फोर में पहुंचोगे, है ना। ये तुम्हारे लिए हिंट है। तो कॉस अल्फा कैसे निकालोगे, पीबीएस ट्रायंगल के थ्रू। तो I think वो वैल्यू आ जाएगी root sixty three by eight, one by eight आ जाएगी।
अब उसमें फॉर्मूला लगाना तो साइन अल्फा बाई टू आ जाएगा। साइन अल्फा बाई टू जब पीबीएस से कॉस अल्फा बाई टू निकालना, फिर से फॉर्मूला लगाओगे तो तुम्हारे पास साइन अल्फा बाई फोर में पहुंचोगे, है ना। तो इस तरीके से रहेगा, खुद से करोगे तो थोड़ा सा एक बेटर फील होगा। बाकी मैंने तुम्हें हिंट भी दे दी है। अब इसमें ना कुछ और भी फॉर्मुलेस होते हैं, फॉर्मुलेस की बरछार हो रही है। इन फॉर्मुलेस को ना एक एक काम करना, अच्छे से बना लेना। जो भी जैसे बना रहे sine inverse x, cos inverse x, जिसकी Domain है, रेंज है, उसको एक बाकायदा एक बढ़िया से ना लिखते जाओगे तो थोड़ा सा आसान पड़ेगा। ग्राफ्स कैसे आते हैं साइन inverse साइन एक्स के, कॉस inverse कॉस एक्स के, tan inverse sine x के, या सेक inverse सेक एक्स, या छह टाइप के वो, छह टाइप के ये, बाकी ये जो है ये ये मेन हो जाता है। यहाँ पे क्या लगाना है, sine inverse x plus sine inverse y, है ना। तो sine inverse x plus sine inverse y जो आता है वो आता है sine inverse of x under root of one minus y का square plus y under root of one minus x का स्क्वायर। देखो साइन inverse के अंदर लिखा हुआ है x under root of one minus y का square plus y under root of one minus x का स्क्वायर। यहाँ पे जो कंडीशन होती है ये बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है, x square plus y square की वैल्यू क्या आनी चाहिए, लेस देन वन आनी चाहिए। अगर ग्रेटर देन वन आती है तो यहाँ पे पाई माइनस करके लग जाता है, तो पाई माइनस ही आ जाएगा साइन inverse के अंदर x under root of one minus x का square plus y under root of one minus x का स्क्वायर। देखिए सोचोगे कैसे, इसको डेरिवेशन भी होता है बट अपन उतना डील में नहीं जाएंगे। इसका डेरिवेशन आता है, जैसे इसको सोचो कैसे, जैसे साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है ना, sine A cos B plus cos A sine B, इस टाइप का फॉर्मूला आता है ना, तो वहीं से इसके सोचने का अंदाज है, sine A cos B plus cos A sine B, है ना। जैसे साइन थीटा है कॉस थीटा बनाओगे तो under root of one minus y square आता है, तो उस तरीके से इसको सोचो जाएगा, है ना। तो अगर x square plus y square की वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो क्या आ जाएगा, sine inverse of x under root of one minus y का square plus y under root one minus x का स्क्वायर। उसके बाद पाई माइनस करके कब लगाओगे, जब x square plus y square की वैल्यू ग्रेटर देन वन है। बाकी एक्स वाई हमेशा पॉजिटिव वाले चलते हैं तो एक्स वाई आएगा। अगर सर इसमें निगेटिव आ गया, जैसे मान लो पूछ लिया sine inverse x minus sine inverse y, अगर ये आ गया तो इसमें तो कुछ भी नहीं, इसमें सिर्फ एक ही फॉर्मूला आता है। इसके केस में दो फॉर्मूले आते हैं। यहां पे क्या होगा, हमेशा बस दो एक ही फॉर्मूला आएगा, एक ही। जैसे साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला आता है ना, तो कितना आता है, sine A minus cos B, sine A cos B minus cos A sine B, तो बस यहाँ पे माइनस साइन आ जाएगा, माइनस साइन के साथ under root of one minus x का स्क्वायर। यहाँ पे बस एक्स वाई की वैल्यू पॉजिटिव होनी चाहिए, बस इतना ही है। जैसे इसमें तो बहुत सारी काम है, यहाँ पे क्या होना चाहिए, एक्स की वैल्यू और वाई की वैल्यू क्या होनी चाहिए, पॉजिटिव पॉजिटिव सा पार्ट होना चाहिए, बस। इसमें एक ही फॉर्मूला अपने पास, अगर माइनस में यूनिट आता है, प्लस में अपने पास दो यूनिट आते हैं, है ना। अब जैसे यहाँ पे हो गया cos inverse x plus cos inverse y, तो cos inverse x plus cos inverse y का फॉर्मूला आता है। इसमें भी अपने पास जो है एक ही फॉर्मूला आता है, इसमें एक ही वाला फॉर्मूला आता है। तो अगर प्लस होगा तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा, अगर यहाँ पे प्लस होगा तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा, अगर यहाँ पे माइनस होगा तो प्लस आ जाएगा। तो कॉस inverse के अंदर एक्स वाई माइनस साइन के साथ under root of one minus x का square under root of one plus x का स्क्वायर। तो एक वाई की वैल्यू क्या आनी चाहिए, ग्रेटर देन एक्स होनी चाहिए। तो वाई की वैल्यू यहाँ पे क्या होनी चाहिए, ग्रेटर देन एक्स होनी चाहिए, है ना। तो ये पार्ट है cos inverse x plus cos inverse y.
इस cos inverse of x under root x y under root of, जैसे cos a plus b का फॉर्मूला होता है ना, cos a cos b minus sin a sin b, वही आता है ना, माइनस आता है, इसीलिए उस रीजन से माइनस आता है। cos a minus b निकालते तो क्या आता है, cos a cos b plus sin a sin b, तो माइनस लिखते तो प्लस आता है। वैसे यहाँ पे देखो माइनस लिखा तो प्लस लिखा, प्लस लिखा तो माइनस आ रहा है, तो ये एक रीजन है इसका आने का माइनस का। तो जो पूछे माइनस क्यों है, तो ये रीजन है, है ना। यहाँ पे जो है x greater than y होना चाहिए ना, तो यहाँ पे x greater than y वाला पार्ट होना चाहिए, cos inverse x minus cos inverse y। और बस इसमें कोई कंडीशन नहीं है कुछ खास, अगर हम देखें कोई कंडीशन नहीं है। मेनली कंडीशन है sine inverse x plus sine inverse y वाले में और tan inverse x plus tan inverse वाले में। कॉस inverse में तो सीधे डायरेक्ट रिजल्ट है ये। हाँ, इस रिजल्ट में ध्यान रखना कि tan inverse x plus tan inverse y जो आता है, tan inverse के अंदर x plus y upon one minus x y, तो अगर एक्स वाई की वैल्यू लेस देन वन है तो ये आंसर आ जाएगा, और अगर एक्स वाई की वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो ये आ जाएगा, अगर एक्स वाई की वैल्यू वन है तो फिर यहाँ पे पाई बाई टू आ जाएगा। तो अगर एक्स इंटू वाई की वैल्यू अगर वन है, वन है, एक्स वाई की वैल्यू वन आ जाती है तो पाई बाई टू आ जाएगा। और अगर मान लेते हैं एक्स वाई की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो पाई प्लस करके आ जाएगा। तो ये ध्यान देने वाली बात है, pi plus sine inverse x plus sine inverse y, तो उसमें दो कंडीशन आएगी, sine inverse of x under root of one minus y का square plus y under root. जैसे यहाँ पे टेन ए प्लस बी का फॉर्मूले सोचना है, tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. देखो यहाँ पे भी tan A plus tan B upon one minus tan A tan, सोचने का अंदाज वही है, पुट भी वही करते हैं, जब हम डेरिवेशन करते हैं तो इसी तरीके से इसको किया जाता है, है ना। तो साइन inverse वाले तो हमने जैसे मान लो ये वाले फॉर्मूले बताया, sine inverse x plus sine inverse y, sine inverse of x under root of one minus y का square plus y under root of this, या तो पाई माइनस करके आएगा। कॉस inverse में तो कोई फॉर्मूला नहीं है अपने पास, मतलब उसमें दो वाले रिजल्ट नहीं है ना, एक ही एक फॉर्मूला है। यहाँ पे भी tan inverse x plus tan inverse y वाले में दो फॉर्मूले आएंगे, एक्स वाई पे कंडीशन पे डिपेंड करेगा, वहां पे क्या था x square plus y square, है ना। बाकी tan inverse x minus tan inverse y में तो बस यही फॉर्मूला है, tan inverse x minus tan inverse y, तो बस इसमें दोनों पॉजिटिव होने चाहिए, x minus y upon one plus y. जैसे साइन वाले में आता है ना, उसमें सिर्फ एक ही रिजल्ट आता है, तो यहाँ पे भी same tan inverse of x minus y upon one plus x y. Correct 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 correct. Let's see the formulas कैसे अपन को लगाना है, है ना। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है देखो, tan inverse of one by two minus tan inverse of one by three. Question लगाने में फॉर्मूले लगा के देखते हैं कैसे अपन लगाएंगे। सबसे पहला काम क्या होगा, माइनस लिखा है तो माइनस में तो कुछ चेक ही नहीं करना है, माइनस में तो बस ये चेक करना है एक्स वाई पॉजिटिव है, हाँ पॉजिटिव है, सीधे फॉर्मूला लगाना है। देखो कैसे फॉर्मूला, tan inverse के अंदर x minus Y, तो ये x minus y upon one plus x y, सीधे फॉर्मूला लगाना है, सीधे सीधे देखते ही सीधे फॉर्मूला चमकना चाहिए कि tan inverse x minus tan inverse y का फॉर्मूला लगाएंगे तो कितना आएगा, tan inverse के अंदर x minus y upon one plus x y. अब इसको सॉल्व करोगे तो I think आ जाएगा वन अपॉन ये सेवन आ जाएगा, क्योंकि सिक्स सिक्स कैंसिल हो गया, वन अपॉन सेवन आ गया। अब क्या वैल्यू आ गई देखो, tan ऑफ tan inverse के अंदर वन अपॉन सेवन की वैल्यू निकालनी तो कितनी आ जाएगी, वन अपॉन सेवन ही आ जाएगा, क्योंकि tan of tan inverse x जो आता है वो एक्स के बराबर ही आता है। तो फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, वन अपॉन सेवन। तो I think बस फॉर्मूला तुम्हें पता होना चाहिए बेसिक की क्या फॉर्मूला लगाना है, जैसे tan inverse x minus tan inverse y क्या आता है, cos inverse x minus cos inverse y क्या आता है, है ना।
इसको देख के आंसर को फॉर्मूला नहीं लगाना है, ये तो थोड़ा आसान है क्योंकि इसमें जैसे cos inverse x plus cos inverse x पता है, तो तुम्हें बस यहाँ पे सीधे बस क्या लगाना होगा, कॉस inverse एक्स देख के यहाँ पे क्या लगाना है, बस pi by two minus sine inverse x लगाना है, यहाँ पे pi by two minus sine inverse y लगाना है, दोनों को ऐड कर देना तो आंसर आ जाएगा। तो ये वैल्यू आ जाएगी पाई माइनस करके sine inverse x plus sine inverse y that is two pi by three आ जाएगा। तो फाइनली जो आउटकम निकल के आएगा वो पाई बाई थ्री का आएगा, है ना, क्योंकि साइन कॉस inverse एक्स को लिख सकते हैं pi by two minus sine inverse x, cos inverse y को लिख सकते हैं pi by two minus sine inverse y, दोनों को जोड़ दोगे तो पाई आ जाएगा, बाकी sine inverse x plus sine inverse y था ही, तो आंसर आ जाएगा पाई बाई थ्री। इसमें फॉर्मूला नहीं लगाना है, जो हमारे पास एंगल वाले रिजल्ट है वो तो फॉर्मूला जैसे साइन inverse वन जैसे साइन inverse टू होता है इस टाइप में फॉर्मूला ही है ना। एक जेई का प्रॉब्लम आया था तो तुम करोगे तो थोड़ा सा बेटर फील होगा कि क्या कर रहे हैं। जैसे ये जेई का प्रॉब्लम है, ये इसमें गिवन था, देखो एक्स की वैल्यू गिवन है minus one two one, Y की वैल्यू गिवन है minus one two y, x की value y by two greater than one, है ना, वो चलेगा, x greater than one y by two है या वाई ग्रेटर देन एक्स है, उससे वैल्यू है। देखो उसी मामले में सेट हो गया पूरा मेरा, उसी मामले में सेट हो गया। Cos inverse x plus cos inverse y में तो x ग्रेटर देन वाई, अगर cos inverse x minus cos inverse y है, अगर cos inverse x minus cos inverse y है, ये फॉर्मूला तभी लगता है जब y की वैल्यू ग्रेटर देन x होनी चाहिए, है ना, क्योंकि ये डिक्रीजिंग टाइप का होता है ना, तो यहाँ पे y की वैल्यू ग्रेटर देन x होनी चाहिए। अगर cos inverse x minus cos inverse y लिखा हुआ है तो, है ना, तो यहाँ पे भी देखो इसलिए लिखा हुआ है y by two is greater than x। ये पॉजिटिव के लिए तो चलेगा, x ग्रेटर देन y आ जाए, y ग्रेटर देन x आ जाए, बट अगर निगेटिव में है तो यहाँ पे y ग्रेटर देन x होना चाहिए। जैसे यहाँ पे तुम्हें फॉर्मूला दिख रहा है cos inverse x minus cos inverse y, ये कुछ वैल्यू निकालनी है अपन को, four x square minus four x y plus y का स्क्वायर। तो सबसे पहला काम क्या होगा, इसमें फॉर्मूले को एक्टिवेट करना होगा। पहले देखो, पहले हमेशा पॉज करोगे, पहले पहले question को बनाओगे खुद से, फिर इसके बाद मेंटली चेक करोगे क्या मैंने सही किया क्या, ऐसे तुम इस चीज को यूटिलाइज कर पाओगे, वरना जैसे देखे और छापते गए तो फिर बात नहीं बनेगी। पहले क्या काम करना है कि पहले खुद से बनाना है, फिर चेक करना है कि चेक हुआ, हाँ ठीक है वेरी गुड, नहीं चेक हुआ मतलब कुछ गड़बड़ी है। तो प्रॉब्लम को हमेशा पहले खुद से अपने लेवल में सॉल्व करना है, देन उसके बाद जो है मतलब जो है चेक करना है कि गलत किया गलत। सीधे फॉर्मूला एक्टिवेट करो, देखो यहाँ पे फॉर्मूला एक्टिवेट एक्स वाई, तो यहाँ पे x y minus under root of one minus x का square under root of one minus y square by four is equal to alpha, ये प्रॉब्लम आ गई। अब इसके बाद तुम क्या करोगे, कॉस वाली चीज को उधर भेज दो, भेज दो, तो यहाँ पे सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, एक्स वाई बाई टू आ गया, माइनस साइन के साथ आ जाएगा under root of one minus x का square under root of one minus y square by four is equal to आ जाएगा कॉस अल्फा। अब क्या करो, कॉस अल्फा को इधर भेजो और जो अंडर रूट वाली चीज है उनको उधर भेजो और स्क्वायरिंग कर दो। तो जब तुम स्क्वायरिंग करोगे देखो ऐसा बन जाएगा x y by two minus cos alpha का स्क्वायर और स्क्वायर अंडर रूट का यहाँ पे उड़ी जाएगा, तो आ जाएगा वन माइनस एक्स का square one minus y square by four. अब इसको क्या करोगे, ओपन करोगे, मतलब ए माइनस बी स्क्वायर को ओपन करोगे। जब ओपन करोगे तो क्या आ जाएगा, x square y square by four आ जाएगा, प्लस साइन के साथ कॉस स्क्वायर अल्फा आ जाएगा, minus x y into cos alpha आ जाएगा। इसको ओपन करोगे तो क्या आएगा, one minus y square by four Minus x square x square y square by four आ गया, तो कैंसिल हो गया। अब one minus cos square alpha दिख रहा है, कॉस स्क्वायर अल्फा तो साइन स्क्वायर अल्फा आ जाएगा, बाकी इधर आ जाएगा, मतलब ये वैल्यू कुछ इस तरीके से आ जाएगी, x square plus y square by four minus x y cos alpha is equal to sine square alpha आ जाएगा। क्यों? क्योंकि one minus cos square alpha sine square alpha होता है। अब एलसीएम वगैरह ले लो, क्या आ जाएगा, फोर एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का square minus four x y cos alpha is equal to आ जाएगा फोर साइन स्क्वायर अल्फा के बराबर। अब हमें यही वैल्यू निकालनी थी, देखो ध्यान से, फोर एक्स का square minus four x y cos alpha plus y का square is I think four sine square alpha. तो तुम्हें सी एक बेहतर ऑप्शन दिख रहा हो, एक बेहतर ऑप्शन की तरफ सी तुम्हें दिख रहा है, ठीक है। तो I think दिख रहा होगा, देखो यहाँ पे x y by two minus sign के साथ under root of one minus x का स्क्वायर एंड ये सो ऑन, ठीक है। एक बार देख लिए, काफी आसान यूनिट था, है ना। देखो सीधे फॉर्मूला लगाना था, ऐसा भी नहीं कुछ तामझाम किए, जेईई मेंस में भी रिसेंट में आया हुआ दो हज़ार उन्नीस में, तो सीधे फॉर्मूले एक्टिवेट करने थे ये, है ना। यहाँ पे भी same formula, tan inverse two x plus tan inverse three x, सीधे फॉर्मूला देखो, tan inverse two x plus tan inverse three x, सीधे फॉर्मूला, कुछ भी नहीं करना, tan inverse x plus tan inverse y सीधे, और एक्स वाई की वैल्यू पॉजिटिव ही की मैंने, है ना। तो यहाँ पे लगाओगे तो क्या आ जाएगा, a tan inverse x plus tan inverse y, तो कितना आ जाएगा, tan inverse के अंदर x plus y upon one minus of x का स्क्वायर, ये one minus of x y के बराबर, देखो ये यहाँ पे पाई बाई फोर आ जाएगा। उसके बाद सॉल्व किए, गेट the answer, तो यहाँ पे सॉल्व करें तो कितना आ जाएगा, five x upon one minus six x का स्क्वायर आ जाएगा, उधर जाएगा तो ये टेन पाई बाई फोर तो वन बन जाएगा, तो यहाँ से सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, सिक्स एक्स का square plus five x minus one is equal to zero. बढ़िया सी बेहतरीन सी एक क्वाड्रेटिक बन चुकी है, बट बन चुकी है। तो यहाँ पे सिक्स एक्स का स्क्वायर प्लस यहाँ पे आ जाएगा six x minus x minus one is equal to zero. तो एक्स की दो वैल्यूज आ रही है, एक माइनस वन आ रहा है, एक वन बाई सिक्स आ रहा है। माइनस वन यहाँ पे आ नहीं सकता, tan inverse minus two, tan inverse minus two pi by four नहीं आ सकता, बस यहाँ पे वन बाई सिक्स आएगा, तो सिंगलटन सेट कहलाएगा। सिंगलटन सेट मतलब एक यूनिट कहलाएगा, है ना। तो सिर्फ और सिर्फ देखो फॉर्मूले का ही सारा कुछ कमाल है यहाँ पे। फॉर्मूला आता है तो ठीक है, नहीं आता तो अपन फंसने की कागार में जाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा एक बेहतर सवाल है, इसको ट्राई करिएगा। जेईई मेंस में दो हज़ार बीस में आया था, बाईस में आया था, बहुत ही आसान सवाल है, ऐसा भी नहीं कि टफ सवाल है। कैसे तुम करोगे, बस ये a cube plus b cube के यहाँ पे फॉर्मूला लगाओगे। हिंट ये रहेगी, a cube plus b cube का फॉर्मूला लगाइएगा। ए प्लस बी आता है तो ए प्लस बी तो पाई बाई टू बन जाएगा, है ना। फिर उसके बाद ऐसा बन जाएगा ए स्क्वायर, फिर उसके बाद देखो हिंट मैं दे देता हूँ, पूरा नहीं सॉल्व करूंगा, a square plus b square. अच्छा सवाल है, इसलिए मैं चाहूंगा कि तुम करोगे तो एक बेहतर फील होगा कि यार मैं कुछ कर रहा हूं। माइनस साइन के साथ tan inverse x into cot inverse x, है ना। तो a square plus b square का फॉर्मूला लगाओगे, a cube plus b cube का, a plus b a square plus b square minus a b के बराबर। अब यहाँ पे क्या करना ना, एक यूनिट में लेके आना, एक यूनिट में मतलब जैसे कॉट inverse एक्स को लिखना pi by two minus tan inverse x, है ना, इस तरीके से। और इसको भी क्या करोगे, इसको भी क्या करोगे, कॉट inverse एक्स को pi by two minus tan inverse. तो क्या होगा ना, एक क्वाड्रेटिक टाइप की बन जाएगी, पाई बाई टू में इस टाइप के कुछ क्वाड्रेटिक बन जाएगी, ऐसे a times of tan inverse x का स्क्वायर हो जाएगा, फिर ऐसे टाइप की एक क्वाड्रेटिक बन जाएगी b times of tan inverse x plus c, है ना। अब इसको क्या करोगे, क्वाड्रेटिक में क्या करोगे, एक परफेक्ट स्क्वायर से बना लोगे।
परफेक्ट स्क्वायर, परफेक्ट स्क्वायर बना के जैसे क्वाड्रेटिक की अपन निकालते हैं ना रेंज, बिल्कुल वैसे ही तुम्हें रेंज निकालना होगा। रेंज तो ये रेंज टाइप का इसका कमाल है, रेंज टाइप। तो रेंज टाइप बनाओगे, अब मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू तो पता ही है कि tan inverse एक्स की वैसे क्या करोगे, मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू पता है, तो एक बार क्या करना माइनस पाई बाई टू डाल देना और एक बार क्या करना पाई बाई टू डाल देना, पूरा परफेक्ट स्क्वायर बनाने के बाद, और तुम्हें फिर ये आंसर ये ऑब्जर्व होगा। तो मैंने सारे स्टेप्स तुम्हें बता दिए, बस तुम्हें करना होगा प्रक्रिया करना सॉल्व बहुत ही आसान है, इतना भी टफ वाला पार्ट नहीं है, आराम से इसको सॉल्व किए, है ना। तो ये हमारा मैक्सिमम मिनिमम का काम होगा, ठीक है। तो ये इसको सॉल्व जरूर किए, है ना। देख लेना मैक्सिमम मिनिमम, क्योंकि क्वाड्रेटिक बनेगा तो क्वाड्रेटिक की मिनिमम वैल्यू जैसे स्क्वायर बनाओगे तो परफेक्ट स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू जो आ जाएगी वो जीरो आ जाएगी। मैक्सिमम के लिए जो है पाई बाई टू का यूज होगा और माइनस पाई बाई टू, ठीक है। ये आया था जेईई मेंस में 2022 में 24 जून को। तो ये सवाल मैं कर देता हूँ। देखो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ एक्स इंटू वाई लिखा है, x square plus y cube है, थोड़ा सा अजीब लगता है बट है आसान ही है ना। जैसे यहाँ पे जैसे अपन को निकालना है एक्स डॉट वन की वैल्यू निकालनी है, तो वाई की वैल्यू वन डाल देते बस, एक्स डॉट वन क्या आ जाएगा यहाँ पे वन, कितना आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन का क्यूब, तो एक्स स्क्वायर प्लस वन आ गया। देखने में देखो अजीब था बट ये सवाल बहुत आसान था। इसके बाद यहाँ पे पुट करो इसकी वैल्यू, तो कितना आ गया एक्स स्क्वायर प्लस वन आ गया, फिर क्रॉस में कितना आ गया वन आ गया। इसकी वैल्यू निकालोगे तो एक्स की जगह अब एक्स स्क्वायर प्लस वन आ चुका है, वाई की वैल्यू वन है, तो मतलब राइट साइड की जो लेफ्ट साइड की जो वैल्यू वो इस प्रकार आ रही है, एक्स स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, ये आ रहा है इस साइड में। अब अगर राइट साइड में सॉल्व करोगे इस साइड में तो वन इंटू वन की वैल्यू निकालोगे तो कितनी आएगी वन इंटू वन, तो ये आ जाएगा वन स्क्वायर प्लस वन का क्यूब आ जाएगा, तो ये वैल्यू टू आ जाएगी, मतलब एक्स क्रॉस और टू आ जाएगा। तो एक्स क्रॉस टू की वैल्यू निकालोगे तो एक्स स्क्वायर प्लस टू का क्यूब टाइप का बन जाएगा। अब इसको बस सॉल्व कर लिए, सॉल्व कर लिए मतलब इसको बस सॉल्व करना होगा। तो एक्स की power four plus two x का square plus one plus one मतलब टू हो जाएगा, और एक्स स्क्वायर प्लस एट के बराबर, मतलब यहाँ से सॉल्व करेंगे तो एक्स की power four plus x square की जो वैल्यू आ रही है धमाकेदार आंसर आ रहा है सिक्स के बराबर। तो अगर कोई पूछे एक्स की power four plus x square कितना आ रहा है तो सिक्स आ रहा है। अब इस सिक्स वैल्यू को यहाँ पे पुट करना था और गेट the answer. तो टू साइन inverse के अंदर यहाँ पे आ जाएगा six minus two upon six plus two, तो ऊपर में आ रहा है फोर, नीचे में आ रहा है एट, तो कितना आ जाएगा टू साइन inverse के अंदर आ जाएगा वन बाई टू, है ना, फोर बाई एट है मतलब वन बाई टू है, तो आंसर आ जाएगा टू टाइम्स ऑफ यहाँ पे आ जाएगा पाई बाई सिक्स, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी पाई बाई थ्री। तो फाइनली आंसर कितना आ जाएगा पाई बाई थ्री आ जाएगा। तो I think आसान था। सिर्फ और सिर्फ तुम देखो जो लिखा हुआ था बस उसी कंडीशन को फॉलो करना है। जैसे यहाँ पे लिखा है x into y x square plus y cube है, तो मैंने क्या किया पहले एक्स इंटू वन निकाला, एक बार निकल गया, फिर x square plus one into one की वैल्यू निकाली, तो कितना आएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन का क्यूब। वन का क्यूब हमें पता है कि वो वन ही आ जाएगा, तो इसलिए यहाँ पे वन का क्यूब लिख लो चाहे वन का स्क्वायर लिख लो, सो ही फर्क नहीं पड़ेगा। वहां पे क्या है वन इंटू वन पहले निकाल लिया जो ब्रैकेट वाला पार्ट था, तो वन इंटू वन की वैल्यू कितनी आएगी वन स्क्वायर प्लस वन का क्यूब, तो टू आ जाएगा, तो एक्स डॉट टू आ जाएगा, तो एक्स डॉट टू कितना आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस एट आ जाएगा। इस साइड में सॉल्व किया तो एक्स की power four plus x two x का स्क्वायर प्लस टू आ जा रहा है, बाकी ये कैंसिल हो जा रहा है, तो एट माइनस टू की वैल्यू सिक्स आ रही है। अब इसको यहाँ पे पुट कर दिया तो six minus two upon six plus two that is four upon, तो यहाँ पे आएगा वन अपॉन।
इस तरीके से प्रॉब्लम को सिंप्लीफाई करना था, ठीक है। तो अब जैसे यहाँ पे तुम्हें दिख रहा है, देखो sine inverse of four by five, देखो यहाँ पे sine inverse of four by five, sine inverse of five by thirteen, sine inverse of sixteen by sixty five के बराबर। तुम चाहो तो इसको टेन में भी बना के कर सकते हो या इसको नॉर्मली भी sine inverse x plus sine inverse y भी लगा सकते हो। तो अगर तुम टेन में जिसको बनाओगे इसको टेन में, अगर ये टेन में बन जाएगा तो कितना बन जाएगा यहाँ पे, टेन में अगर बनाना है तो ये tan inverse of four by three बन जाएगा। ये अगर इसको टेन में बनाओगे तो कितना बन जाएगा, ये टेन में बन जाएगा फाइव बाई ट्वेल्व बन जाएगा। ये अगर टेन में बनाओगे तो कितना आएगा, देखो सिक्सटी, सिक्सटीन, सिक्सटी थ्री और सिक्सटी फाइव का यूनिट बनता है, तो सिक्सटीन, सिक्सटी थ्री और सिक्सटी फाइव का यूनिट बनता है। अब इसके बाद तुम क्या करो, यहाँ पे यहाँ पे फॉर्मूला एक्टिवेट करो। तो पहले क्या करोगे, एक्स वाई की वैल्यू चेक करोगे, एक्स वाई, एक्स वाई कितना आ रहा है, four by three into five by twelve, कितना आ रहा है, ट्वेंटी बाई थर्टी सिक्स आ रहा है, ट्वेंटी बाई थर्टी सिक्स, मतलब एक्स वाई की वैल्यू लेस देन वन आ रही है। तो सीधे सीधे यहाँ पे फॉर्मूला लगाओगे tan inverse of x minus y, x plus y upon one minus x y, मतलब सीधे सीधे फॉर्मूला। पहले अपन को चेक करना होता है, है ना, उसके बाद ही तुम यूनिट लगाओगे। तो one minus twenty upon thirty six के बराबर, one minus twenty upon thirty six. इसको सॉल्व कर लेते हैं तो नीचे I think denominator में आ रहा है सिक्सटीन, ऊपर सॉल्व करोगे तो यहां से सॉल्व करने के बाद तुम्हें सीधे सीधे ये वैल्यू आ जाएगी सिक्सटी थ्री अपॉन सिक्सटीन की वैल्यू, है ना। और ये कितना आ रहा है, टेन inverse के अंदर आ रहा है सिक्सटीन अपॉन सिक्सटी थ्री के बराबर। तो ये तो कॉट में भी बना सकते हो उसको। तो tan inverse x plus cot inverse x की वैल्यू, जैसे इसको कॉट में बनाओगे, कॉट inverse के अंदर सिक्सटी थ्री बाई सिक्सटीन, तो इन दोनों को सॉल्व करने के बाद आ जाएगा पाई बाई टू। तो ये कितना आ गया, पूरा सॉल्व करने के बाद इसको यूनिट को सॉल्व किया तो पाई बाई टू आ गया, बाकी टू टू पाई तो था ही, तो आंसर कितना आ जाएगा three pi by two, two pi minus pi by two, correct. सीधे सीधे फॉर्मूला देखो जेईई मेंस में अंदर दो हज़ार बीस फॉर्मूले वाले पार्ट हैं, कुछ नया नहीं करना है इसमें, ठीक है, सिंपल बेसिक बेसिक बस फॉर्मूले की फॉर्मूला लगाना चाहिए। तुम sine inverse x plus sine inverse y भी चेक कर सकते हो, उसमें तुम्हें चेक करना होता है x square plus y square greater than one वगैरह। टेन inverse में बनाने में थोड़ा सा आसान पड़ता है, इसलिए मैं हमेशा ये प्रेफर करता हूँ कि टेन inverse में बना ले तो उसमें थोड़ा सा थोड़ा सा हमें ईजी वाला पार्ट हो जाएगा। तो तुम देख रहे होगे किस किस टाइप के पीवाईक्यूज आ रहे हैं, कैसे कैसे ट्रैकिंग हो रही है, क्या क्या हो रहा है, है ना, ईजीनेस के लिए, है ना। हमेशा कोशिश किए, हमेशा ये कोशिश करना हमें कि अगर कोई साइन inverse वाली चीज़ है उसको हम टेन inverse में बना लें, और अगर मान लेते हैं जो टेन inverse में है तो उसमें टेन inverse में, तो tan inverse x plus tan inverse y, क्योंकि हमें दो तीन फॉर्मूले तो एटलीस्ट याद करने पड़ेंगे। एटलीस्ट हम tan inverse x plus tan inverse y वाला याद कर लें और tan inverse x minus tan inverse y, क्योंकि ये बहुत काम आएंगे। अगर x y greater than one है तो पाई प्लस करके आ जाएगा, अगर x y less than one है तब तो डायरेक्ट अपना प्रॉब्लम है। और sine inverse x plus sine inverse y वाले में उसमें क्या आ जाएगा कि जो है नॉर्मल आएगा अगर x square plus y square की वैल्यू लेस देन वन है, और अगर x square plus y square की वैल्यू ग्रेटर देन वन है उस केस में क्या आ जाएगा, पाई माइनस करके आ जाएगा ये, है ना। जैसे कि ये प्रॉब्लम तुम्हें दिख रही है कॉट inverse ऑफ दिस और टेन inverse ऑफ दिस, पूछा रहा साइन एक्स ये। तो सबसे पहला काम क्या होगा, इसको टेन में बना लेना, है ना, तो इसको टेन में बना लेते हैं। टेन मतलब ये चीज को टेन में बना लेते हैं। तो कोई भी चीज जैसे पीबीएच में बनाओगे तो ये बेस अपॉन परपेंडिकुलर है, तो इसको उल्टा लटका दोगे तो tan inverse में आ जाएगा, तो उल्टा लटका दो, उल्टा कर दो इसको, ये तो ये tan inverse के अंदर आ जाएगा अंडर रूट का one by cos alpha आ जाएगा, माइनस tan inverse के अंदर आ जाएगा under root of cos alpha आ जाएगा, इज इक्वल टू एक्स आ जाएगा। अब इसके बाद तुम क्या करोगे, फॉर्मूला एक्टिवेट करोगे, फॉर्मूले मतलब tan inverse x minus tan inverse y वाले फॉर्मूले एक्टिवेट करोगे। कर लो भाई फॉर्मूले, तो कर लिए यहाँ पे, तो one upon under root of cos alpha minus sign के साथ under root of cos alpha plus one plus यहाँ पे आएगा under root of cos alpha into under root of cos alpha is equal to x. Tan inverse x minus tan inverse y is tan inverse of x minus y upon one plus x y, है ना। तो ये फॉर्मूला अपना एक्टिवेट हुआ। उसके बाद तुम देखोगे tan इधर चले जाएगा, इधर भेज दो इसको, चल भाई निकल यहाँ से, तो यहाँ पे आ जाएगा tan x आ जाएगा। अब इधर भी क्या आ जाएगा देखो, तो एलसीएम वगैरह ले लो, तो एलसीएम वगैरह लोगे कितना आ जाएगा, one minus cos alpha divided by आ जाएगा टू अंडर रूट के अंदर कॉस अल्फा के बराबर। तो ये tan x आया, बट मेरे को तो tan x चाहिए ना, मेरे को तो tan x चाहिए, तो हम पीबीएस ट्रायंगल बनाएंगे। जब तुम पीबीएस का ट्रायंगल बनाओगे तो ये तो पी है, ये बेस है, तो हाइपोटेनस जो आ जाएगा वो वन प्लस कॉस अल्फा का आ जाएगा। हमेशा जब भी वन माइनस कॉस अल्फा और जैसे one minus x upon two root x है तो ये वन प्लस एक्स के बराबर ही आएगा। स्क्वायर करके ओपन कर लो, तो स्क्वायर करोगे ना इसको, one square plus cos square alpha minus two cos alpha plus cos four alpha, तो ये क्या आ जाएगा, परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा, one plus cos square alpha plus two cos alpha, तो इसलिए वन प्लस कॉस अल्फा बचेगा। साइन एक्स के केस में यहाँ पे हाइपोटेनस जो आ जाएगा one minus cos alpha upon one plus cos alpha. अब बेहतरीन तरीके से देखो, वन माइनस कॉस अल्फा क्या होता है, two sine square alpha by two, one plus cos alpha क्या होता है, two cos square alpha by two. देखो यहाँ पे आ रहा है two sine square alpha by two और कितना आ रहा है वन प्लस कॉस अल्फा आ रहा है two cos square alpha by two. हो गया answer की नहीं? answer देख, answer देख, तो देख tan square alpha by two आ रहा है, देखिए answer पड़ा, ये पड़ा होगा कहीं ना कहीं ढूंढना पड़ेगा बस। ये देखिए काफी आसान है, कोई भी चीज को बस एक ही फॉर्म में लेके आना है। कॉट inverse एक्स है तो उसको tan inverse में लेके आओ, सॉल्व कर, या तो tan inverse को कॉट inverse में लेके आओ। जैसे कि पुराना वाला प्रॉब्लम बताया पीवाईक्यू वाला, तो साइन inverse वाली चीज थी उसको अपन ने tan inverse में बना के, क्योंकि tan inverse के फॉर्मुले थोड़े से आसान पड़ जाते हैं, इसलिए अपन tan inverse में बनाएंगे, राइट। एक पीवाईक्यू है ये भी, तो इसको तुम एक बार ट्राई कर लेना, काफी आसान है। इसमें तो सिर्फ और सिर्फ लगाना है sine inverse x plus cos inverse x pi by two आता है, तो ये कब पाई बाई टू आता है, जब इसकी वैल्यू भी वन हो जाए और इसकी वैल्यू भी वन हो जाए, तभी ये पाई बाई टू आएगा ना। तो इसको बस इसको और इसको, या तो तुम इसको बराबर भी कर सकते हो, क्योंकि इधर जाएगा तो ये साइन inverse एक्स बन जाएगा ना, इधर जाएगा तो ये साइन inverse एक्स बन जाएगा। इसे उधर भेज दो, देखो सर सॉल्व करके दिखाते हैं। देखो साइन inverse के अंदर आ गया x minus x square by two, फिर ये कितना आ जाएगा x cube by four and so on. ये इसको उधर ले जाओ तो ये pi by two minus cos inverse के अंदर एक्स स्क्वायर माइनस एक्स की power four by two and so on. तो pi by two minus cos Cos inverse x by two को क्या करोगे, साइन inverse में लिख लोगे। तो sine inverse of x square minus x की power four by two and so on. अब देखो ये वाली चीज है और ये वाली चीज है, तो यहाँ पे ना एक सीरीज सी तुम्हें दिख रही होगी बाइनोमियल की, सॉरी जीपी की तुम्हें सीरीज दिख रही होगी। फर्स्ट टर्म दिख रहा होगा और जो कॉमन रेशियो जो है जो है माइनस एक्स बाई टू का दिख रहा होगा। तो इसमें जीपी लगाओगे तो क्या आ जाएगा, a upon one minus r. वहां पे भी जब तुम जीपी लगाओगे तो क्या आ जाएगा, a upon one minus r, बस खत्म। ये a upon one minus r. यहां से क्या होगा, एक्स की वैल्यूज बस सॉल्व करनी थी और आंसर आ जाता। जो भी एक्स की वैल्यू आएगी वो जीरो और रूट टू के बीच में आएगा। जो मॉड एक्स होगा वो जीरो से लेकर रूट टू तक। ये इसलिए दिया हुआ है ताकि अपन जीपी लगा पाए। एस इन्फिनिटी का फॉर्मूला आता है ना a upon one minus r, तो वो तभी वैलिड होता है जब आर की वैल्यू जो है वो माइनस वन टू वन होनी चाहिए, है ना, तभी वैलिड होता है। एस इन्फिनिटी का जो फॉर्मूला लगाते हैं a upon one minus r, इसीलिए दिया हुआ है बस। बाकी इसको आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लो, आ जाएगा one plus x square by two आ गया, यहां से आ जाएगा x plus x square by two आना चाहिए। I think solve करोगे तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे कायदे से वन आनी चाहिए, है ना। एक जीरो आएगी तो अपन उठा नहीं पाएंगे क्योंकि एक्स एक्स मैंने कैंसिल कर दिया ना, तो वहां से एक रूट जीरो भी आ चुका है, तो जीरो अपन उठाएंगे नहीं, बाकी में एक्स की वैल्यू वन में ये हमारा सेटिस्फाई कर रहा है। वन रख के भी देख लो, वन यहाँ पे सेटिस्फाई भी कर रहा है। यहाँ पे देखो one minus one by two plus one by four, one minus one by two plus one by four, satisfy कर रहा है। कई लोग सेटिस्फाई करके आंसर निकाल देंगे। माइनस वन नहीं करेगा, इसमें तो करेगा उसमें नहीं करेगा, है ना। तो ऑप्शन से भी दिख रहा है कि ऑप्शन जो आएगा वो बी वाली कैटेगरी का आएगा। तो ये भी हमारा एक पी वाई क्यू था ये, है ना, ये देख लिया। तो अब देख लो इसमें ना ये टाइप की प्रॉब्लम्स है तो किस टाइप की, हर एक टाइप की प्रॉब्लम तुम्हें करा दे रहा है जितनी मैक्सिमम अपन कर पाए, ताकि अपन जो है सवालों में कहीं उलझे ही नहीं है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है ए एक्स का स्क्वायर लिखा हुआ है, फिर साइन inverse के अंदर लिखा हुआ है, फिर कॉस inverse के अंदर लिखा हुआ है हैज द रियल सॉल्यूशन, तो इसका आंसर आना चाहिए रियल सॉल्यूशन आना चाहिए। अब अगर तुम साइन inverse के अंदर अगर ध्यान से देखने की कोशिश करोगे ना, यहाँ पे इस सवाल में अगर तुम ध्यान से देखने की कोशिश करोगे तो साइन inverse के अंदर जो लिखा हुआ है, यहाँ पे मामला लिखा हुआ है x minus one square plus one था ये, है ना। अगर यहां पे देखोगे ध्यान से तो ये लिखा हुआ है कॉस inverse के अंदर लिखा हुआ है x minus one square plus one था ये। तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू की बात करें तो चलो वो लंबी चली जाएगी, मिनिमम वैल्यू की बात करूं इस क्वाड्रेटिक की मिनिमम वैल्यू तो वन ही आ सकती है। क्यों? क्योंकि ये तो हमेशा जीरो ही आएगा, इससे कम थोड़ी नहीं आएगा। तो ये जीरो प्लस वन ही जा सकता है, ये भी जीरो प्लस वन जा सकता है। और अगर मैं साइन inverse वन की बात करूं, वन इतना ही ये एग्जिस्ट कर पाएगा, क्योंकि अगर तुमने एक्स की वैल्यू ज्यादा कर दी तो साइन inverse वाला मना कर देगा। क्यों? क्योंकि साइन inverse वाली में वैल्यू जो आती है, मैक्सिमम वैल्यू आती है वो वन ही आती है, वन से ज्यादा नहीं आ सकता। मतलब ये इक्वेशन तभी ट्रू आएगी जब एक्स की वैल्यू वन होगी, बस, और कोई तरीका नहीं है। तो ए प्लस यहाँ पे आ जाएगा साइन inverse वन, बस ए एक्स की वैल्यू वन डाल दो। वन इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि इससे ज्यादा कुछ उठा ही नहीं पाएगा, उठा ही नहीं पाएगा, उठा ही नहीं पाएगा। तो a plus pi by two is equal to zero, a की वैल्यू यहाँ पे सॉल्व करोगे तो माइनस पाई बाई टू आ जाएगी, बी आ जाएगा ये, है ना। तो अगर मैक्सिमम वाले सवाल आए जैसे डोमेन के अंदर दिया हुआ तो इस तरीके से बनाओगे। वैसे अगर तुम क्वाड्रेटिक भी निकालोगे तो इसका डी निगेटिव आएगा, है ना, डी निगेटिव आएगा हमेशा, ये इंक्रीजिंग मतलब ऊपर की तरफ ग्राफ जाने वाला है, तो क्वाड्रेटिक तो हमेशा ग्रेटर देन जीरो आएगी, तो मिनिमम वैल्यू जो आ जाती है वो minus b by four है, और मैक्सिमम वैल्यू तो अपने पास इन्फिनिटी में चले जाती है। तो माइनस बी बाई जो है minus b by two A minus d by four A होती है, तो बस वही वैल्यू निकाली गई है उसमें, है ना, करेक्ट। नहीं भी चाहो तो परफेक्ट स्क्वायर बना के कर लो, या डिफ्रेंशिएशन से भी बहुत सारे तरीके होते हैं इसको मिनिमम मैक्सिमम निकालने के, ठीक है। तो ये भी टाइप के प्रॉब्लम आते हैं, सेम यही प्रॉब्लम है जो कि तुम ट्राई कर लेना तो होमवर्क। सेम इसी टाइप का प्रॉब्लम है, इसी टाइप का ही प्रॉब्लम है, इसमें वैल्यू बतानी थी सेक स्क्वायर एक्स की। देखो ये लिखा हुआ है साइन inverse के अंदर, देखो लिखा हुआ है, देखो फिर ये लिखा हुआ है और ये लिखा हुआ है, तो ये मैक्सिमम कहाँ तक जाएगा, वन ही तक जाता है, तो ए को क्या बनना पड़ेगा, लो आंसर भी बता देते हैं। ए का एक ही तरीका है कि जीरो बनना पड़ेगा, और कोई तरीका है? कोई तरीका ही नहीं है, मतलब इससे ज़्यादा तुम बना नहीं पाओगे ना, एक ही वैल्यू वन लोगे तो हो ही नहीं पाएगा, सॉल्व ही नहीं हो पाएगा, तो क्यों करेंगे अपन, है ना। तो सेम टाइप का यूनिट जो है मैंने तुम्हें बता दिया ताकि तुम इसको कर लो। बाकी ये रेंज वाले टाइप के थे, ये वाले रेंज टाइप के प्रॉब्लम, ये रेंज टाइप के तो प्रॉब्लम अपन ने जो है तुम्हें बता दी थी, है ना, कि sine inverse x plus cos inverse y plus sine inverse z जो आएगा वो टू पाई के बराबर है, है ना। रेंज टाइप के मतलब मैक्सिमम मिनिमम वाले सवाल जो थे वो ये वाले टाइप के सवाल आते हैं, जैसे ये लिखा हुआ है sine inverse x plus cos inverse y plus यहाँ पे लिखा हुआ है sine inverse z is equal to two pi. तो मैक्सिमम मिनिमम वाले टाइप के तो मैं सवाल बता दिए थे कि ये वाली वैल्यू जो आएगी माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू आएगा, या तो ये मैक्सिमम पे जाएगा या तो मिनिमम पे जाएगा, या तो ये मैक्सिमम पे जाएगा या तो ये मिनिमम पे जाएगा। तो माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू तक है ये, है ना। ये वैल्यू क्या है, जीरो से लेके पाई तक है, है ना, और वो वाली वैल्यू क्या है, माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू तक। तो ये एक ही कंडीशन में ट्रू आ सकता है, एक ही कंडीशन, जब साइन inverse एक्स की वैल्यू जो आ जाए पाई बाई टू आ जाए, है ना, और कॉस inverse वाई की वैल्यू जो आ जाए वो भी पाई बाई टू पाई आ जाए, और साइन inverse जेड की वैल्यू जो आ जाए वो पाई बाई टू आ जाए। ये एक ही कंडीशन में ट्रू आ सकता है, और कोई कंडीशन में मेरा ये ट्रू ही नहीं आ पाएगा, और कोई कंडीशन में ट्रू नहीं आएगा, क्योंकि अगर तुमने एक को बढ़ाने की कोशिश की तो दूसरा वाला बेचारा मना कर देगा, उठा ही नहीं पाएगा, और उठा भी नहीं पाओगे। तो मान लो तुमने इसको बोला जो है इसको मान लो कम कर देते हैं, पाई बाई टू कर देते हैं, तो ये वाले नहीं उठा पाएंगे, नहीं मना कर देंगे, क्योंकि भाई मैक्सिमम टू पाई है वो कहाँ उठा पाएगा। तो या तो इसमें मैक्सिमम वाले सवाल आते हैं तो मिनिमम वाले, जैसे तीन चार लिखे हैं तो इसी तरीके से अप्रोच होगा। यहाँ फॉर्मूले मत लगाने लगना sine inverse x plus sine inverse y, मैं इसलिए बस बता रहा हूँ, ये रीजन ही है। तो एक्स की वैल्यू यहाँ से वन आ जाएगी, जेड की वैल्यू वन आ जाएगी, और वाई की वैल्यू यहाँ पे कॉस पाई है तो माइनस वन आ जाएगा, तो वन माइनस वन और वन आ जाएगा, नंबर ऑफ ट्रिपलेट हो गया, एक ही ट्रिपलेट आएगा, वन माइनस वन और वन वाला, ठीक है। अब इसमें ना वो Summation Of Series वाली भी प्रॉब्लम आती है ना। अभी तक तुमने देखा क्या, फॉर्मुलेज वाले देखा, प्रॉपर्टीज वाला देखा, प्रॉपर्टीज का कैसे कमाल दिखाते हैं, tan inverse x plus tan inverse y या cos inverse x plus cos inverse y या sine inverse x plus sine inverse y, ये सब फॉर्मुलेज तुम्हें ध्यान रखने पड़ेंगे। साइन inverse साइन एक्स के जो ग्राफ थे, या साइन inverse और माइनस एक्स क्या होता है, कॉस inverse और माइनस एक्स क्या आता है, टैन inverse और माइनस एक्स क्या आता है, बहुत सारी चीजें। तो जैसे जैसे ट्रिग्नोमेट्री तुम्हें पता है इतने सारे फॉर्मुलेज होते हैं, फॉर्मुलेज के बिना काम नहीं होगा। समेशन वाली सीरीज थोड़े से आसान होते हैं, और यहीं से ना जेई में काफी सवाल उठाए जाते हैं, मतलब जेई में अभी रिसेंट में ट्रेंडिंग में है ये, ट्रेंडिंग में तो ट्रेंडिंग वाले चीजों को थोड़ा सा ज्यादा पकड़ना पड़ता है।
समेशन मतलब जैसे tan inverse की एक सीरीज दी होगी, कभी कॉट inverse की सीरीज दी होगी, कभी साइन inverse की सीरीज दी होगी, तो ऐसे प्रॉब्लम्स को कैसे तरीके से अप्रोच करेंगे। इसमें मेनली यूज होगा अपना ना सीक्वेंस एंड सीरीज में वीएन मेथड पढ़ते हैं तो उस पार्ट का यूज होगा। वीएन मतलब मतलब होता है मेथड ऑफ डिफरेंस, बताएंगे तुम्हें कैसे इसको लगाएंगे। तो वीएन मेथड का मेनली यूज होगा और इसे अपन एक और नाम से कहते हैं मेथड ऑफ डिफरेंस। तो डिफरेंस प्रिंसिपल से हमें क्या करना होगा, सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट और लास्ट को अपन को कैप्चर करना होता है ना। कैसे अपन कैप्चर करेंगे उस वाले पार्ट में भी आएंगे। मेनली मैंने बता दिया कि Summation Of Series में वीएन मेथड लगेगा, फर्स्ट और लास्ट को मेनली अपन को सोचना होगा और ये जेई में भी आते हैं, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। मैं पहला सवाल लगा के दिखा रहा हूं कैसे इस सवाल को करेंगे, तो इससे थोड़ा सा क्लियर होगा कि क्या क्या टाइप के सवाल आते हैं। जेई में इसमें लिखा हुआ है ट्वेंटी ट्वेंटी में, इसमें लिखा हुआ था कि सम निकालना है किसका, टेन टर्म्स का हमें सम निकालना है। सम किसका, दस टर्म का हमें सम निकालना है। ये एक वैल्यू दी हुई थी, तुम्हें अगर आता है तो गुड इनफ, नहीं आता तो देखो कैसे इसको सॉल्व करते हैं, है ना। हमेशा जैसे मान लो ये लिखा हुआ है, मैं मेथड बता देता हूँ करना कैसे है, ऐसे टाइप के प्रॉब्लम को कैप्चर कैसे करोगे। देखिए सबसे पहला काम क्या होगा तुम्हें, सबसे पहला काम अगर मान लेते हैं ये सीरीज साइन inverse में दी होगी या कॉस inverse में दी होगी या किसी में भी दी है, तो पहला काम यही है कि इसको tan inverse में बनाना है। पहला काम तो हमारा वेरी फर्स्ट काम क्या रहेगा, इसको tan inverse में बनाना। अगर बना बनाया है तो सही है, बना बनाया है, है ना। अब जब बना बनाया हो गया तो हमारा हमेशा काम क्या होगा, ये बन गया, जैसे बना बनाया इसमें मिला है तो बहुत बढ़िया। हमारा दूसरा काम क्या है, अब ना मेरे को ऐसा कुछ सोचना है, ये फॉर्मूले को हमें बनाना है, इसको हर एक में एक एक में ये फॉर्मूला एक्टिवेट करना है। X minus y upon one plus x y जो होता है वो होता है tan inverse x minus tan inverse y. हर एक प्रॉब्लम में तुम्हें इसी तरीके से इसको अप्रोच करना है, है ना। तो ध्यान से सुनना, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है ये वाला पार्ट ये। तो अगर tan inverse के अंदर x minus y upon लिख दिए वन प्लस एक्स वाई, तो ये हमें फॉर्मूले का सोचने का अंदाज होगा। पहले तो अपन को tan inverse में बनाना है, बना लिया, बना बनाया है। दूसरा अंदाज ये होगा, तो हमेशा क्या होगा, तुम्हें क्या करना है, यहां पे मल्टीप्लाई, जैसे वन तो यहां पे लिखना है, यहां पे मल्टीप्लाई वाला पार्ट आ गया, मतलब एक्स वाई वाला पार्ट आ गया, और ऊपर में क्या है वो डिफरेंस बनना चाहिए। जैसे एक्स वाई लिखा है तो वहां पे डिफरेंस बनेगा एक्स माइनस वाई का। देखो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है tan inverse one by three लिखा है, लिखा है, तो हम इसको कैसे करेंगे देखना यहाँ पे, तो इसको ऐसे लिख रहा हूं, देखो ये tan inverse के अंदर लिख रहा हूं one upon one plus two लिख रहा हूं, लिख दिया one upon one plus two, क्योंकि मेरे को ये फॉर्मूला बनाना है इसलिए मैं इसको वन प्लस टू लिख रहा हूं, वन नीचे लिखना ही है। अब इसके बाद देखो इस वाले पार्ट को, ये टू को क्या कर सकते हैं, वन इंटू टू लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना one into two. One into two में देखो जैसे एक्स इंटू वाई है, वहां पे क्या बनाना है एक्स माइनस वाई, हमेशा ऊपर में डिफरेंस बैठा होगा, पक्का बैठा होगा, तो डिफरेंस बैठा टू माइनस वन, लग गया ना फॉर्मूला, लग गया कि नहीं? देखो ध्यान से देखो, ये देखो इसको ऐसे लिख दे तो कितना अच्छा लगा, देखो ऐसे बना के नहीं देगा, ऐसे तुम्हें सोचना होगा, अच्छा अच्छा ये चीज है, ये गजब काम हो गया। देखिए भौकाली काम हो चुका है, tan inverse के अंदर हो चुका है two minus one upon one plus two, तो इसका मतलब आ चुका है ये tan inverse two minus tan inverse one आ गया, हो गया। देखो कितना आसान हो गया।
बस दो तीन ही बनाओगे तुम्हें खुद से कैप्चर हो जाएगा। अब जैसे इसमें सोचो सेवन में, तो सेवन में क्या करेंगे, वन प्लस सिक्स लिखेंगे, लिखेंगे ही नहीं, सोचो ना इतना, इतना तो सोचना आता होगा ना यार भाई, इतना तो करना पड़ेगा ना, तो वन प्लस सिक्स आ जाएगा। अब जो सिक्स वाला पार्ट है उसको कैसे लिख सकते हो, टू इंटू थ्री लिख सकते हो। ये जो सिक्स है इसको लिख सकते हैं टू इंटू थ्री, ये जो वन है यहाँ पे लिख सकते हो थ्री माइनस टू। देखो बन रहा है कि नहीं, देखो चेन मिल रही है, देखो tan inverse three minus tan inverse two. अब देखो नेक्स्ट तुम्हें समझ में आ रहा होगा, देखो टू और वन आ रहा है सर, फिर थ्री और टू आ जाएगा, उसके बाद सर फोर और थ्री आएगा पक्का। हाँ हाँ सोचो, देखो दस तक जाना है तो दसवें टर्म में क्या आएगा, जैसे पहले में क्या आया tan inverse two minus tan inverse one आया, तो जब दसवें वाले में क्या आएगा, दसवें वाले में तुम्हें समझ में आ रहा है कि tan inverse eleven minus tan inverse ten आएगा। क्यों, जैसे वन में स्टार्ट हुआ तो टू वन आया, एक बढ़ा गया है यहाँ पे, फिर यहाँ पे देखो बढ़ा गया है, बढ़ा गया है। अब जब तुम सबको ऐड करोगे तो तुम्हें सिर्फ फर्स्ट और लास्ट बचेगा। जैसे ऐड करोगे, इन दोनों को ऐड करोगे तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा, फिर इसके बाद ये ये भी कैंसिल करेगा, सब कैंसिल करेंगे, तो हमेशा क्या होगा, ये बच जाएगा और ये प्राणी बच जाएगा। तो हमेशा क्या होंगे, दो टर्म तुम्हें बच जाएंगे, फर्स्ट और लास्ट वाले, बस। जैसे इसमें ये बच रहा है और ये बच रहा है, बस। अब answer, answer और सीधे फिर answer लिखना है, tan inverse eleven minus tan inverse one बच रहा है। इसको सॉल्व कर लो, देखो tan inverse eleven minus tan inverse one, इसको सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, tan inverse के अंदर x minus y upon one plus x y. Solve कर लिए कितना आ जाएगा, tan inverse के अंदर x minus y upon one plus x y, ये वैल्यू आ रही है फाइव बाई सिक्स। तो मतलब हमें तो ये वैल्यू निकालनी थी, थी हमें तो निकालना था tan ऑफ tan s, इसको रख दो यहाँ पे, तो ये आ जाएगा tan के अंदर tan inverse of five by six, तो ये कैंसिल हो जाएगा tan tan, और फाइनली answer आ जाएगा फाइव बाई सिक्स। ये हमारा फाइनल answer आ जाएगा जेईई मेंस दो हज़ार बीस। हम इसलिए ट्राई कर रहे हैं कि मैक्सिमम से मैक्सिमम तुम पीवाईक्यू देखो, पीवाईक्यू देखने से पता चलता है यार किस टाइप का सवाल मेन बनता है, समझ रहे हो। देख लो एक बार, tan inverse of x minus y upon one plus x y. और हमें बस एक चीज ये सोचना था कि हम किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। I think ये सवाल बनना चाहिए, बस फर्स्ट और लास्ट। अभी और सवाल करेंगे थोड़ा, जब तक बनेगी नहीं बात तब तक अपन इस सवाल को करते ही रहेंगे, करते ही रहेंगे, है ना। जैसे कि ये सवाल तुम्हें दिख रहा है, m की वैल्यू वन से लेके n तक, और यहाँ पे लिखा हुआ है tan inverse के अंदर लिखा हुआ है टू एम अपॉन, फिर लिखा हुआ है उसके बाद क्या लिखा हुआ है अपने पास, m की power four plus m square plus two type का लिखा हुआ है, है ना। तो हमेशा क्या होगा, फॉर्मूले में क्या लगाना है, tan inverse of x minus y upon one plus x y type का बनाना है, हमेशा यही याद रखिए, है ना। तो ये बनाना पड़ेगा, कैसे बनाओगे सोचो, कैसे बनाओगे, देखो ध्यान से देखो, यहाँ पे वो नीचे तो वन बनाना ही पड़ेगा, तो नीचे वन तो बनाओगे भाई, है ना। तो नीचे वन आ जाएगा तो वन प्लस क्या आ जाएगा, one plus m plus m square plus m की पावर फोर। इतना तो देखो बना लोगे, ये चीज तो कंफर्टेबल है, ये चीज आना चाहिए। अब हमारे पास ना फैक्टराइजेशन होता है इस चीज का, अच्छा फैक्टराइजेशन होता है, जिसको पता है तो बहुत बढ़िया क्लिक कर गया होगा तुरंत, जिसको नहीं पता है तो इसका फैक्टराइजेशन होता है। कैसे फैक्टराइजेशन आता है देखो, एक्स स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर, इसका जो फैक्टराइजेशन आता है वो ये आता है, x square plus one minus x और x square plus one plus x के बराबर। तो ये इसका ये फैक्टराइजेशन आता है। इस फैक्टराइजेशन का यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ये ना फैक्टर इसके ये मिल जाएंगे, m square minus m plus one, m square plus m plus one, ये डिफरेंस है वहां पे। ऊपर ध्यान से देखो डिफरेंस बैठा हुआ है, कैसे डिफरेंस देखो ध्यान से देखो, ये चीजें बहुत ध्यान से देने की जरूरत है। देखो डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा, m square plus m plus one minus m square minus m plus one, ये डिफरेंस, क्योंकि वो डिफरेंस ही वहां पे बनेगा, है ना। हमेशा याद रखें वन प्लस करके जो लिखा है तो तुम्हें डिफरेंस ही बना के देगा। अब इसके बाद वन प्लस यहाँ पे आ जाएगा m square minus m plus one और क्या आ जाएगा m square plus m plus one, खत्म। अब हमेशा क्या होगा, फर्स्ट और लास्ट डालना है। देखिए हम आसान बता देते कैसे तुम फर्स्ट और लास्ट डालोगे। यहाँ पे आ जाएगा tan inverse के अंदर आ जाएगा m square plus m plus one minus sign के साथ tan inverse of m square minus m plus one, है ना। आसान करने के लिए क्या है, m की वैल्यूज जो है फर्स्ट और लास्ट ही डालना है, तो हम क्या करेंगे, इजी कन्वीनियंट करने के लिए n यहाँ पे डाल देते हैं, इजी कन्वीनियंट करने के लिए वन यहाँ पे डाल देते हैं, है ना। वरना तुम सब पुट कर सकते हो, जैसे वन पुट करो, टू पुट करो, थ्री पुट करो, फाइव पुट करो, कटते ही जाएगा, कटते ही जाएगा सारी वैल्यूज। हमेशा क्या रखे, देखिए बड़ा वाला यहाँ पे, छोटी वाली यहाँ पे, अगर वैल्यू ज्यादा है तो यहाँ पे वैल्यू ज्यादा है ना, m square plus m plus one ज्यादा दिख रहा है, तो एन यहाँ पे जाएगा और वन यहाँ पे जाएगा। रख दो एक बार, रखोगे तो क्या आ जाएगा, tan inverse के अंदर आ जाएगा यहाँ पे n square plus n plus one आ गया, माइनस साइन के साथ यहाँ पे आ जाएगा वन आ जाएगा। क्यों? क्योंकि वन यहाँ पे पुट करो तो one minus one plus one कितना बचेगा, वन बचेगा। अब इसके बाद आई थिंक फिर से फॉर्मूला लगा के हमें फाइनल आंसर निकालना पड़ेगा, क्योंकि फाइनल आंसर है नहीं, तो यहीं पे अपन फॉर्मूला लगा लेते हैं। तो आ जाएगा x minus y upon x plus y, तो आ जाएगा वन प्लस ये आ जाएगा n square plus n plus one. Finally answer आ जाएगा tan inverse के अंदर एन स्क्वायर प्लस एन और n square plus n plus two के बराबर, है ना। सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूले लगाने थे, कौन से, यहाँ पे जो एक्स वाई वाला पार्ट है वो वहां पे डिफरेंस क्रिएट होगा। फैक्टराइजेशन का बस पार्ट लगाना था कि भाई x square plus x plus one है तो x square minus x plus one है, ऊपर पक्का डिफरेंस क्रिएट होगा। तो जैसे भी मान लो अगर ये पता रहे कि फैक्टराइजेशन, तब तो ये आसान है, और हमेशा फिर वीएन टाइप का बन जाएगा। ये वीएन मेथड ही होता है, मेथड और डिफरेंस कैंसिल हो जाता है। तो हमने फर्स्ट यहाँ पे डाल दिया, बड़ी वैल्यू ये, है ना। तो चार सवाल और बनाते हैं ताकि थोड़ी सी और क्लैरिटी बने किस तरीके से आता है। पीवाईक्यूज देखते हैं तो थोड़ा सा अच्छा फील होता है। ये एक ऐसा पीवाईक्यू है कि जेई एडवांस में भी आया, जेई मेंस में भी आया, बहुत इंपॉर्टेंट पीवाईक्यू है। देखिए क्या लिखा है यहाँ पे, कॉट के अंदर लिखा हुआ है, कॉट inverse ऑफ लिखा हुआ है, समेशन में लिखा है n is equal to one से लेके टू पी तक ये, है ना। तो सबसे पहला काम क्या होगा, सबसे पहला काम पहले हम लोग हमेशा जब भी ऐसी टाइप की प्रॉब्लम आएगी तो पहले ब्रैकेट से स्टार्ट करेंगे, ब्रैकेट से। तो हमेशा ध्यान रखना पहले ये ब्रैकेट से स्टार्ट होगा, ब्रैकेट, ब्रैकेट समझते हो, पहले ये अंदर वाला मामला सेट होगा, ये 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 छोटा वाला ब्रैकेट सॉल्व होगा। अब छोटे वाले ब्रैकेट को कैसे सॉल्व करोगे, पहले टू को बाहर निकालोगे, आजा टू बाहर आजा, टू बाहर आजा, टू बाहर आजा, पहले टू वाले को संभालते हैं अपन ये। तो समेशन के अंदर आ गया, देखो p is equal to one से लेके एन तक p आ गया।
ये समेशन ऑफ नेचुरल नंबर लिखा हुआ है, वन से लेके एन तक को ऐड करना है, तो कितना आता है two n two n into n plus one by two आ गया। तो यहाँ पे टू टू कैंसिल हो गया, तो कितना आ गया यहाँ पे एन स्क्वायर प्लस एन आ गया, बहुत बढ़िया। यहाँ पे आ गया एन स्क्वायर प्लस एन आ गया, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। यहाँ से वैल्यू कितनी आ गई, कॉट inverse के अंदर आ गया, देखिए कॉट inverse के अंदर आ चुका है, कॉट inverse के अंदर ये आ चुका है n square plus n plus one के बराबर। और मैंने कहा क्या था, अगर कभी भी कॉट inverse वाली चीज दिखे तो क्या करना है तुम्हें, टैन inverse में बना देना है। थोड़ा सा आसान पड़ता है इसीलिए, है ना, आसान पड़ता है, बस आसानी करने के लिए। तो ये टैन inverse के अंदर आ जाएगा one upon one plus n square plus n के बराबर, है ना। अब सोचने में सही जाएगा, देखो सोचो कैसे, यहाँ पे एक्स वाई वाला टर्म वन तो बना है, एक्स वाई वाला टर्म निकालो इसमें से एन, तो n into n plus one आ जाएगा। और ऊपर वाले में वन देखो, वन क्या होगा, वन, तो ये वन को लिख सकते हैं n plus one minus n की तरह। देखो बन गया, देखो बन गया, देखो बना बना मिल गया। टैन inverse के अंदर x minus y upon one plus x y, ये बन के ही आएगा, बन के ही आएगा भाई, है ना। ये आ जाएगा टैन inverse के अंदर आ जाएगा, देखो एन प्लस वन माइनस कितना आ जाएगा टैन inverse वन की तरह, ठीक है। अब क्या करना है, बस फर्स्ट और लास्ट की वैल्यू डालनी है। फर्स्ट और लास्ट क्या है तुम्हारे पास, एन की वैल्यू वन से लेकर उन्नीस है। बस आसान करने के लिए देखो यहाँ पे बड़ा लिखा है, वैल्यूज भी ऊपर में भी छोटी है बड़ी है, सब मामला फिट है। बस तुम्हें क्या करना है, यहाँ पे नाइनटीन डाल देना, यहाँ पे वन डाल देना हमेशा, वरना तुम वैल्यूज डाल के डाल भी सकते हो वन टू थ्री। मेरे लिए थोड़ा, हम लोगों के लिए थोड़ा सा आसान हो जाता है, इसलिए ये डाल देंगे tan inverse twenty minus tan inverse of one. अब क्या करना है, सीधे फॉर्मूला एक्टिवेट करना है, tan inverse x minus tan inverse y. देखिए अब ठीक है, सवाल बनाना थोड़ा समय लग गया, x x minus y upon one plus x y बनेगा तो कितना आ जाएगा nineteen upon one plus twenty के बराबर। I think solve करोगे तो यहाँ पे सॉल्व करने के बाद क्या आ जाएगा, टैन inverse के अंदर आ जाएगा नाइनटीन बाई ट्वेंटी वन। तो ये nineteen by twenty one solve करने के बाद आएगा। हमें तो यहाँ पे कॉट लिखा हुआ है, है ना, तो यहाँ पे ऐसे सॉल्व हो चुका है, सवाल ऐसा बन चुका है। कॉट के अंदर आ जाएगा टैन inverse के अंदर नाइनटीन बाई ट्वेंटी वन, ये आ गया। बट हमें तो cot of cot inverse x चाहिए, यही चाहिए ना, तो हम क्या करेंगे, इसको पलट देंगे, टैन inverse वाली चीज को कॉट inverse में बनाना, पलट दो, तभी तो यहाँ परपेंडिकुलर अपॉन बेस है तो बेस अपॉन परपेंडिकुलर बन जाएगा। तो ये ट्वेंटी वन अपॉन नाइनटीन है, कैंसिल कैंसिल, और ट्वेंटी वन अपॉन नाइनटीन ये पड़ा। आसान है। ऐसे ही टाइप का प्रॉब्लम जेई में पहले भी आ चुका है, मैं जेई एडवांस में भी उसी को इन्होंने जेई मेंस में फ्रेम करके डाला था, है ना आसान। तो देख चुके हो, अब तुम्हें कुछ सवाल दे देते हैं ताकि तुम भी सॉल्व करना, थोड़ा सा फील होगा कि यार कैसे करना है। तो ये एक होमवर्क में अपन रख लेते हैं ना, होमवर्क में ये प्रॉब्लम है, कैसे ये करोगे मैं थोड़ा हिंट भी देता हूँ। जैसे यहाँ पे लिखा है ना टू की power two x plus one, इसको तोड़ लेना ऐसे करके, देखो टू की पावर एक्स इंटू टू की पावर एक्स प्लस वन। ऐसा तोड़ने से क्या होगा ना, जो ऊपर में बैठा हुआ आदमी है ना, ऊपर में बैठा हुआ, वो उसका डिफरेंस बैठा है। पहला पार्ट बस यही सोचना है, डिफरेंस मतलब जैसे तुम डिफरेंस लोगे टू की power x plus one minus two की पावर एक्स, तो ये टू की पावर एक्स होता है, है ना। तो ये डिफरेंस यहाँ पे बैठा हुआ है बस ऊपर में, बस हो गया, काफी कुछ तो बता ही दिया। फर्स्ट और लास्ट बचेगा आराम से, जैसे आर की वैल्यू जीरो और आर की वैल्यू एन तक इसको सॉल्व करना होगा ये, है ना।
ये जेईई मेंस का एक प्रॉब्लम था, थोड़ा सा ये डिफरेंट टाइप का आया था, थोड़ा सा ये ये प्रॉब्लम हम करा देते हैं 21 में, थोड़ा सा डिफरेंट है। देखिए यहाँ पे लिखा है cot inverse two, cot inverse eight, cot inverse thirty two and so on. जो भी कॉट inverse वाली चीज़ है इसको tan inverse में तो बनाना है। पहला काम क्या था, ऑब्जर्व। तो यहाँ पे लिखा है टू लिखा है तो टू इंटू इसको लिख सकते हैं वन स्क्वायर, एट लिखा है इसको लिख सकते हैं टू इंटू टू का स्क्वायर, है ना, एटीन है, इसको क्या लिख सकते हैं टू इंटू थ्री का स्क्वायर। देखो देखो ध्यान से देखो, फिर ये आएगा टू इंटू फोर का स्क्वायर। यही बस एक छोटा सा ऑब्जर्वेशन था। मतलब हमें जो वैल्यू निकालनी है किसकी पता है, इसमें हमें वैल्यू निकालनी थी cot inverse of two r का स्क्वायर, वेयर आर की वैल्यू जो है, आर की वैल्यू वो है वन से लेके हंड्रेड तक। ये सवाल ये था, सवाल को इन्होंने इस तरीके से बना दिया। मेन जो ये चीज सोचनी थी बस यही कमाल था मेन, इस सवाल में यही दम थी, अदरवाइज कोई दम नहीं है इस सवाल में। मेन यही दम थी, इसको सोचना। इसके बाद जो कॉट inverse वाली चीज है इसको tan inverse में ही बना के करोगे, साइन inverse वाले को भी tan inverse में, कॉट inverse वाले को भी इसमें किया, ये आ जाएगा summation of r is equal to one से लेके हंड्रेड, और यहाँ पे कितना आ जाएगा tan inverse के अंदर आ जाएगा वन अपॉन टू आर का स्क्वायर। बहुत बढ़िया। अब one upon two r square को देखो वन प्लस करके तो करना होगा, तो हम क्या करेंगे, देखो सिंपल अगर वन प्लस कर लोगे तो थोड़ा डिफिकल्ट होगा, मतलब फैक्टराइज नहीं कर पाओगे। तो हम क्या करेंगे ना, टू से मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे। क्यों कर रहे हैं देखो अभी समझ में आ जाएगा, टू से मल्टीप्लाई, यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड खेलोगे फोर आर का स्क्वायर। अब इसके बाद देखो फैक्टराइजेशन में आसान पड़ेगा, देखो इसको ऐसे लिखेंगे, यही चीज थोड़ी सी इसमें थोड़ी सी ट्विस्ट थी यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा टू अपॉन ये आ जाएगा one plus four r square minus one आ गया। यही मेन चीज थी यहाँ पे, जो यहाँ पे गेम हो गया, बस खत्म खत्म। ये four r square minus one देखो फैक्टराइज हो जाएगा। ये कैसे factorise, two r minus one two r plus one, गर्दा मचा दिए। देखो देखो two r minus one two r plus one, ऊपर डिफरेंस बैठा हुआ है, ये आदमी यहाँ पे बैठा हुआ है, देखो यहाँ पे बैठा हुआ है, ये बैठा हुआ है इंसान बैठा हुआ है, देखो यहाँ पे two r plus one minus two r minus one, देखो बैठा है। tan inverse के अंदर x plus y minus x y, अब खत्म हो गया। बस मेन तो यही था यहाँ पे सोचने वाला पार्ट। ये आ जाएगा tan inverse के अंदर two r plus one minus tan inverse के अंदर टू आर माइनस वन। अब इसके बाद तुम्हें क्या करना है, समेशन के अंदर प्रॉब्लम क्या थी, r is equal to one से लेके हंड्रेड तक। अब फर्स्ट डालना होगा और लास्ट डालना होगा और आंसर आ जाएगा अपना, आ जाएगा कि नहीं। यहाँ पे आ जाएगा tan inverse के अंदर आ जाएगा टू जीरो वन आ जाएगा, माइनस इसमें डालोगे तो कितना आ जाएगा, tan inverse वन आ जाएगा। फिर tan inverse x minus tan inverse y लगाओगे तो ये आ जाएगा tan inverse के अंदर दो सौ बटे दो सौ दो आ जाएगा। तो सॉल्व करने के बाद tan inverse of x minus y upon, तो tan inverse of x minus y upon one plus x y, इसको और सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, सौ बटे एक सौ एक आ जाएगा। ये आ जाएगा सौ बटे एक सौ एक। अब देखिए क्या निकालना था अपन को, तो कॉट inverse अल्फा निकालना था और कॉट inverse अल्फा, तो इसको पलट दो, मतलब कॉट inverse वाला है तो इसको पलट दो, तो ये कॉट inverse के अंदर कितना आ जाएगा, एक सौ एक बटे सौ आ जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा वन पॉइंट जीरो वन, तो ये आंसर आ जाएगा वन पॉइंट जीरो वन।
Hundred upon one zero one तो आ रहा है, इसको पलट दो तो one zero one upon hundred आ जाएगा। तो पहले कॉट inverse वाली चीज थी, उसको टैन inverse में बनाना। मेन ये पार्ट था टू से मल्टीप्लाई डिवाइड, क्योंकि अगर तुम डायरेक्टली कर दोगे तो बात नहीं बनेगी। करके देख लो, जैसे यहाँ पे वन प्लस करके देखोगे तो बात नहीं बनेगी, समझ लो। मैं अगर डायरेक्टली यहाँ पे कर दूं ना तो ये फैक्टराइजेशन में दिक्कत हो जाएगी, जैसे root two r plus one root two r minus, तो वहाँ वन मैनेज नहीं हो पाएगा ना, तो ये थोड़ी सी दिक्कत वाला विषय है। तो मेनली यहाँ पे ये टारगेट था। इसी प्रॉब्लम को फिर इन्होंने जेईई मेंस में फिर से बनाया था, ताकि वो बच्चा जो है बस ये देख के उन्होंने फंसा दिया था, है ना। तो वन अपॉइंट टू are का स्क्वायर है, तो ध्यान रखना कि टू टू से मल्टीप्लाई होगा तभी इसकी बात बनेगी, है ना। तो ये सेम टाइप की प्रॉब्लम जो है तुम्हें पी वाई क्यू था, थोड़ा आसान है तो इसको होमवर्क में रख लेते हैं। दो हज़ार तेईस का पी वाई क्यू है, बहुत ही आसान पी वाई क्यू है, ये भी नहीं कि कोई टफ पी वाई क्यू है। A one A two A three जो है कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर है, पहला वन दिया हुआ है तो ए वन की वैल्यू तुम्हें गिवन है वन, है ना, कंसेक्यूटिव है, तो ए टू की वैल्यू क्या आ जाएगी टू, कंसेक्यूटिव है ना, ए थ्री की वैल्यू क्या आ जाएगी थ्री, ये सब वैल्यूज गिवन है। तो ए टू जीरो ट्वेंटी टू की अगर कोई वैल्यू पूछे तो कितनी आ जाएगी दो हज़ार बाईस, तो ये सब वैल्यूज तुम्हें गिवन है, ठीक है। अब इसमें पूछा रहा है कि one plus A one into A two, तो देखो यहाँ पे वन इंटू टू आ जाएगा कि नहीं, वन जो आ जाएगा डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा, फिर यहाँ पे two into three difference create हो जाएगा कि नहीं, डिफरेंस डिफरेंस लास्ट में क्या आ जाएगा टू जीरो टू वन और टू जीरो टू टू, है ना। देखो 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 सवाल को समझना पड़ेगा, टू जीरो टू वन और टू जीरो टू टू, देखो यहाँ पे डिफरेंस बना हुआ है वन वन वन, इसका डिफरेंस बना हुआ है, बना हुआ है, तो दो हज़ार बाईस माइनस दो हज़ार इक्कीस, इसके पहले क्या है दो हज़ार इक्कीस माइनस दो हज़ार, इसके पहले क्या है ना, तो सारे दो हज़ार माइनस एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे इस तरीके से, तो फर्स्ट और लास्ट ही बचेगा, मतलब वन बचेगा और दो हज़ार बाईस वाला बचेगा, और सॉल्व करना और देखो ऑप्शंस में तुम्हें एक मिल जाएगा, है ना। तो ये है काफी आसान है, इस वाले यूनिट में बनना चाहिए, और I think ये वाले टाइप के प्रॉब्लम तो थोड़े आसानी होते हैं। ये वाला चीज तो अपन ऑलरेडी सॉल्व करके आए हैं, अभी थोड़ी देर पहले अपन ने ना इस तरीके से प्रॉब्लम को सॉल्व कर चुके हैं, ये ये चीज, तो ये चीज ऑलरेडी सॉल्वेबल है, ये थोड़ी देर पहले अपन इसको सॉल्व करके बैठे हुए हैं। इसकी जो वैल्यू आती है वो आती है टैन inverse के अंदर n plus one minus of tan inverse of one. ये जस्ट अभी थोड़ी देर पहले अपन ने सॉल्व करके बैठे हैं, तो जेईई मेंस में प्रॉब्लम आई थी अपनी, सेम उसी टाइप की प्रॉब्लम है ये, one plus r plus r square, but इन्होंने बस यहाँ पे एन कर दिया। अब यहाँ पे बस फिफ्टी डाल दो, यहाँ पे वन डाल दो, ठीक है। सेम ही टाइप की प्रॉब्लम है जो बार बार इन्होंने घुमाते रहते हैं, तो जेईई मेंस वाले कुछ नया नहीं कर रहे हैं, सेम सेम प्रॉब्लम को बस वो एक्टिवेट कर रहे हैं अलग अलग ही दिशाओं में। तो tan inverse of fifty one minus this, तो कॉट इन के अंदर आ जाएगा यहाँ पे फिफ्टी वन माइनस वन कितना होता है फिफ्टी, और वन प्लस फिफ्टी वन कितना आएगा फिफ्टी टू, बस खत्म। तो ये पच्चीस बटे छब्बीस आ जाएगा। बट अपन को तो cot of cot tan inverse है ना, तो अगर मेरे को कॉट ऑफ कॉट inverse चाहिए तो क्या करेंगे, बस रिवर्स कर देंगे। तो इस चीज को बस रिवर्स करके लिखना था, तो आ जाएगा कॉट ऑफ कॉट inverse के अंदर 26 बाई ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ये और ये कैंसिल हो गया, तो फाइनली कितना बच जाएगा छब्बीस बटे पच्चीस, तो ये छब्बीस बटे पच्चीस आ जाएगा। तो कोई भी चीज जैसे मान लो cot of cot inverse x में लिखा हुआ है।
टैन में लिखा था, तो इसको कॉट ऑफ कॉट inverse में ही कैंसिल हो पाएगा, क्योंकि हमें ये पता है इसके बारे में, हमें इसके बारे में पता है कि cot of cot inverse x जो आता है ये एक्स आता है कोई भी वैल्यू पे ही है, है ना। तो इसलिए हम लोग को जो टैन inverse वाली चीज थी इसको ये बना, ये मैं डायरेक्टली कैसे लिख रहा हूँ क्योंकि फॉर्मूला लगा के लिख रहा हूँ, ये सोच रहा हूँ कैसे लिख रहा है, तो ये वाला फॉर्मूला लग रहा है ये बार बार कि tan inverse x minus tan inverse y वाला फॉर्मूला, ये डायरेक्टली ये फॉर्मूला लगाया जा रहा है। कौन सा, टैन inverse के अंदर यहाँ पे लग रहा है x minus y upon one plus x y, ये जबरदस्त वाला फॉर्मूला। तो ये फॉर्मूला बस लगा रहा है। तो 51 माइनस वन कितना होता है 50, और 1 प्लस 51 कितना आएगा 52। तो इसलिए कैलकुलेशन थोड़ी आसान है, है ना। बड़ी होती तो मैं सारा लिख के भी दिखाता, तो आसान थी इसलिए मैंने 50 अपॉन 52 लिख दिया, काट दिया तो 25 बटे छब्बीस आ गया। फाइनली ये वैल्यू कितनी आ गई, छब्बीस बटे पचास आ गई, है ना। सॉल्वेबल था, काफी आसान था। This is your homework, ये फिर से अगेन होमवर्क, इसलिए होमवर्क दे रहे ताकि तुम खुद से भी करो और मैं हिंट भी देते जा रहा हूँ ताकि तुम्हें जो है ईजिली जो है कैप्चर कर लिए, है ना। तो सबसे पहला काम क्या करोगे, इसमें टू टेन inverse एक्स है ना, ये वाले फॉर्मूले, तो ये वाले को पकड़ के फॉर्मूला लगाओगे, मतलब इन दोनों को पकड़ के ऐसे करके देखो, टू टेन inverse के अंदर वन बाई फाइव प्लस यहाँ पे वन बाई एट, इन दोनों को पकड़ के फॉर्मूला लगाओ, है ना। अब जो second inverse of root five by two लिखा है इसको भी तुम टेन inverse में बना लेना, फिर ये टेन inverse टाइप के यूनिट बन जाएंगे। मतलब हिंट यही है पहले स्टार्ट करने के लिए, ये भी तुम्हारा टेन inverse में बन जाएगा। ये आ जाएगा वन बाई टू के बराबर। ट्राइंगल बनाना, एक रूट फाइव है, एक टू है, एक रूट फाइव है, यहाँ पे तुम्हारा टू है, तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी वन, तो tan inverse of one by two. यहाँ पे फॉर्मूला लगाना tan inverse x plus tan inverse y वाला, एक्स वाई की वैल्यू चेक करोगे तो लेस देन वन है, सीधे लगाइए टेन inverse में आ जाएगा। फिर उसके बाद एक टेन में बना लेना, या तो फिर अभी हम देखेंगे टू टेन inverse एक्स का फॉर्मूला, है ना। अगर तुम चाहो तो यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ टू टेन inverse एक्स का फॉर्मूला। जैसे मान लो टू टेन inverse एक्स निकालना है तो उसका फॉर्मूला आता है सीधे tan inverse of two x upon one minus x का स्क्वायर। ये कैसे आया, जैसे tan inverse x plus tan inverse y आता है ना, तो उसमें बस एक्स की जगह वाई डाला जाएगा। जैसे साइन टू थीटा का फॉर्मूला कैसे आता रहा, साइन ए प्लस बी का पहले फॉर्मूला पढ़ते रहे कंपाउंड एंगल का, तब जाके मल्टीपल एंगल आता था ना, ए और बी की वैल्यू थीटा रखते रहे, तब जाके वो साइन टू थीटा का फॉर्मूला आता रहा। वैसे ही यहाँ पे काम हो रहा है, वैसे ही, है ना। तो tan inverse x plus tan inverse y वाला जो फॉर्मूला होता है ना, बस वैसे ही काम चल रहा है, कुछ नया नहीं हो रहा है। Tan inverse x plus tan inverse y आता है ना, तो x plus y upon one minus x y, तो यहाँ पे बस क्या करो, वाई की जगह एक्स डाल दो, तो यही तुम्हें मिलेगा two x upon one minus x का स्क्वायर। बात क्लियर? तो ये फॉर्मूला लगाए तब जाके तुम्हारे पास फाइनली वैल्यू आएगी। बस बेसिक कैलकुलेशन, अब इतना तो तुम्हें करना होगा, बाकी तो मैंने तुम्हें बता दी, है ना। अब इसमें कुछ इनइक्वलिटीज वाला पोर्शन आता है जो कि trigonometric functions में इनइक्वलिटीज वाला। इनइक्वलिटीज से कैसे, जैसे मान लो लिखा हुआ है cos inverse x is greater than sine inverse x वाले टाइप के प्रॉब्लम हो गए, है ना। जैसे मान लो क्वाड्रेटिक आ गई कॉट inverse एक्स का स्क्वायर माइनस सिक्स टाइप सबके, तो कुछ इनइक्वलिटीज वाली प्रॉब्लम्स आती है जो कि आईटीएम में कवर होती है, तो वो भी प्रॉब्लम्स को अपन डिस्कस कर लेते हैं जो इंटरवल टाइप की होते हैं। तो जैसे मान लो लिखा हुआ है यहाँ पे cos inverse x greater than sine inverse x, है ना। तो हमेशा क्या करोगे, हमेशा एक ही यूनिट में लेके आओगे, या तो प्रॉपर ये साइन में आ जाए या तो कॉस में आ जाए, है ना। तो क्या करोगे, पहले यहाँ पे इसको एक ही इंटरवल में लेके आओगे, और अब जैसे ये आ गया pi by two minus of sine inverse x, और यहाँ पे कितना आ जाएगा ग्रेटर देन ये आ जाएगा साइन inverse एक्स, बस खत्म।
अब क्या करना, देखो साइन inverse एक्स को उधर भेजे ना तो ये डबल हो जाएगा, हो जाएगा ना डबल। तो डबल करने के बाद यहाँ पे क्या आ जाएगा, pi by two greater than यहाँ पे आ जाएगा टू साइन inverse एक्स। तुम कॉस inverse एक्स में बना लेते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो साइन inverse एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, लेस देन कितना आ गया, पाई बाई फोर आ गया, आ गया। अब साइन inverse एक्स जो है एक डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग फंक्शन था, था ना। अब इसका काम पड़ेगा हमें, तुम्हें याद होगा साइन inverse एक्स का ग्राफ कुछ इस तरीके से बनाए थे। तो हमेशा एक मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग फंक्शन आता है, इंक्रीजिंग फंक्शन। तो साइन inverse एक्स में इंक्रीजिंग फंक्शन है तो हम लोग ना साइन को उधर भेज सकते हैं, इनइक्वलिटी में कोई रिवर्स नहीं आएगा, डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग वाले में कोई भी रिवर्स नहीं आएगा। तो बस इसको इस तरीके से सॉल्व कर देना था कि एक्स की वैल्यू जो आएगी लेस देन वो आ जाएगा साइन पाई बाई फोर, मतलब एक्स की वैल्यू जो आएगी वन अपॉन रूट टू से कम आएगी, वन अपॉन रूट टू से कम आएगी जो भी आंसर आएगा। बाकी माइनस वन तो मिनिमम आ ही सकता है। तो अगर मैं बात करूं कि इसके इनइक्वलिटी की, तो ये वैल्यू आ जाएगी माइनस वन से लेके वन अपॉन रूट टू तक, ये ट्रू आएगा, ये इनइक्वलिटी। अगर इसको मैं पलट दूं कि sine inverse x is greater than cos inverse x को सॉल्व करिए, तब आ जाएगा वन बाई रूट टू से लेके वन तक ही, है ना। वरना इसको हम लोग जैसे ग्राफिकली भी सॉल्व कर सकते हैं कि साइन inverse एक्स का ग्राफ है और उसके बाद y is equal to pi by four का ग्राफ बना लिया, तो ये y is equal to pi by four की यूनिट आएगी, है ना। अब हमें देखना है कि कहाँ पे ये साइन inverse एक्स जो है वो छोटा है, छोटा है पाई बाई फोर से, तो I think pi by four बड़ा होना चाहिए, तो ये यूनिट आएगा, है ना। तो इतना यूनिट आना चाहिए, वही लिखा हुआ है। तो ये माइनस वन से लेके वन अपॉन रूट टू तक इतना यूनिट होगा। ये माइनस वन है, यहाँ पे ये वाली वैल्यू निकालनी तो कैसे निकालोगे, वो साइन inverse एक्स को पाई बाई फोर से इक्वेट करो तो वन अपॉन रूट टू है। तो ये भी एक तरीका है, अदरवाइज तो तुम ये इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का याद रखना कि इंक्रीजिंग में तुम्हारा इनइक्वलिटी नहीं चेंज होगी, डिक्रीजिंग के केस में क्या हो जाएगा, इनइक्वलिटी अपनी क्या हो जाएगी, एक रिवर्स ऑर्डर में आ जाएगी, है ना। फाइंड द सॉल्यूशन ऑफ, देखो देखिए थोड़ा सा डिफरेंट हो गया ये, sine inverse of sine five is less than हो गया, एक तो वाले टाइप के हो गया, एक इस टाइप के हो गया, sine inverse of sine five is greater than यहाँ पे आ जाएगा x square minus four x, है ना, ये लिखा हुआ x square minus four x. Sine inverse of sine five कैसे निकालोगे, ग्राफ से। कैसे ग्राफ, ये ग्राफ तुम्हें बताए थे। साइन inverse साइन inverse का पहले फाइव देखना पड़ेगा कहाँ पे आ रहा है, तो ये इस टाइप का हमने ग्राफ बनाया था, याद करो ये हमारा वी वी शेप के शेप के ग्राफ आए थे। ग्राफ्स को ध्यान रखना थोड़ा इंपॉर्टेंट है, नहीं तो फिर चीजें बनेंगी नहीं अपने पास। अब तुम्हें चेक करना होगा, देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, पाई बाई टू आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, पाई आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, थ्री पाई बाई टू आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, टू पाई आएगा, है ना। तो अब हमें देखना है कि ये फाइव कहाँ पे आएगा, तो फाइव यहाँ पे कहीं पे आएगा, क्योंकि साढ़े चार से ज्यादा है तो फाइव, मतलब इस वाली लाइन पे लाई करेगा, इस वाली लाइन पे। इसकी इक्वेशन कैसे आएगी, इसकी इक्वेशन कैसे आएगी, y minus y one, y minus y one m time slope one है, पॉइंट क्या है टू पाई कॉमा जीरो, तो y की वैल्यू कितनी आ गई, x माइनस टू पाई आ गई। मतलब अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो कितना आ गया, फाइव माइनस टू पाई आ गया। इसको सॉल्व करने के बाद कितना आ गया, sine inverse of sine five, कोई पूछे क्या वैल्यू है, तो ये वैल्यू कितनी है, फाइव माइनस टू पाई है, है ना।
और ये कितना है x square minus of four x के बराबर। एक बढ़िया लेवल की क्वाड्रेटिक है, उसको सॉल्व करना है और टू पाई माइनस फाइव को उधर भेज दो, बस खत्म। तो x square minus of four x plus sign के साथ यहाँ पे आ चुका है two pi minus five less than zero. बढ़िया से क्वाड्रेटिक है, मतलब श्री वाला मेथड लगा दिया, minus b plus minus under root. बाकी लीनियर इक्विटीज का कमाल होता है तो वो कमाल बस दिखाना था। B square minus four a c, ये minus of four a c upon यहाँ पे आ जाएगा टू ए के बराबर, तो ये टू ए के बराबर आ जाएगा। तो आई थिंक यहाँ पे कुछ कैंसिल आउट भी होगा क्योंकि फोर है तो ये कॉमन भी निकलेगा। एक्स की वैल्यू यहाँ पे आ रही है two plus minus four plus five आ रही है जो कि नाइन के बराबर, तो ये under root of nine minus two pi आ रहा है। तो इसके दो रूट आ जा रहे हैं, x minus alpha x plus alpha के बराबर। इसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो एक्स बिलोंग्स टू क्या आ जाएगा, जब भी जैसे x minus alpha x plus alpha less than zero आ रहा है तो इसकी वैल्यू जो आती है हमेशा लीनियर इक्वलिटी से एक्स बिलोंग्स टू आता है माइनस अल्फा से अल्फा, तो ये माइनस अल्फा से अल्फा आएगा। अगर ग्रेटर देन जीरो आता है तो माइनस इन्फिनिटी से minus alpha union alpha to infinity. तो इसका जो आंसर आ जाएगा इस केस का, अगर मैं आंसर बोलूं तो एक्स बिलोंग्स टू कितना आ जाएगा, माइनस वाला मतलब छोटा वाला, और इक्वल टू तो है नहीं, तो इसमें अपन ओपन इंटरवल का इस्तेमाल करेंगे। तो two minus under root of nine minus two pi से लेके two plus under root of nine minus two pi तक, देख पा रहे हो कितना आसान। तो two minus under root of nine minus two pi से लेके two plus under root of nine minus two pi, बहुत कुछ अपन पढ़ चुके हैं, है ना। तो ग्राफिकली तुम्हें ध्यान रखना है, चीजें जो है अपन को इनइक्वलिटीज वाले ध्यान रखने हैं। मेनली पीवाईक्यूज करोगे तो मैंने मैक्सिमम पीवाईक्यूज तुम्हें बताई दिए किस तरीके से जाना है, तो आई थिंक डिफिकल्टी वैसे होनी नहीं चाहिए। फिर भी अगर मतलब फिर से एक बार तुम लेक्चर करोगे तो डेफिनेटली आ जाएगा, है ना, ऐसे नहीं बनेगा नहीं, डेफिनेटली तुम्हें बनेंगे। और थोड़ा अच्छा वो भी हम देख लेते हैं, सिंप्लीफाइड inverse ग्राफ। जैसे मान लो हमें बनाना है sine inverse of two x under root of one minus x square का ग्राफ बनाना है, है ना, ये दिख रहा होगा तुम्हें sine inverse of two x under root of one minus x का स्क्वायर। तो ये टू साइन inverse एक्स तो होता है, ये कब होता है, one minus one by root two से लेकर रूट टू तक, क्योंकि यहाँ पे जैसे तुम एक्स की वैल्यू साइन थीटा पुट करोगे, एक्स की वैल्यू साइन थीटा पुट करोगे तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा साइन टू थीटा, ऐसे करके बन जाएगा साइन टू थीटा। तो साइन inverse के अंदर यहाँ पे बन जाएगा two sine theta cos theta, तो ये साइन टू थीटा बन जाएगा। तो ये टू थीटा कब निकल के आएगा, जब ये माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू तक होगा। इसीलिए ये देखो जैसे ये टू थीटा तो निकलेगा, बट थीटा की वैल्यू क्या आएगी, तब ये माइनस पाई बाई फोर से लेके पाई बाई फोर तक होना चाहिए, तभी तो बनेगा ना यहाँ पे, तभी तो ये माइनस पाई बाई टू से लेके, तो क्योंकि हमारा तो एक्स की वैल्यू रखनी होगी ना, तो इसलिए ये sine inverse of minus pi by four है, ये sine inverse of pi by four है। तो माइनस वन बाई रूट टू से लेके वन बाई रूट टू तक ये टू साइन inverse एक्स आता है, है ना। तो इसलिए ये टू साइन inverse एक्स का ग्राफ बना हुआ है। ये देखो, ये जो साइन inverse है, साइन inverse एक्स का ग्राफ होता है, बस उसको डबल कर दो तो टू साइन inverse एक्स का ग्राफ आ जाएगा। तो ये टू साइन inverse एक्स का ग्राफ है। ये कब निकलेगा, जब वन बाई रूट टू से लेके वन तक ज्यादा है, तो ये आ जाएगा pi minus two sine inverse x. तो ये देखो यहाँ पे ग्राफ आ रहा है ना, तो ये इस तरीके से ग्राफ आ रहा है। यहाँ पे देखो नॉन डिफरेंशिएबल पॉइंट आ रहा है, यहाँ पे भी देखो नॉन डिफरेंशिएबल पॉइंट आ रहा है, तो ये नॉन डिफरेंशिएबल पॉइंट है। बाकी फिर ये लिखा हुआ है minus pi minus two sine inverse x, इसका इतना यूज नहीं है बट फिर भी हम बता रहे हैं। मान लो sine inverse of two x under root of one minus x square को एक्स की वैल्यू साइन थीटा रखोगे तो ये टू थीटा तो निकलेगा, वरना फिर क्या निकलेगा, pi minus टू थीटा निकलेगा, या फिर आएगा minus pi minus two theta, क्योंकि इसकी जो वैल्यू आ जाएगी रेंज की वो माइनस पाई टू पाई आ जाएगी। तो हमें ना वो वाले ग्राफ पे जाना पड़ेगा, इस ग्राफ पे। तो थोड़ा सा सोचने में थोड़ी सी डिफिकल्टी हो जाती है। अगर तुम सोच लेते हो तो अच्छी बात है। देखो माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में सीधे निकलेगा, वरना नाइनटी से ये वाले में चले जाएगा और ये वाले ग्राफ में चले जाएगा। इसीलिए पाई माइनस टू थीटा लिखा है और एक में लिखा हुआ है minus pi minus two theta. सोच लिए तो अच्छी बात है, अदरवाइज नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं, इस वाले पार्ट से ऐसा कुछ भी नहीं कि इसी तरीके से सवाल आने, बट हमें पता होना चाहिए कि कैसे टूटता है। हमेशा नहीं आता है, ये डिपेंड करता है बस कि minus one by root two से लेके वन बाई रूट टू तक, है ना। इसी तरीके से कॉस inverse वाला भी आता है, cos inverse of two x square minus one, तो ये भी अपना क्या आता है कि जो है इस तरीके से ग्राफ आता है, डिक्रीजिंग डिक्रीजिंग, क्योंकि टू कॉस inverse एक्स का ग्राफ बन जाता है, तो ये टू कॉस inverse एक्स का ग्राफ आता है जब ये जीरो से वन होता है। तुम लिख सकते हो इसको, क्योंकि जैसे यहाँ पे रखोगे तो two cos square theta minus one आ जाएगा, two cos square theta minus one कितना आ जाएगा, कॉस टू थीटा। तो ये कॉस टू थीटा, तो थीटा टू थीटा कब बनेगा, जब जीरो से लेके पाई बाई टू तक होगा, इसलिए ये लिखा हुआ है जीरो से लेके वन तक, यहाँ पे लिखा हुआ है माइनस वन से लेके जीरो तक। तो ये two pi minus two cos inverse x, वहां पे तीन पार्ट में टूटता है, यहाँ पे दो पार्ट में टूटता है, ठीक है। तो ये इसका ग्राफ है। अदरवाइज फिर ये लिखा हुआ है tan inverse के अंदर two x upon one minus x का स्क्वायर। ये ध्यान रखना है कि देखो ये टू tan inverse एक्स निकलेगा, कब निकलेगा, जब ये माइनस वन टू वन होगा। ये चीज ध्यान रखनी है कि माइनस वन टू वन होगा तब ये टू tan inverse एक्स निकलेगा। अगर एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन वन आएगी तो माइनस पाई प्लस करके आएगा, या फिर ये पाई प्लस करके आएगा। ग्राफिकली देख सकते हो ये टू tan inverse एक्स का ग्राफ है, ये ये पहले ये आएगा, फिर उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है pi plus two tan inverse x, फिर उसके बाद लिखा हुआ है minus pi plus two tan inverse. मतलब मैंने इसलिए ग्राफ बता दिया ताकि तुम्हें ये पता हो कि हमेशा नहीं आता है बस ये, है ना, कि साइन inverse ऑफ टू लिखे तो तुरंत अपन ने लिखा दिया, वो कुछ वैल्यूज पे आता है, जैसे minus one by root two से लेकर वन बाई रूट टू तक आएगा, पिछला वाला जीरो से लेकर वन तक आएगा, और ये वाला जो केस आएगा माइनस वन टू वन, है ना। से कुछ ग्राफ्स आ जाते हैं कभी कभी, देखो जे एडवांस में सवाल में, वैसे नॉर्मली जेईई मेंस में तो इतना काम नहीं आता है, है ना। तो ये साइन inverse के अंदर अगर लिखा हुआ है two x upon one plus x का स्क्वायर, ये वैल्यू टू tan inverse x आती है, कब आती है, जब ये माइनस वन टू वन है। अगर एक्स ग्रेटर देन वन है तब ये pi minus two tan inverse x, अगर x less than minus one है तो ये minus pi minus two tan inverse x. Same यहाँ पे cos inverse one minus x square, तो इसका ग्राफ कुछ इस तरीके से आता है, ये गया और ये गया, तो ये इस तरीके से इसका ग्राफ आता है टू tan inverse एक्स का, क्योंकि ये जीरो पे नॉन डिफरेंशिएबिलिटी आ जाती है इसकी, जो है जीरो पे ये नॉन डिफरेंशिएबल हो जाता है। तो ये टाइप के सवाल, ये दोनों सवाल थोड़े से बन जाते हैं कभी कभी। तो ये नॉन डिफरेंशिएबिलिटी जो आती है जीरो पे आती है, जीरो तो जीरो पे इसकी नॉन डिफरेंशिएबिलिटी आती है, इसकी वन और माइनस वन पे इसकी नॉन डिफरेंशिएबिलिटी आती है। ये सब कंटिन्यूअस है, बस ये नॉन डिफरेंशिएबल पाए जाते हैं। तो ये वन और माइनस वन पे इसकी नॉन डिफरेंशिएबिलिटी आ जाती है, है ना। इस वाले केस पे साइन inverse ऑफ ये, और इसका ग्राफ अगर देखोगे तो पहले तुम्हें टू tan inverse एक्स का ग्राफ बनाना पड़ेगा, तो टू tan inverse एक्स का ग्राफ कुछ इस तरीके से बन जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ये डिक्रीजिंग, उसके बाद यहाँ पे ये डिक्रीजिंग, तो ये इस तरीके से इसका ग्राफ आता है। किसका ग्राफ है ये, sine inverse of two x upon one plus x square का। ये किसका ग्राफ है, cos inverse of one minus x square plus one plus x का स्क्वायर, ये इसका ग्राफ है ये, है ना।
बस ये ध्यान हो कि भाई एक्स की पॉजिटिव है तो टू tan inverse x निकलता है, एक्स निगेटिव में तो ये आता है ना। यहाँ पे माइनस वन टू वन की रेंज में निकलता है ये pi minus two tan inverse x minus pi. ये कैसे बन रहे हैं ये वो ग्राफ, वो नॉर्मल वाला graph sine inverse sine theta वाले से, है ना। एक्स निकलता है जब ये वैल्यू पूरी कब होगी, जब ये माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच में आएगा तब वो वाला पार्ट अपन यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो I think ये वाला पार्ट है। अब दूसरा इसमें आ जाता है कि कैसे इसके सवाल बनेंगे, कैसे पीवाईक्यूज बनेंगे। वैसे इसका इतना पार्ट नहीं है तो इसका लोड नहीं लिया इतना, मेनली जो है पीवाईक्यूज इस वाले पार्ट से तो नहीं आएगा, जो पुराना पार्ट तुम्हें पता है उसको ढंग से कर लिया उस वाले पार्ट। ग्राफ्स मेरे को बताने थे, ग्राफ्स मैंने बता दिए कि कैसे इसके ग्राफ दिखेंगे, कहाँ पे इसकी मेन नॉन डिफरेंशिएबिलिटी वगैरह के सवाल बनते हैं, तो डिफरेंशिएबिलिटी का मेन सवाल बनते हैं, इसलिए मैंने बता दिया डिफरेंशिएबिलिटी के मेन सवाल बनते हैं। जैसे पूछ लिया cos inverse of one minus x square upon one plus x square, कहाँ नॉन डिफरेंशिएबल, अगर डिफरेंशिएट करोगे तो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। ग्राफ से करते हैं वी शेप का आता है, एक तो बीच में आता है जीरो पे, वन माइनस वो जो tan inverse वाला केस बताया था वहां पे भी बताया था कि वन और माइनस वन। तो अगर ये चीज पता है तो बस मेनली उस वाले पर्पज से था, इसीलिए मेरे को बस ग्राफ बताने थे, अदरवाइज इसका कोई इतना कोई यूज नहीं है कि जेई में आ रहा हो, है ना, क्योंकि डायरेक्टली अपन को निकालना ही होता ही है। जैसे एफ ऑफ एक्स यहाँ पे पता है, f of sine inverse sine eight पता है, मेरे को निकालना है tan inverse tan eight की वैल्यू निकालनी है, तो मेरे को पहले ही निकालना पड़ेगा ना साइन inverse साइन एट क्या होता है और tan inverse tan eight क्या आता है। तो अगर तुम साइन inverse साइन एट निकालोगे तो देखोगे साइन inverse साइन एट कहाँ पे आएगा, ग्राफ बनाना पड़ेगा, बनाए तो ये ग्राफ बनेगा, ये इस तरीके से इसका ग्राफ बनेगा, है ना, ये कुछ इस तरीके से इसके ग्राफ आने वाले हैं। अब देखेंगे एट कहाँ पे बनेगा, तो यहाँ पे आएगा अपना पाई, ये जीरो, यहाँ पे आएगा टू पाई, यहाँ पे आएगा three pi. I think three pi तक तो बात बन जानी चाहिए, थ्री पाई तक, क्योंकि थ्री पाई बाई टू की वैल्यू आएगी अपनी जो है थ्री पाई तक तो nine nine point three eight something आ जाएगा, तो इस वाली रेंज पे लाई कर जाएगा, इस वाली रेंज में, तो यहाँ पे कहीं पे एट आ जाएगा, है ना, क्योंकि ये सिक्स पॉइंट टू एट करीब है, ये नाइन पॉइंट समथिंग जाएगा, तो सिक्स और नाइन साढ़े सात, तो ये आठ इस वाली लाइन पे आएगा। इक्वेशन लिखनी है, स्लोप क्या है माइनस वन, तो इसकी स्लोप है माइनस वन, है ना, इसकी स्लोप आएगी माइनस वन। पॉइंट क्या है three pi comma zero, equation लिखनी है तो आ जाएगी y minus y one m times of x minus x one. Solve करोगे तो कितना आ जाएगा थ्री पाई माइनस एक्स आ जाएगा। एक्स की वैल्यू क्या है एट, तो एक्स की वैल्यू एट यहाँ पे पुट कर दिया, गेट द आंसर. तो f of three pi minus eight की value, f of three pi minus eight की वैल्यू जो आएगी वो अल्फा आएगी, ये वैल्यू गिवन है। हमें निकालनी है tan inverse tan alpha की वैल्यू, है ना, तो tan inverse tan alpha का ग्राफ कैसे आएगा, वो कुछ इस तरीके से आता है, है ना। इसके ग्राफ तो कुछ ऐसे ही लाइन में चलते हैं, ऐसे ऐसे, बस ये लाइन लाइन में चलते हैं इसके ग्राफ, है ना, माइनस नाइनटी से लेके नाइनटी तक सेम ग्राफ इसके रिपीट करते जाते हैं। ये जीरो हो गया, यहाँ पे पाई आ गया, यहाँ पे टू पाई आ गया और यहाँ पे थ्री पाई आ गया। तो यहाँ इस वाले थ्री पाई वाले ग्राफ में आएगा। स्लोप क्या है यहाँ पे, स्लोप स्लोप है वन, तो स्लोप है यहाँ पे वन, है ना, और उसके बाद पॉइंट क्या है three pi comma zero, equation लिखेंगे तो y minus y one into x minus three pi, तो ये y minus y one, तो यहाँ पे हमें वैल्यू किसकी चाहिए, f of eight minus three pi की वैल्यू चाहिए। मेरे पास थ्री पाई माइनस एट की वैल्यू पता है अल्फा, मेरे को किसकी चाहिए एट माइनस थ्री पाई की। तो इसका मतलब हो गया एफ एक्स अगर पता है तो मेरे को एफ ऑफ माइनस एक्स निकालना होगा। तो देखो एक बार एफ ऑफ माइनस एक्स निकालो, तो मैं सवाल ही ऐसा दिया ना ताकि इसको जो है सवाल इस कैटेगरी का दिया हुआ है ताकि तुम बिल्कुल आराम से इजीली बना लो। देखो कैसे बना रहा हूँ, जैसे एफ ऑफ एक्स हमें पता है, एफ ऑफ माइनस एक्स बस निकालना था इसमें, तो एफ ऑफ एक्स की वैल्यू तुम्हें पता है, क्या वैल्यू पता है, एक्स की पावर इलेवन है ना। फिर उसके बाद क्या लिखा था, एक्स की power eleven minus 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 नहीं प्लस प्लस एक्स की पावर नाइन माइनस एक्स की पावर सेवन माइनस एक्स की पावर सेवन प्लस एक्स का क्यूब प्लस वन। तो मेरे को ना f of eight minus three pi वाली वैल्यू थी, थ्री पाई माइनस एट वाली वैल्यू निकालनी थी। तो मैं क्या करता हूँ, एफ ऑफ माइनस एक्स निकाल लेता हूँ। तो एफ ऑफ माइनस एक्स क्या आ जाएगा, माइनस एक्स की पावर इलेवन माइनस एक्स की पावर नाइन प्लस एक्स की पावर सेवन और माइनस एक्स की पावर थ्री प्लस वन के बराबर। दोनों को जोड़ दो, जैसे ही जोड़ोगे देखो क्या बन जाएगा, देखो सब कैंसिल हो जाएगा, पता है क्या बचेगा, f x plus f of minus x की वैल्यू जो आ जाएगी वो टू आ जाएगी। बस एक वैल्यू अल्फा पता थी तो दूसरी वैल्यू क्या आ जाएगी, टू माइनस अल्फा। बस एफ एक्स की जो वैल्यू पता है, अगर एक वैल्यू अल्फा है तो दूसरी वैल्यू क्या आ जाएगी, f x is equal to two minus alpha. तो बस एक वैल्यू पता है, अगर निगेटिव वाली वैल्यू निकालनी है तो क्या आ जाएगी, टू माइनस अल्फा आ जाएगी। बस अल्फा वैल्यू पता थी ना हमें, मतलब एट माइनस थ्री पाई की वैल्यू पता है और थ्री पाई माइनस एट की वैल्यू बतानी है, तो क्या आ जाएगा, टू माइनस अल्फा आ जाएगा। बस ग्राफिकली इसको सॉल्व करना था, इसलिए कहा ना कि हमें साइन inverse साइन एक्स पता होना चाहिए, टैन inverse साइन एक्स, तो इनको ग्राफ से करने में बहुत आसान पड़ता है। देखिए जब बनाते रहोगे तो अपने आप प्रैक्टिस हो जाएगी कि साइन inverse साइन एक्स के केस में क्या आएगा, कॉस inverse कॉस एक्स के केस में क्या आएगा, टैन inverse टेन एक्स के केस में क्या आएगा। अदरवाइज तो वो थोड़ा सा हो सकती है ना। तो I think कुछ तो प्रॉब्लम्स है जो तुम्हें जो है होमवर्क दे देते हैं, तो ये तुम्हारा होमवर्क हो गया, थोड़ा सा आसान है, बता देते हैं वैसे कैसे करना होगा, हिंट दे देते हैं। हिंट देने से क्या होगा कि तुम बना लोगे, है ना, कि कम से कम चलो नहीं मिले तो कम से कम बंद हो गया अपने पास। तो इसको के से इक्वेट कर देना, है ना, इसको के से, तो के से इक्वेट करोगे देखो साइन inverse एक्स की वैल्यू आ जाएगी के इंटू ए के बराबर, है ना। फिर उसके बाद कॉस inverse एक्स की भी वैल्यू आ जाएगी, आ जाएगी नहीं, तो कॉस inverse एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, के इंटू बी। फिर उसके बाद टैन inverse वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सी इंटू के के बराबर, सी इंटू के, तो सी इंटू के आ जाएगा। अब अगर इन दोनों इक्वेशन को ऐड करोगे तो के की वैल्यू निकल जाएगी तुम्हें, ये दोनों इक्वेशन को ऐड कर दो तो के की वैल्यू तुम निकाल लोगे तुरंत, क्योंकि sine inverse x plus cos inverse x कितना होता है, पाई बाई टू होता है। तो इतना देखो अब सॉल्व कर दिया, देखो pi by two into k into a plus b. अब यहाँ पे क्या करना, के की वैल्यू यहाँ पे पुट करना, तो टेन inverse वाई आ गया, टेन inverse वाई आ गया तो देखना मतलब टेन एक्स आ गया। अब तुम्हें कॉस एक्स तुम्हें बनाना होगा, है ना, तो एक बार देखना क्या वैल्यू लगती है। I think आसान है, बन जाना चाहिए। अब इतना बता दिए तो अब इसके बाद तो I think बन जाना चाहिए, है ना। यहाँ पे देखो क्या गिवन था, tan inverse a plus tan inverse b की वैल्यू पता थी पाई बाई फोर, हमें वैल्यू किसकी बतानी थी, ए प्लस बी माइनस करके जो लिखा हुआ है। इसमें बस थोड़ा सा सोचने वाला पार्ट था, क्योंकि लॉग एक्स की सीरीज यहाँ पे इस्तेमाल थी। यहाँ पे देखो, यहाँ पे इसको सोचने का अंदाज कैसे गया, क्योंकि ना इनको अगर तुम ए वालों को अलग कर देते हो और बी वालों को अलग कर देते हो, अगर मैं ए वालों को अलग कर देता हूँ बी वालों को अलग कर देता हूँ, इससे हमारा सोचने का पैटर्न बना, क्योंकि ये ना L N of one plus x की सीरीज होती है ना, वन प्लस एक्स की, तो ये L N of one plus x की सीरीज लिखी हुई है। ध्यान से देखो, ध्यान से देखो x minus x square by two करके लिखा हुआ है, ये भी L N of one plus x की सीरीज है। इसका मतलब हो गया हमें इसकी वैल्यू बतानी है, one plus a into one plus b की वैल्यू बतानी है। एल एन के अंदर जो लिखा हुआ है one plus a one plus b की वैल्यू पता है हमें ना, tan inverse a plus tan inverse b की वैल्यू पता है, तो हमने यहाँ पे फॉर्मूला लगा लेंगे। यहाँ पे कौन सा formula, tan inverse a plus tan inverse b वाला। तो ये फॉर्मूला आता है, देखो tan inverse के अंदर x plus y upon one minus x y, इसकी वैल्यू हमें पता है पाई बाई फोर के बराबर है, पता है ना। अब इसको tan को उधर भेज दो तो तुम्हारे पास क्या आ जाएगा, a plus b upon one minus a b की वैल्यू क्या पता है वन के बराबर, क्योंकि tan को उधर भेजोगे tan पाई बाई फोर आ जाएगा ना, तो a plus B की वैल्यू क्या आ जाएगी वन माइनस ए बी, तो tan of pi by four कितना आ जाएगा वन। इसको इधर कैरी फॉरवर्ड करो क्योंकि देखो इसकी रिक्वायरमेंट है अपने पास, देखो one plus a into one plus b की वैल्यू रिक्वायरमेंट पड़ेगी, है ना, तो रिक्वायरमेंट पड़ेगी तो लानी पड़ेगी, तो a plus b is equal to आ गया one minus a b, a b को इधर लेके आओ और वन वन ऐड करो, ए बी को इधर लेके आओ वन वन ऐड करो, देखो कैसे बन जाएगा ए बी प्लस ए, फिर कितना आ जाएगा b plus one is equal to two के बराबर। सिर्फ वन वन ऐड किए, वन वन ऐड करने से फायदा क्या होगा देखना, यहाँ पे ये बन जाएगा ए प्लस वन कॉमन लेने के बाद बी प्लस वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी टू के बराबर, हो गया। तो a plus one b plus one की वैल्यू तुम्हें दिख रही होगी, तो ये फाइनली तुम्हें दिखेगा एल एन टू, तो एल एन टू अपना आंसर आ जाएगा। देखिए मेन इसमें सोचना था ये वाला पार्ट की सीरीज लगेगी, L N of one plus x की सीरीज लगने वाली है। L N of one plus x की सीरीज जो बन रही है वो आ रही है x minus x square by two x cube by three plus x की पावर फोर बाई फोर, और उसके बाद तुम देखो b minus b x square by two, तो l n of one plus a आ गया, वन प्लस बी आ गया, तो log x plus log y जो कि आता है l n of x plus y आता है। tan inverse के अंदर देखोगे a plus b upon one minus a b जो कि वैल्यू आ रही है पाई बाई फोर, tan को इधर भेज दिया तो tan of pi by four आ गया, a plus b upon one minus a four आ गया, और a plus one into b plus one का वैल्यू आ चुकी है। अब कुछ पीवाईक्यू से और जो लेटेस्ट क्या है वो वो भी अपन डिस्कस कर लेते हैं। ये टाइप का पीवाईक्यू मैंने बोला था ना कि वापस रिपीट किया था, मैंने बताया था ना, देखो ये बताया था tan inverse of one upon two r का स्क्वायर। देखो मैं इसलिए बोल रहा था कि one upon two r square वाला पीवाईक्यू फिर आ चुका है। अब ये कैसे करोगे इस बार तुम अपने से अटेंड करना। देखिए जो कॉट inverse वाला जो question था ना, cot inverse two plus cot inverse eight plus cot inverse वाला, ये सेम प्रॉब्लम देखो tan inverse of one upon two r का स्क्वायर आ गया, तो वन अपॉन टू are का स्क्वायर आ गया, तो क्या करोगे टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड करोगे। तो इस बार क्या करना ना, अपने एंड से एक बार सॉल्व करके देखना, बस इसको टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड करोगे, है ना, टू अपॉन फोर are का स्क्वायर आ गया, फिर वन से ऐड करोगे और सब्ट्रैक्ट करोगे ताकि अपने पास वो फैक्टराइज होने के बाद ये टू आर प्लस वन बन जाए, टू आर माइनस वन बन जाए। तो फाइनली कुछ इस तरीके से तुम पहुंच जाओगे, है ना। सॉल्व करना देखो एक एक तरीके से मैंने पिछले स्लाइड में ऑलरेडी इसको सॉल्व कर दिया ना, तो वापस से सॉल्व करने का बनता नहीं है, पहले अपन ने सॉल्व कर चुके हैं। तो एक बार इसमें 50 डाल देना, एक बार 1 डाल देना, तो 50 और 1 डालोगे तो 51 आ जाएगा, और एक में कितना आ जाएगा 1 आ जाएगा, बस। यहाँ पे आ जाएगा 50 डालना तो 51 आ जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे 1 डालोगे तो 1 आ जाएगा। इसके बाद क्या करोगे, x minus y upon one plus x y का फॉर्मूला लगाओगे तो कितना आ जाएगा 50 अपॉन फिफ्टी टू, इसका मतलब कितना आ गया पच्चीस बटे छब्बीस आ गया। I think answer match करेंगे तो पच्चीस बटे छब्बीस, या फिर हमें जो है।
फिफ्टी अपॉन फिफ्टी टू आना चाहिए, फिफ्टी अपॉन फिफ्टी टू। एक सेकंड चेक कर लेते हैं, फिफ्टी रखना है तो फिफ्टी रखना है तो I think yes yes yes, ओहो tan inverse of sir sir यहाँ पे आ जाएगा, सॉरी सॉरी फिफ्टी, तो ये वन जीरो वन आएगा, सॉरी तो वन जीरो वन माइनस यहाँ पे आ जाएगा tan inverse ऑफ वन, तो आई थिंक इसको सॉल्व करेंगे क्योंकि यहाँ पे फिफ्टी नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा hundred, hundred upon one zero two, hundred upon one zero two इसका मतलब हो गया आ, जो है फिफ्टी अपॉन फिफ्टी वन भी कह सकते हैं, B will be the correct option, है ना। सेम प्रॉब्लम देखो, सेम प्रॉब्लम टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड, हमने कहा था ना बिल्कुल सेम टाइप की प्रॉब्लम रिपीट करती है, सेम ही टाइप की। सीरीज में ना पैटर्न क्या है ना कि हमेशा जो है सेम टाइप के पैटर्न को जो है अपने को सिंप्लीफाई करना होता है। जैसे मान लो tan inverse के अंदर आ गया one upon one plus n square plus n वाला हो गया, तो वो n into n plus one बन गया, तो नीचे ऊपर क्या बन गया n plus one minus n के बराबर, ठीक है। आई होप कि तुम्हें ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। सवाल देखो हमने इतने सारे करा दिए कि ताकि तुम्हें डिफिकल्टी होनी नहीं चाहिए कि यार ये अब बच जाए ये बच जाए, तो वो बात तो बनती नहीं है। ये कभी कभी ऐसे भी सवाल आ जाते हैं बहुत ही आसान वाले कि Domain निकालनी है, Domain तो Domain निकालनी है तो कॉस inverse एक्स की Domain कैसे निकालोगे, इसकी Domain कि Domain इसकी पता है कि ये वैल्यू हमेशा क्या होती है, माइनस वन से बड़ी आती है या तो फिर वन से बड़ी आती है, है ना, माइनस वन से छोटी आती है और वन से बड़ी आती है। तो ऐसी प्रॉब्लम को देखो हिंट देते हैं कैसे तुम स्टार्ट करोगे, काफी आसान है क्योंकि ये तो बस तुम क्या करोगे, इसको एक बार क्या करोगे one plus x upon x greater than one, इसको ऐसे सॉल्व करना होगा। एक बार सॉल्व करोगे one plus x upon x less than minus one, दो ही तरीके से ये सॉल्व होगा। ये सिर्फ और सिर्फ दो तरीके से सॉल्व होने वाला है, एक बार ये एक बार ये। क्यों? क्योंकि कॉसेक inverse एक्स जो आता है वो हमेशा माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन यूनियन वन से इन्फिनिटी, तो इनका क्या करोगे यूनियन लेते हैं। क्यों? क्योंकि लिखा है ना, खुद बोलो ना, देखो Domain क्या आती है माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन यूनियन वन से इन्फिनिटी। ऐसी इनइक्वलिटी को कैसे सॉल्व किया जाता है, वन को इधर ले आके, है ना। हमेशा क्या होता है इसको वन वन को इधर लेके आओ, मतलब वहां पे जीरो बनाना है। एलसीएम वगैरह लोगे तो यहाँ पे सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा one plus x upon x minus one solve किया तो ये one upon x greater than zero आ जाएगा, तो ये आ जाएगा one upon x greater than zero आ गया। फिर इसको सॉल्व करोगे इसको, तो इसको इधर लेके आओ, तो यहाँ पे सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा one upon x plus x, ये आ जाएगा लेस देन जीरो, सॉरी हाँ ठीक ठीक ठीक, यहाँ पे एक्स, तो यहाँ पे सॉल्व करने के बाद कितना आ जाएगा one plus two x upon x less than zero. इन दोनों का क्या करोगे यूनियन लोगे, तो पहले वाले को सॉल्व कर लेते हैं, इसमें कौन सी वैल्यू आएंगी, सिर्फ पॉजिटिव वैल्यूज ही आएंगी, निगेटिव तो उठाएगा नहीं ना, इधर जीरो लिखा है वन अपॉन एक्स लिखा है तो निगेटिव वैल्यूज तो आएंगे नहीं, वरना तुम्हें वेवी कर्व से भी सॉल्व करना है तो प्लस माइनस एक्स की वैल्यू जीरो तो इंक्लूड नहीं करोगे तो एक्स बिलोंग्स टू कितना आ जाएगा जीरो से इन्फिनिटी यहाँ पे आ रहा है। इसको सॉल्व करोगे तो रूट क्या आ रहा है, एक जीरो आ रहा है और एक माइनस हाफ आ रहा है, प्लस माइनस और प्लस, ये वाले पार्ट को इंक्लूड करना होगा, ये क्या होगा खाली, क्योंकि इक्वल टू लिखा है तो अपन को इंक्लूड करना होगा, नहीं लिखा होता है तो फिर अपन इंक्लूड नहीं करते हैं। तो इसको सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा एक्स बिलोंग्स टू आ जाएगा माइनस इन्फिनिटी क्लोज में से लेके जीरो तक, और इसको सॉल्व कर रहे हैं तो कितना आ रहा है जीरो से इन्फिनिटी आ रहा है, तो माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन बाई टू से लेके तो कोई इन्फिनिटी तो आएगा ही, बस यहाँ पे क्या करना होगा जीरो को सब्ट्रैक्शन में डालना होगा, तो हमने जीरो को क्या किया सब्ट्रैक्शन में डाल दिया, क्लियर।
देखिए समाज में समझ में आना चाहिए किस तरीके से जा रहे हैं, काफी आसान यूनिट है, ऐसा भी नहीं कुछ टफ वाला पार्ट। मेनली सीरीज वाले पैटर्न में बच्चे फंस जाते हैं, और सीरीज वाला पैटर्न ऐसा है कि जैसे मान लो तीन चार टाइप का तुमने कर लिया ना, तुम देखोगे ऑब्जर्व करोगे सेम सेम टाइप का आता है। जैसे tan inverse of one by जो है टू are का स्क्वायर देखा तुमने एक दो बार, फिर से रिपीट कर रहा है, cot inverse two r square कर लिए, या फिर tan inverse के अंदर one upon one plus n into n plus one वाला सवाल बताए थे। तो जो सेम टाइप का पैटर्न है ना वही वही बार बार रिपीट करता है, वही वही सेम सेम बिल्कुल same ditto copy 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 type का ही है ना। तो एक बार अपन ने कर लिया तो फिर अपन ने मचा दिया, मतलब सारी चीजें बनी जाएंगी, ठीक है। एक सीरीज वाला और एक पैटर्न तुम्हारा कर देते हैं, एक वाला एक और पैटर्न तुम्हें करा देते हैं, है ना। तो जैसे मान लेते हैं यहाँ पे लिखा हुआ एस के की वैल्यू है, ये जेईई मेंस में ट्वेंटी ट्वेंटी वन में आया था। थोड़ा लिमिट लिमिट देख के बच्चे डर जाते हैं, कुछ भी नहीं डरना है, लिमिट लिखी है, लिमिट देख के डरना ही नहीं है, लिमिट देख के अपन को डरना ही नहीं है। सीधे सीधे क्या करना है, इसमें पाई बाई टू पुट कर देना, मतलब जो लास्ट वाली वैल्यू है उसको बस पाई बाई टू पुट कर देना है, सिर्फ यहाँ पे सिर्फ क्या सॉरी इन्फिनिटी पुट कर देना, इन्फिनिटी लिखिए ना, इन्फिनिटी डाल देना, मतलब आर की वैल्यू जो है वो वन से लेके इन्फिनिटी तक इसको सॉल्व करना है। टेन inverse दिखा हुआ है तो पहले क्या करोगे, इसको वन बनाओगे, नीचे में एक वन बनाना होगा, तो वन बनाने के लिए क्या करोगे, ऊपर नीचे डिवाइड करना होगा। तो ये ये क्या करो, इससे या इससे किसी में से एक को डिवाइड कर दो। तो मैं क्या करता हूँ, टू की power two r plus one से डिवाइड कर देता हूँ, कर दो, ये आ जाएगा टू अपॉन टू की power two r plus one से ऊपर नीचे डिवाइड कर दिया। ये डिवाइड करेंगे तो ऐसा कुछ मामला बन जाएगा, three by two into two r plus one. बस ये डिवाइड करना था, जो बच्चा डिवाइड करना कर लिया बस खत्म, answer आ जाएगा बस अब, है ना। अब इस चीज को देखो कैसे लिख सकते हैं, ये वाली चीज को, ये वाली चीज को लिख सकते हो थ्री बाई टू की power r into three by two की पावर आर प्लस वन, क्योंकि टू आर प्लस वन है तो इसको ब्रेक कर सकते हैं आर और आर प्लस वन से। अब जो ऊपर लिखा हुआ चीज है कैसे इसको ब्रेक कर सकते हो, जैसे इसको ना ब्रेक कर सकते हो ऊपर वाले को, तो कैसे ब्रेक कर सकते हो देख लो एक बार। ये लिखा हुआ है सिक्स की पावर are लिखा हुआ है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है फोर की पावर are, और यहाँ पे कितना लिखा हुआ है टू आ जाएगा। क्यों? क्योंकि एक्सपोनेंशियल की प्रॉपर्टी होती है ना, ए की पावर एक्स प्लस वाई होता है, ए की पावर एक्स इंटू ए की पावर वाई। यहां से सॉल्व करोगे तो आ जाएगा वन बाई टू इंटू ये आ जाएगा थ्री बाई टू की पावर are आ जाएगा। डिवाइड कर दो, सिक्स और फोर से डिवाइड करोगे तो थ्री और टू आ जाएगा, टू की पावर are to की पावर are तो गया। अब जब तुम इसको माइनस करोगे इन दोनों को, इन दोनों को जब तुम माइनस करके देखोगे ना इन दोनों को, तो इन दोनों को जब तुम माइनस करके देखोगे three by two into r plus one minus three by two into r, तो इसकी वैल्यू जो आ जाएगी वो one by two into three by two की पावर आ जाएगी। कैसे भाई, थ्री बाई टू की पावर आर कॉमन ले लो, इसमें से कॉमन ले लो, तो थ्री बाई टू की पावर और कॉमन ले लो तो कितना आ जाएगा, three by two minus one आ जाएगा, तो ये वन बाई टू आ जाएगा। देखो हमेशा वो माइनस बन ही जाएगा। जिस बच्चे ने इतना सोच लिया मतलब वो समझ लो बहुत बड़ा काम कर लिया, मजेदार काम कर लिया, समझ रहे हो। ये वैल्यू आ गई summation of r is equal to one से इन्फिनिटी, tan inverse के अंदर आ चुका है, tan inverse के अंदर। अब देखो बन गया बस। अब मेन प्रॉब्लम यही थी जो हमने संभाल ली अभी, मेन हमें ये संभालना था, three by two into r plus one minus three by two into r upon upon one plus, जो ये संभाल लिया समझ लो ये प्रॉब्लम फिर बना लिया कदमों में उसके।
मेन यही संभालना था, ये कैसे अपन को तोड़ना है, क्योंकि अगर ये संभाल लिए तो समझ लो ये प्रॉब्लम बनी गई ना कि कैसे इसमें वन बनाना है, कैसे इसको एक्स वाई बनाना है, कैसे इसमें एक्स माइनस वाई बनाना है। बन चुका tan inverse of x minus y upon one plus x y, बन गई ना बात, बन गई। ये आ जाएगा summation of r is equal to one to infinity, यहाँ पे आ जाएगा tan inverse के अंदर three by two into r plus one आ गया, माइनस tan inverse के अंदर three by two into r. अब क्या करोगे, फर्स्ट और लास्ट डाल दोगे, मतलब इन्फिनिटी किसमें डालोगे, इसमें डालोगे, इसमें इन्फिनिटी पुट करो, इसमें जो इन्फिनिटी पुट करो, और tan inverse ऑफ इन्फिनिटी कितना आता है, पाई बाई टू। फिर वहां पे क्या करो, वन पुट करो, तो वन पुट करोगे तो कितना आ जाएगा, pi by two minus tan inverse three by two, और pi by two minus tan inverse three by two कितना आता है, cot inverse of three by two आता है, क्योंकि इसकी वैल्यू जो आती है pi by two minus tan inverse of three by two, क्योंकि हमें पता है कि tan inverse x plus cot inverse x जो आता है वो एक पाई बाई टू के बराबर आता है। I hope clear होना चाहिए। मेन यही चीज था कि यहाँ पे वन बनाना है, क्योंकि मकसद यहाँ पे था वन बनाना, मैंने इसलिए इसको डिवाइड कर दिया ताकि ये टू की power two r plus one वाला यूनिट है तुम्हारा सॉल्व हो जाए। और जैसे ही अपन सॉल्व करते हैं तो ये कितना बन जा रहा है, one by two, one by two into three by two की पावर आर प्लस वन बन गया, आर प्लस आर आ गया। बस ये सोचना था कि जब हम माइनस करेंगे three by two into r plus one minus three by two की पावर are, तो थ्री बाई टू की पावर आर कॉमन ले लेते हैं, तो three by two minus one आ गया, तो कितना आ गया, वन बाई टू की आ गया। तो मेन ये पार्ट था, जिन्होंने भी सोच लिया था तो डेफिनेटली वो पार्ट बन गया होगा। मतलब इसमें कुछ मेन यही चीजें सोचने वाली पार्ट थी। अब एक जो है प्रॉब्लम तुम्हें हम दे देते हैं कि तुम सॉल्व कर लेना। आपने तुमने देखा होगा कितने सारे अपन ने पीवाईक्यूज कर लिए। मेनली सीरीज वाले पैटर्न को मैंने ज्यादा फोकस किया क्योंकि पता है कि सीरीज वाले पैटर्न से ज्यादा ट्रैकिंग होगी, सवाल उससे थोड़े से ज्यादा देखे जाएंगे, है ना, क्योंकि रिसेंट में ट्रेंडिंग में उसी से सवाल है। बाकी देखो साइन inverse वाले जो पहले आया करते रहे, sine inverse sine three, sine inverse sine four, उनको भी तुम जरूर बनाना ग्राफ्स को, है ना। जैसे यहाँ पे तुम्हें दिख रहा है f x f dash x, है ना, कैसे तुम करोगे मैं पहले बता देता हूँ कैसे। जैसे यहाँ पे लिखा है ना एफ एक्स लिखा है, एफ डैश एक्स लिखा हुआ है। एफ डैश एक्स मतलब होता है डिफरेंशिएशन। तो पहले ना इस चीज को पहले सॉल्व करना पड़ेगा बारीकी से, समझ रहे हो। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कॉट inverse के अंदर अंडर रूट ऑफ वन, तो पहले क्या है, जैसे एक एक करके तुम्हें सॉल्व करना पड़ेगा ये, है ना। मैं पहले थोड़ा सा बस एफ एक्स निकाल के दे देता हूँ तुम्हें ताकि तुम्हें ईजी हो जाए चीजें, है ना। तो क्या करोगे कॉट inverse में, तो पहले इसको ट्रायंगल बनाओगे, ट्रायंगल बनाओ बढ़िया सा, एक ट्रायंगल सा बन जाए। ट्रायंगल बनाने के बाद यहाँ पे क्या आ जाएगा, under root of one minus x आ जाएगा। यहाँ पे कितना आ जाएगा, अंडर रूट एक्स आ जाएगा, तो ये वैल्यू वन आ जाएगी। कर लो P B S triangle, P square plus B square की वैल्यू आती है एच स्क्वायर, तो इनको स्क्वायर करके ऐड करोगे तो वन आ जाएगा। अब जैसे ही तुमने स्क्वायर करके ऐड किया तो हमें ना साइन ऑफ साइन inverse में बनाना है, तो ये साइन ऑफ साइन inverse में क्या बन जाएगा, ये आ जाएगा sine of sine inverse of root x आ जाएगा, आ जाएगा कि नहीं, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, रूट एक्स आ जाएगा नहीं। Sine inverse of sine x क्या आता है, एक्स के बराबर, तो रूट एक्स है तो रूट एक्स आ जाएगा। मतलब इतनी चीज की वैल्यू रूट एक्स आ गई। मतलब क्या हो गया अपने पास, क्या बन गया, टू टाइम्स में आ गया टू रूट एक्स आ गया, है ना। सॉल्व करने के बाद देखो यहाँ पे रूट एक्स आ गया तो कितना बचा, two times of tan inverse root x बन गया।
अब हमें पता है कि tan inverse two two x क्या होता है, टू tan inverse x, वो फॉर्मूला लगा लोगे, टू tan inverse के अंदर आ गया two root x upon one minus of x के बराबर, क्योंकि tan inverse of two x upon one minus x square होता है, तो जहां पे भी एक्स है वहां पे रूट एक्स डाल देंगे। अब हमें फाइनली क्या बचा है, देखो यहाँ पे बचा है कॉस के अंदर बचा हुआ है, tan inverse के अंदर बचा है, ये वैल्यू आ रही है two root x upon one minus x है। ट्रायंगल बनाएंगे, ट्रायंगल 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 बनेगा एक, तो ट्रायंगल बनाओगे तो एक टू रूट एक्स है, सेम अभी देखो थोड़ी देर पहले मिला भी था ये, ये वन माइनस एक्स है, ये वन माइनस एक्स है, तो हमने इस टाइप की प्रॉब्लम तुम्हें बताई थी, तो ये हमेशा वन प्लस एक्स आ जाएगा। अगर ये टू रूट एक्स है, ये वन माइनस एक्स है, तो हमेशा ये वन प्लस एक्स बनता है। ऐसा प्रॉब्लम मैंने पहले भी कराया था, याद हो, ये वाला इस टाइप का पाइथागोरस वाला पीबीएच वाला हमें पहले भी मिला था टू अंडर रूट वाले में, सेम वापस फिर प्रॉब्लम मिली है। तो अगर मेरे को कॉस inverse में बनाना है तो कितना आ जाएगा, कॉस ऑफ कॉस inverse के अंदर आ गया one minus x upon one plus x. मतलब इतनी वैल्यू को अगर हमने सॉल्व किया, इस बेहतरीन सी वैल्यू को सॉल्व करते हैं, बेहतरीन सी वैल्यू, इतनी सारी वैल्यू को जब हम सॉल्व करते हैं तो हमें फाइनली फायदा क्या मिल रहा है पता है, इतना फायदा हो रहा है। ये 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 एफ एक्स तुम्हारे पास आ गया, अब आराम से एफ डैश एक्स निकालना और ऑप्शंस को मैच कर लेना। अब तो कर लोगे, मेन ये मकसद था निकालना, तो बहुत ही आसान है। अब मतलब अब नहीं चूकना चाहिए भाई, पहले बोलते तो चूक रहे थे अपन, अब अगर तुम बोलते हो चूक रहे हैं तो फिर कैसे चूक रहे हैं, चूक रही नहीं रहा ना भाई। एफ एक्स की वैल्यू हमने तुम्हें बता दी one minus x upon one plus x. F dash x चाहो तो एक बार निकाल लो और बस फिर ऑप्शंस में मैच कर लेना। एफ डैश एक्स मतलब you by we rule लगा लो आराम से, u by v rule, u by v rule. तो वन इंटू, पहले इसको डिफरेंशिएट करोगे तो माइनस साइन के साथ वन प्लस एक्स आ गया, पहले वन माइनस एक्स का डेरिवेटिव लोगे तो माइनस वन होता है, बाकी वन प्लस एक्स तो आएगा ही खाली माइनस साइन के साथ। फिर यहाँ पे आएगा वन माइनस एक्स आ जाएगा, नीचे में क्या आ जाएगा वन प्लस एक्स का होल का स्क्वायर। तो सॉल्व करने के बाद एफ डैश एक्स की वैल्यू यहाँ पे आ चुकी है। अब देखो मैच कर लेना, minus two times of one plus x का स्क्वायर, ये भी आ गया और ये भी आ गया। अब चेक कर लेना ऑप्शंस में जो भी मैच कर रहा है। एफ एक्स की वैल्यू तो मैं बता दी, एफ डैश ऑफ एक्स भी आ चुका है, minus two upon one plus x का square. Option matching, option matching, f dash x है और एफ एक्स है, यहाँ पे पुट करना है और गेट the answer, है ना। तो जैसे कि मैंने तुम्हें जो है सारी चीज़ें अब बता चुके हैं, मतलब जो भी पार्ट था तुम्हारा जो है रिगार्डिंग की कैसे हम उनको सॉल्व करना है ग्राफ्स के, या हमें जो है तुम्हारा tan inverse की सीरीज़ को कैसे सॉल्व करना है। एक होमवर्क तुम ये और ले लो, जितना होमवर्क हो पाए उतना ज़्यादा सही रहेगा तुम्हारे लिए। ये भी एक होमवर्क ले लो। जितने मेंस के question है हर एक टाइप के हमने मैक्सिमम टाइप के करा दिए। अब देखो सिमिलर टाइप के पैटर्न, अब जैसे मान लो इसमें बार बार tan inverse x plus tan inverse y वाले फॉर्मूला लगाने, वो तो सेम ही टाइप का फॉर्मूला है। जैसे इसमें पहले क्या करना, टू tan inverse x का फॉर्मूला लगाना सीधे, है ना, सीधे यहाँ पे लगा देना tan inverse के अंदर two x upon one minus x का स्क्वायर। सीधे देखो देख के अंदर से ये फील होना चाहिए, सीधे फॉर्मूला लगाना अपने को, सीधे ये फॉर्मूला। अब इस चीज को क्या करना, tan inverse में बनाना, फिर इन दोनों को ऐड करके सीधे आंसर आ जाएगा। देख रहे हो कितने आसान आते हैं सवाल, बस ये कि कैलकुलेशन थोड़ी करनी पड़ेगी। अब इन दोनों को कैलकुलेट करके तुम्हारे पास ईजी, इसलिए मैंने क्या किया ना, हर एक प्रॉब्लम के लिए तुम्हें हिंट भी दे दी है ताकि तुम बनाओ तो कम से कम दो तीन स्टेप। मेन चीज होती है maths में ना पहली हिंट देना, अगर हम पहली हिंट दे देते हैं तो फिर सवाल कदमों में।
पहला सवाल ही होता है, पहला स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट होता है maths में ना, स्टेप नंबर वन इज इंपॉर्टेंट. उसके बाद तो तुम्हें पूरे क्लियर हो जाता है, पूरा विजन क्लियर है कि कहां पे पहुंचनी है गाड़ी, क्योंकि गाड़ी की पहली इमेज ही बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगर तुमने जो है पहली गाड़ी का स्टेप नंबर वन, मतलब अपने गियर वन ही गलत लगाया ना, गाड़ी गलत <laughs> गिर जाएगी अपनी। इसलिए मेक श्योर कि गाड़ी बिल्कुल सही चलाए। देखो प्रैक्टिस ही आएगा। अब जैसे मैंने हर टाइप के तुम्हें प्रॉब्लम कराने की कोशिश की, जितने भी टाइप के प्रॉब्लम्स आते हैं हर टाइप का, तो कोशिश अब करना कि देखो पहले ncert बनाना, ncert से अपने बेस को जो है बहुत ज़्यादा मजबूत करना। तो बेस तुमने मजबूत कर लिया, उसके बाद तुम जितने भी प्रीवियस ईयर question है जिस टाइप के मैंने कराए हर टाइप के वापस से सॉल्व करना, ठीक है। अगले बार फिर और धमाका मचाएंगे, बहुत सारे टाइप से और प्रॉब्लम्स करेंगे, और तुम्हें लगता है कि कुछ डिफरेंट करना है, कुछ जो है सर ऐसे कराएंगे तो ज़्यादा मज़ा आएगा, ज़्यादा मज़ा आएगा तो डेफिनेटली बताए। बाकी अगर तुम्हें लेक्चर में मज़ा आया हो, मचाए हो तुमने, तो बल्कि सी के लिख दिए भाई, सी के, सी के मतलब होगा पूरा क्रिस्टल क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर, चमक रहा है बिल्कुल, चीज़ें चमक रहा है, तो इससे हमें पता रहेगा कि हाँ चीज़ें बन रही हैं, समझ रहे हो, कर रहे हो, कोशिश अपने तरफ से बेस्ट बेस्ट एफर्ट्स लगा रहे हो, तो बेस्ट एफर्ट्स लगाना बहुत जरूरी है। बाकी होमवर्क के पॉइंट ऑफ व्यू से तुम्हें मैंने बता दिया कि तुम अपना जो है नोट्स को रिवाइज करना, तो नोट्स को रिवीजन प्लस जो है क्लास के जो होमवर्क्स थे वो और प्रीवियस ईयर question. बाकी के लिए मैं एंड करता हूँ, तुम्हें जो है वीडियोस और लेक्चर्स सारे मिल जाएंगे। All the best to everyone, bye bye.